हेलो बच्चों, don't fear, Dayaj sir is here. नमस्कार दोस्तों, आप सभी का Super Concept Classes में स्वागत है और आप लोगों के लिए आ गया है Political Science सब्जेक्टिव का महातांडव वीडियो, जिसका आप लोग बेसब्री से इंतजार कर रहे थे। देखो, इसका मैं आपको दो वीडियो दूंगा। एक वीडियो में मैं आपको फर्स्ट बुक बताऊंगा और एक वीडियो में मैं आपको सेकंड बुक बताऊंगा। दो वीडियो देख लो, इससे बाहर आपका सब्जेक्टिव में कुछ भी नहीं पूछा जाएगा। वीडियो का लेंथ बड़ा होगा, आपको एकदम अच्छे से देखना है। और अगर आप लोग हमारे चैनल पर पहली बार आए हैं तो फटाफट चैनल को Subscribe कर लीजिएगा, क्योंकि आगे ट्वेल्थ के बाद आपका जो ग्रेजुएशन होगा उसमें सीयूईटी का एग्जाम देना होता है। सीयूईटी का कंप्लीट तैयारी मैं ही आप लोगों को कराने वाला हूं, एकदम लाइव होगा, टेंशन नहीं लेना है, धाकड़ वाला तैयारी होगा। देखो यहाँ पर अभी जो हम लोग डिस्कस करेंगे, ये हमारा फर्स्ट बुक, ये हमारा फर्स्ट बुक, जो आपका फर्स्ट बुक है ना, कंप्लीट फर्स्ट बुक को यहाँ पर मैं आपको कराने वाला हूँ। कंप्लीट फर्स्ट बुक को कराऊंगा, एक भी इससे बाहर नहीं जाने वाला है। एकदम समझ लो 26 फरवरी स्पेशल है, ये 26 फरवरी स्पेशल है। और कल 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 25 तारीख है, कल आप लोगों का मैं एमसीक्यू का महातांडव वाला लाइव लेने वाला हूं। मैं टाइमिंग बता दूंगा, कब होगा, कैसे होगा, कहां होगा, सब कुछ बता दिया जाएगा। एक्चुअल में यूट्यूब में ही होगा, टाइमिंग आप लोगों को बता दिया जाएगा। जुड़ जाना, धाकड़ तरीके से तैयारी करेंगे। तो चलो स्टार्ट करते हैं और एक एक करके हर एक क्वेश्चन को देखते हैं।
दो ध्रुवीयता का अंत चैप्टर का very very important subjective questions कराने वाला हूं। यहाँ पर मैं आपको हर एक क्वेश्चन को बहुत ही सिंपल तरीके से और इजी तरीके से बताऊंगा। तो चलिए सबसे पहले हम लोग चैप्टर को समझ लेते हैं। देखिए चैप्टर का नाम है दो ध्रुवीयता का अंत। इसका मतलब क्या होता है, सबसे पहले हम लोग इसके मतलब को समझ लेते हैं। देखिए एक्चुअल में इससे पहले हम एक चैप्टर पढ़ना था जो इस साल के सिलेबस में नहीं है, जो हमारा न्यू बुक जो आया है उसमें नहीं दिया गया है। चैप्टर का नाम था शीत युद्ध का दौर, ठीक है, चैप्टर का नाम था शीत युद्ध का दौर। इसके बाद हमें पढ़ना था दो ध्रुवीयता का अंत, लेकिन ये शीत युद्ध का दौर चैप्टर खत्म हो गया है, अभी भाई है ही नहीं, तो इसको तो पढ़ना है ही नहीं। तो हम लोग पढ़ेंगे दो ध्रुवीयता का अंत। देखिए कहानी शुरू होता है हमारा दूसरा विश्व युद्ध से। दूसरा विश्व युद्ध हमारा उन्नीस सौ उनचालीस से लेकर 1945 तक चला था। जैसे ही हमारा दूसरा विश्व युद्ध खत्म होता है 1945 में, तो इस टाइम दो ठो देश जो कि एक महाशक्ति के रूप में उभरता है, मतलब इनको टक्कर देने वाला और कोई नहीं। तो इसमें से जो दो देश जो था, एक था हमारा अमेरिका, एक था हमारा अमेरिका, दूसरा था हमारा सोवियत संघ। दूसरा क्या था? सोवियत संघ। सोवियत संघ का वर्तमान में नाम क्या है? तो वर्तमान में नाम है इसका रूस। देखो ये जो सोवियत संघ था ना, ये भाई देश नहीं था। देखो संघ यहां पर लिखा हुआ है संघ, संघ माने क्या होता है? संघ माने होता है ग्रुप। संघ माने क्या होता है? ग्रुप होता है। संघ मतलब क्या होता है? ग्रुप होता है।
मतलब सोवियत संघ एक देश नहीं था बल्कि देशों का एक ग्रुप था, देशों का एक समूह था। तो यहाँ पर दो, आप ऐसे समझो, यहाँ पर दो देश यानी दो महाशक्ति यहाँ पर उभर कर सामने आती है, एक अमेरिका, दूसरा सोवियत संघ। इसको टक्कर देने वाला कोई नहीं, ठीक है। और हमारा 1945 से ही, 1945 से ही हमारा शीत युद्ध शुरू हो जाता है, शीत युद्ध शुरू हो जाता है। ऐसे तो हमें शीत युद्ध वाला चैप्टर पढ़ना नहीं है। शीत युद्ध मतलब होता है क्या भाई, देखिए अगर इसको अगर हम इंग्लिश से देखें तो शीत माने होता है कोल्ड, युद्ध माने होता है वार, यानी कोल्ड वार। कोल्ड वार यानी ठंडा ठंडा वार, ठंडा ठंडा लड़ाई। अब लड़ाई भी देखिए ठंडा टाइप का है, समझ सकते हैं अभी ठंडा का दिन है। मतलब एक्चुअल में होता क्या था, देखो अमेरिका भी अपना दबदबा दिखाता है तो सोवियत संघ भी अपना दबदबा दिखाता है। लगता है कि भाई अब लड़ाई होकर रहेगा, लेकिन वास्तव में वाकई में लड़ाई नहीं होता है, उस प्रकार का लड़ाई नहीं होता है। और यहाँ पर ये जो अमेरिका है, सोवियत संघ है, ये दोनों के बीच जो ये जो टकरार है यही हमारा शीत युद्ध है। और 1945 में हमारा शीत युद्ध शुरू होता है और 1945 से लेकर 1991 तक हमारा शीत युद्ध चलता है। 1991 में होता क्या है तो सोवियत संघ का वही अंत हो जाता है, सोवियत संघ का विघटन हो जाता है। और जब सोवियत संघ का विघटन हो जाता है तो जो पहले हमारा दो महाशक्ति था, अब ये दो महाशक्ति नहीं रहता है, बल्कि केवल और केवल बचकर हमारा कौन रहता है तो केवल और केवल रहता है अमेरिका। केवल कौन बचकर रहता है? अमेरिका, क्योंकि सोवियत संघ खत्म हो जाता है। बात को यहां पर ध्यान से सुनो आप। जब हमारा 1945 में दूसरा विश्व युद्ध खत्म हुआ था तो उस समय दो महाशक्ति उभरा था, एक अमेरिका और दूसरा सोवियत संघ। ये जो दो महाशक्ति उभरा था इसी का नाम है दो ध्रुवीयता। इसे वो क्या बोलेंगे? दो ध्रुवीयता या फिर दो ध्रुवीय विश्व। लेकिन जैसे ही हमारा सोवियत संघ का राम नाम सत्य होता है, सोवियत संघ का जैसे ही विघटन हो जाता है, तो केवल और केवल बचकर कौन रहता है? तो केवल और केवल अमेरिका बचता है। केवल और केवल कौन बचता है? अमेरिका बचता है। तो भाई पहले हमारा दो ध्रुव था, लेकिन जैसे सोवियत संघ खत्म हुआ तो दो ध्रुव का हमारा अंत हो गया, बचता है केवल एक ध्रुव और वो है हमारा अमेरिका। तो इसको आप ऐसे समझ सकते हो। चलो भाई क्वेश्चन में आते हैं, एक एक करके हर एक चीज को समझेंगे, टेंशन मत लो, बहुत ही सिंपल तरीके से, इजी तरीके से बताऊंगा भाई, आपको हर एक चीज समझ में आ जाएगा। देखिए क्वेश्चन क्या है कि दो ध्रुवीयता से आप क्या समझते हैं, दो ध्रुवीयता का मतलब क्या होता है, ठीक है। यहाँ पर आपको एक ध्रुवीयता के बारे में भी बताना है, दो ध्रुवीयता के बारे में भी बताना है और बहु ध्रुवीयता के बारे में भी बताना है। तो एक एक करके हम लोग हर एक चीज को देखेंगे। देखो भाई क्वेश्चन किसी भी तरीके से पूछा जा सकता है। देखो बात को समझो ध्यान से। अभी मैं आपको समझा रहा था कि उन्नीस सौ उनचालीस से लेकर 1945 तक हमारा दूसरा विश्व युद्ध चला था।
1945 में हमारा दूसरा विश्व युद्ध खत्म होता है। जब दूसरा विश्व युद्ध खत्म होता है तो वहां पर दो महाशक्ति उभरता है। कौन कौन? एक अमेरिका यानी एक यूएसए, दूसरा सोवियत संघ यानी यूएसएसआर इसको बोलते हैं। सोवियत संघ को यूएसएसआर बोलते हैं, अमेरिका को यूएसए बोलते हैं। यानी अमेरिका और सोवियत संघ दो महाशक्ति के रूप में उभरता है। इसी को हम लोग दो ध्रुवीयता या फिर दो ध्रुवीय विश्व बोलेंगे। बस बात सिंपल, यही आपको लिखना है, यही आपको लिखना है, ठीक है, कि जब हमारा दूसरा विश्व युद्ध खत्म होता है तो उस समय दो महाशक्ति उभरती है। कौन कौन? अमेरिका और सोवियत संघ। इसी को दो ध्रुवीयता या फिर दो ध्रुवीय विश्व के नाम से जाना जाता है। अगर हम लोग बात करें एक ध्रुवीयता या फिर एक ध्रुवीय विश्व का, तो बोलेंगे कि जैसे ही हमारा 1900, जैसे अभी मैंने बताया ना आपको कि 1945 से लेकर 1991 तक हमारा शीत युद्ध चला था। 1991 में जैसे ही सोवियत संघ का विघटन हो जाता है तो बचकर कौन रहता है? केवल अमेरिका, केवल अमेरिका बचता है। और इसी को बोलेंगे एक ध्रुवीयता विश्व या फिर एक ध्रुवीय या फिर एक ध्रुवीयता, कुछ भी बोलो कोई दिक्कत नहीं है। देखो भाई यहाँ पर मैंने हर एक चीज को लिख दिया है, सिंपल इजी तरीके से आप पढ़ो, देखो, समझो। द्विध्रुवीयता का अर्थ क्या है? तो द्वितीय विश्व युद्ध के बाद विश्व दो गुटों में बंट गया, जिसे द्विध्रुवीयता कहते हैं। द्वितीय विश्व युद्ध के बाद सोवियत संघ तथा संयुक्त राज्य अमेरिका में बंट गया, इसे ही द्विध्रुवीयता कहते हैं। बस वही चीजें जो अभी मैंने आपको बताया, ठीक है। आगे देखो, द्विध्रुवीयता तो आप समझ गए। एक ध्रुवीयता के बारे में जान लो कि सोवियत संघ के विघटन के बाद विश्व में केवल अमेरिका का बोलबाला रहा, इसे एक ध्रुवीयता कहते हैं। सही अर्थ में अब उसकी टक्कर लेने वाला कोई देश नहीं है, मतलब उस टाइम और कोई नहीं था जो अमेरिका को टक्कर दे दे। उसके बाद बात आता है बहुध्रुवीयता का, तो भाई अभी ऐसे बहुत सारे देश है जो अमेरिका को भी टक्कर दे सकते हैं। दूसरे विश्व युद्ध के बाद दुनिया दो गुटों में बंट गई, एक अमेरिका और रूस, ठीक है। अब चीन भारत के उदय के साथ यह बहुध्रुव बन गया है, इसलिए अब इसे बहुध्रुवीयता कहते हैं। मतलब ऐसे बहुत सारे देश हैं जो अमेरिका, रूस हर एक को टक्कर दे सकते हैं। भारत भी अभी किसी से कम नहीं है, चाइना भी किसी से कम नहीं है। इसी को बोलेंगे बहुध्रुवीयता। कोई प्रॉब्लम, कोई दिक्कत नहीं है। आगे चलो, इसके बाद हमारा दूसरा क्वेश्चन आता है, देख लो क्या है क्वेश्चन हमारे पास। ग्लासनोस्त से आप क्या समझते हैं? तो ग्लासनोस्त का अर्थ होता है खुलापन, ठीक है, खुलापन लाना। इसका मतलब क्या होता है? खुलापन लाना। ग्लासनोस्त एक सोवियत नीति थी, सोवियत संघ का एक रूल था, नियम था, नीति था, जिसका अर्थ होता है व्यक्ति को राजनीतिक क्षेत्र में पूर्ण रूप से स्वतंत्रता देना, खुलापन, पूरा एकदम खुला छोड़ दिया गया है, ठीक है। बोलते हैं ना जा तुम पूरा खुला छोड़ दिए, जो करना है कर लो। जैसे गाय बैल को जब हम लोग खुला छोड़ देते हैं ना, तो भाई कहीं भी चल जाता है वो। गाय बैल, गाय बैल को चरने के लिए जब हम लोग खुला छोड़ देते हैं तो ये कहीं भी चरने के लिए चले जाते हैं।
तो यहाँ पर ये जो ग्लास नास्ते है, ठीक है, या फिर ग्लास नोस्त जो है, इसका मतलब क्या हो गया कि राजनीति के क्षेत्र में, पॉलिटिकल पॉलिटिकल के क्षेत्र में किसी को पूरी तरीके से स्वतंत्रता देना, जैसे अपने विचार रखने की स्वतंत्रता देना, उसे अपनी मनमर्जी दल बनाने की स्वतंत्रता देना, मतलब जो पॉलिटिकल फील्ड है, पॉलिटिकल फील्ड है जो है, राजनीतिक जो क्षेत्र है, उसमें पूरी तरीके से स्वतंत्रता देना कि जाओ भाई तुम कुछ भी कर सकते हो, तो इसी को बोलेंगे ग्लास नास्ते, ठीक है, या फिर ग्लास नोस्त। इसके बाद देखो अगला जो प्रश्न है क्या है कि सोवियत संघ के इतिहास की सबसे बड़ी गैराज सेल क्या थी? तो देखो इसका आंसर क्या होगा। सोवियत संघ के विघटन के बाद अस्तित्व में आए नए गणराज्यों में शॉक थेरेपी की विधि द्वारा अपनी अर्थव्यवस्था को सुधारने का प्रयास किया गया, लेकिन शॉक थेरेपी से संपूर्ण क्षेत्र की अर्थव्यवस्था नष्ट हो गई। देखो भाई, इस बात को मैं आपको अच्छे तरीके से और अपने भाषा में समझाता हूं, तब आप समझ पाओगे अच्छे से। देखो अभी मैंने आपको क्या समझाया, अभी मैंने आपको बताया कि 1945 से लेकर 1991 तक हमारा शीत युद्ध चला था और 1991 में क्या होता है भाई, सोवियत संघ का विघटन हो जाता है। सोवियत संघ का क्या होता है, विघटन हो जाता है। सोवियत संघ का राम नाम सत्य हो जाता है। अब बात को यहाँ पर ध्यान से सुनो, जो हमारा सोवियत संघ था, जो सोवियत संघ था, ये कौन से विचारधारा को मानते थे? तो ये साम्यवादी विचारधारा बोलो आप, या फिर आप समाजवादी विचारधारा बोलो, तो इस विचारधारा को मानते थे सोवियत संघ। और जो अमेरिका थे भाई, जो अमेरिका थे, ठीक है, अमेरिका पूंजीवादी विचारधारा को मानते थे, अमेरिका पूंजीवादी विचारधारा को मानते थे, ठीक है। अब देखो सोवियत संघ के अंडर में जितने भी देश थे, सोवियत संघ के अंडर में जितने भी देश थे, अब भाई जब इसका विघटन हो गया, जब इसका राम नाम सत्य हो गया, तो सारा देश क्या हो गया, यहाँ से अलग अलग हो गया। और सोवियत संघ के साइड में था, मतलब जितने भी देश सोवियत संघ के साइड में थे, वे हर एक देश साम्यवादी विचारधारा या फिर समाजवादी विचारधारा को मानते थे। लेकिन अब अचानक देखो सोवियत संघ का विघटन हो गया, अब उसे अचानक किसमें ट्रांसफर होना है, तो उसको ट्रांसफर होना है भाई पूंजीवादी विचारधारा में। उसको किसमें ट्रांसफर होना है, पूंजीवादी विचारधारा में। अब भाई डायरेक्ट ऐसे तो ट्रांसफर हो नहीं सकता है, तो इसको ट्रांसफर होने के लिए एक यहाँ पर थेरेपी लाया गया, जिसको बोलेंगे शॉक थेरेपी। जैसे जो होता है ना पागल उगल को जो शॉक देता है ना करंट वाला, आयरन से नहीं देता, आप आप लोग देखे होंगे, तो ये शॉक थेरेपी। शॉक थेरेपी यानी कि आघात पहुंचाकर उपचार करना। पहले तुम साम्यवादी विचारधारा मानता था, समाजवादी विचारधारा मानता था, अब तुमको डायरेक्ट पूंजीवादी विचारधारा मानना है। कैसे मानोगे भाई? शॉक देकर, शॉक थेरेपी से आघात पहुंचाकर। अब जब शॉक थेरेपी को अपनाया गया, इससे क्या होता है, पूरी तरीके से अर्थव्यवस्था चौपट हो जाता है, पूरी तरीके से अर्थव्यवस्था चौपट हो जाता है। वही चीज यहाँ पे लिखा गया है, आप देख सकते हो, अच्छे तरीके से पढ़ सकते हो कि सोवियत संघ के विघटन के बाद अस्तित्व में आए नए गणराज्यों में शॉक थेरेपी की विधि द्वारा अपनी अर्थव्यवस्था को सुधारने का प्रयास किया गया, मतलब सोवियत संघ का जैसे विघटन हो जाता था, इसमें जितने भी देश शामिल थे वो छितर बितर हो गया। अब सबको तो भाई अपना अर्थव्यवस्था ठीक करना है, तो अपने अर्थव्यवस्था को ठीक करने के लिए उन लोग क्या करते हैं भाई, यहाँ पर शॉक थेरेपी अपनाते हैं। अब जैसे शॉक थेरेपी अपनाते हैं, इससे मतलब जो अर्थव्यवस्था है ना, पूरे क्षेत्र का जो अर्थव्यवस्था है वो नष्ट हो जाता है, तहस नहस हो जाता है। और जो निजी कंपनियां हैं, करीबन 90% उद्योगों को निजी कंपनियों को बेचा गया, ठीक है। मतलब एक्चुअल में बोला जाए तो 90% जो उद्योग है, 90% जो फैक्ट्री है, उसको निजी कंपनियों को बेचा गया, ठीक है। और भाई देखो, जब इस टाइप में एक ही बार में इतने सारे उद्योग को बेचा जाएगा तो यहाँ पर दाम नहीं मिलेगा सही ढंग का, ठीक है, दाम नहीं मिलेगा मतलब बहुत ही कम दाम में बेचा गया, इसलिए इसको इतिहास की सबसे बड़ी गाराज सेल कहा जाता है, क्योंकि इसमें सभी जरूरी उद्योगों को औने पौने दामों यानी बहुत ही कम दामों में बेचा गया, बहुत ही कम दामों में बेचा गया, ठीक है, इसलिए इसको इतिहास की सबसे बड़ी गाराज सेल बोलेंगे, इतिहास की सबसे बड़ी गाराज सेल। कोई दिक्कत कोई प्रॉब्लम नहीं है। इसके बाद आगे चलो, अगला प्रश्न क्या है, नई विश्व व्यवस्था क्या है। देखो, नई विश्व व्यवस्था सोवियत संघ के विघटन के बाद पूरी दुनिया में अमेरिका का वर्चस्व स्थापित हो गया। जाहिर सी बात है भाई, जब सोवियत संघ खत्म हो गया तो पूरे दुनिया में किसका वर्चस्व रहा, अब मतलब स्थापित हुआ, अमेरिका का। सोवियत संघ के पतन के बाद अमेरिकी के बढ़ते हुए वर्चस्व को नई विश्व व्यवस्था कहते हैं। मतलब अमेरिका का मतलब धीरे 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 वर्चस्व, वर्चस्व में होता है दादागिरी, ठीक है, उनका जो बोलबाला है वो भाई बढ़ता गया, जिसको हम लोग नई विश्व व्यवस्था के नाम से जानेंगे। तो ये हो गया नई विश्व व्यवस्था का डेफिनेशन। आगे चलो, अब देखो भाई यहाँ पर एक क्वेश्चन है कि सोवियत संघ के विघटन के प्रमुख कारण स्पष्ट कीजिए। सोवियत संघ का जो विघटन हुआ था, क्यों हुआ था, इसका क्या कारण है। तो देखो पहला कारण को समझो ध्यान से। सोवियत संघ पर कम्युनिस्ट पार्टी ने लगभग 70 सालों तक शासन किया है। देखो जो कम्युनिस्ट पार्टी थी ना, कम्युनिस्ट पार्टी ने सोवियत संघ पर 70 सालों तक शासन किया, 70 सालों तक शासन किया। यह पार्टी जनता के प्रति जवाबदेह नहीं रह गई थी, इसलिए लोग सरकार से अपने आप को अलग महसूस कर रहे थे। मतलब देखो भाई, कोई भी अगर पार्टी 70 साल तक लगातार शासन करेगा तो भाई वो तो जानता है कि भाई मुझे हराने वाला कोई नहीं है, मेरा जो मन में आएगा मैं वही करूंगा। तो ये जो कम्युनिस्ट पार्टी है इसको जो मन में आता था वो वही करता था, मतलब जनता के प्रति बिल्कुल भी जवाबदेही नहीं था, जनता इससे खुश नहीं थे, ना खुश थे। तो ये रहा हमारा पहला कारण, ठीक है। और इसी से रिलेटेड आप बहुत सारा और बना सकते हो। देखो यहाँ पर आगे आपको देखने को मिलेगा क्या है कि कम्युनिस्ट पार्टी सोवियत संघ की जनता की इच्छा को पूरा करने में असमर्थ थी। ये जो यहाँ पर जो कम्युनिस्ट पार्टी है ये सोवियत संघ की जनता की इच्छा को पूरा नहीं कर पाते थे, जो भी जनता की इच्छा है उसको पूरा नहीं कर पाते थे। द्वितीय विश्व युद्ध के बाद पूर्वी यूरोप पर सोवियत संघ का प्रभुत्व हो गया था। उन देशों पर अपना प्रभाव बनाए रखने के लिए अपने आर्थिक संसाधनों का एक बड़ा भाग उन देशों पर खर्च करना पड़ा। देखो जैसे हमारा दूसरा विश्व युद्ध जैसे ही खत्म होता है तो उसके बाद जो पूर्वी यूरोप का जो इलाका है, पूर्वी यूरोप का जो इलाका है, पूर्वी यूरोप के इलाके पे किसका कब्जा होता है? सोवियत संघ का कब्जा होता है। पूर्वी यूरोप के इलाकों पर किसका कब्जा होता है? सोवियत संघ का कब्जा होता है। अब देखो भाई, सोवियत संघ के अंडर में पूर्वी यूरोप है और सोवियत संघ भी चाहेगा भाई हम लोग इसके ऊपर दबदबा बनाकर रखें, ये हमारे पार्टी में ही रहें। अब हमारे पार्टी में तभी रहेंगे जब हम लोग इसका भी मदद करेंगे। तो सोवियत संघ यहाँ पर पूर्वी यूरोप के जो भी मतलब यहाँ पर देश है उनको आर्थिक रूप से बहुत मदद करते हैं, बहुत पैसा देते हैं, संसाधन देते हैं, जो यहाँ पर सोवियत संघ के विघटन का कारण है। अब भाई मेरा पैसा बहुत ज़्यादा हमने किसी को दे दिया, इन्वेस्ट करा, तो मेरा तो पैसा कम होगा, ठीक है, मैं तो गरीब हो जाऊंगा। तो वही चीज़ यहाँ पर सोवियत संघ के साथ भी होता है, वही चीज़ यहाँ पर लिखा गया है कि द्वितीय विश्व युद्ध के बाद पूर्वी यूरोप पर सोवियत संघ का प्रभुत्व हो गया था। उन देशों पर अपना प्रभाव बनाए रखने के लिए अपने आर्थिक संसाधनों का एक बड़ा भाग उन देशों पर खर्च करना पड़ा, मतलब बहुत ज़्यादा यहाँ पर इन्वेस्ट कर दिया था। इसके बाद अगला देखो, अगला पॉइंट क्या है, अगला पॉइंट फोर्थ पॉइंट कि सोवियत संघ में लोकतंत्र का अभाव था। वहां पर लोकतंत्र का अभाव था, जनता को अपने विचार और अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता नहीं थी, जिसके कारण जनता में आक्रोश बढ़ता ही जा रहा था। कुछ भी बोलने का, कुछ भी करने का वहां पर उन लोगों को स्वतंत्रता नहीं दिया गया था। उसके बाद देखो भाई अगला क्या है कि सोवियत संघ की सरकार कैसा भी कार्य करे, जनता को उस कार्य को लेकर कुछ कहने की स्वतंत्रता नहीं थी। भाई सोवियत संघ का जो सरकार है कुछ भी करे, कुछ भी करे, जनता कुछ भी यहाँ पर बोल नहीं सकता है। वह खुलकर अपने विचार सरकार के सामने भी नहीं रख सकते थे। जिस देश में जनता को खुलकर अपने विचार देने का अधिकार ना हो, उस देश की जनता एक न एक दिन सरकार से परेशान होकर बगावत कर ही देगी, जैसे कि सोवियत संघ की जनता ने किया। और जाहिर सी बात है भाई, यहाँ पर जनता को अगर जनता का बार बार शोषण हो, उनको स्वतंत्रता नहीं दिया जाए, कुछ करने के लिए, कुछ बोलने के लिए मौका नहीं दिया जाए, तो जाहिर सी बात है भाई जनता कब तक सुनेगा, फिर बगावत तो करेगा ही, और यहाँ पर जनता बगावत कर देते हैं। उसके बाद देखो अगला पॉइंट क्या है, पॉइंट नंबर सिक्स, अमेरिका ने पूंजीवादी विचारधारा को अपनाया जबकि सोवियत संघ ने साम्यवादी विचारधारा को अपनाया। अमेरिका दिन प्रतिदिन विकसित होते गया जबकि सोवियत संघ विकास नहीं कर पाया। तो ये भी कारण है विचारधारा, क्योंकि अमेरिका पूंजीवादी विचारधारा यानी कि पूंजीवादी के कंसेप्ट पर चलता था और हमारा सोवियत संघ साम्यवादी या फिर समाजवादी विचारधारा के कंसेप्ट पर चलता था, इसलिए अमेरिका दिन प्रतिदिन विकसित होते गया और यहाँ पर सोवियत संघ कुछ खास विकास नहीं कर पाया। अगला पॉइंट क्या है भाई कि सोवियत संघ की राजनीतिक आर्थिक संस्थाएं आंतरिक रूप से कमजोर थी, जिसके कारण लोगों की आकांक्षाओं को पूरा न कर सके। इनका जो राजनीतिक या फिर जो आर्थिक संस्थाएं हैं ये भी सही ढंग से नहीं थे, जो यहाँ पर लोगों की आकांक्षा, लोगों का जो मनोकामना है, लोगों का जो आ, यहाँ पर है ना भाई, लोगों का जो भी आकांक्षा वगैरह जो भी चीज़ है उसको भी ये पूरा नहीं कर पाता है, जो सपना है उसको पूरा नहीं कर पाता है। सत्तर के दशक के अंत तक सोवियत संघ का सकल घरेलू उत्पाद यानी जीडीपी, ठीक है, जीडीपी जो जीडीपी है ये भी बहुत कम होने लगा, अर्थात सोवियत संघ की विकास दर बहुत कम हो गई और विकास दर बहुत ही कम हो गया।
तो मिखाइल गोर्बाचेव की जो सुधार नीति थी, जो खुलापन का जो नीति आया था, ग्लासनोस्त जिसको हम लोग बोल रहे हैं, जो अभी हमने पढ़ा, ठीक है, ये भी एक बहुत ही बड़ा कारण है जिसके चलते सोवियत संघ का विघटन हुआ है। सारे अधिकार सरकार के पास आ गए, सरकार के निर्णय जनता पर थोपे जाने लगे, इससे वो सत्तावादी हो गई तथा जनता में असंतोष बढ़ गया। जितने भी अधिकार है सारे अधिकार सरकार के पास आ गए, सरकार के पास था, सरकार के निर्णय जनता पर थोपे जाने लगे। सरकार को जो मन आता था, जैसा निर्णय जैसा कानून बनाना बनाता था और जनता को चीज मानना पड़ता था, ठीक है, जिससे धीरे धीरे क्या होता है भाई, जनता में असंतोष बढ़ते जाता है। ये हो गया इस क्वेश्चन का, ठीक है, यहाँ पर ये क्वेश्चन का आंसर। देखिए अभी हमने जाना कारण, क्या जाना कारण कि सोवियत संघ का विघटन क्यों हुआ था। अब विघटन होने के बाद जो रिजल्ट आया, जो रिजल्ट आया यानी जो परिणाम है, आप लोग भी अभी पढ़ रहे हो, एग्जाम दोगे, परिणाम आएगा, रिजल्ट आएगा, फर्स्ट सेकंड थर्ड या फिर फेल वाला आएगा, जो भी होगा आएगा। उसी प्रकार से सोवियत संघ का जो पतन का जो यहाँ पर परिणाम है, जैसे पतन जब हो जाता है तो उसका रिजल्ट क्या मिलता है, तो देखो भाई बात को समझो ध्यान से। पहला कि सोवियत संघ के पतन से शीत युद्ध का अंत हो गया, जो शीत युद्ध चल रहा था शीत युद्ध खत्म हो गया। सोवियत संघ के पतन से विश्व दो ध्रुवीय से एक ध्रुवीय हो गया। पहले विश्व दो ध्रुवीयता था, मतलब दो ध्रुवीय वाला विश्व था, लेकिन उससे अब एक ध्रुवीय वाला विश्व हो जाता है। जब सोवियत संघ का विघटन हुआ था तो विश्व में पंद्रह नए गणराज्यों का जन्म हुआ। देखिए मैं शुरू से बोल रहा हूं भाई कि सोवियत संघ हमारा देश नहीं है, बल्कि देशों का एक समूह है, देशों का एक ग्रुप है, देशों का एक संघ है, और इसमें टोटल पंद्रह देश शामिल थे। और पंद्रह देशों में जो सबसे जो पावरफुल था, सबसे जो ताकतवर था, वह था रूस। सबसे पावरफुल, सबसे ताकतवर हमारा कौन था भाई? रूस था। तो जैसे सोवियत संघ का विघटन हो, हो जाता है तो और नए नए पंद्रह यहाँ पर देश का जन्म होता है, पंद्रह देशों का यहाँ पर जन्म होता है। ये पंद्रह देश एक साथ थे, लेकिन यहाँ पर खुल गया सारा, सारा का जन्म हो गया। सोवियत संघ के विघटन के बाद अस्त्र शस्त्रों की होड़ पर रोक लग गई। जो अस्त्र शस्त्र सब कोई जुगाड़ करके रखता था कि आओ बेटा देख लेंगे, एक दिन, एक दिन तुम्हारा कि एक दिन हमारा, ठीक है। तो उसी प्रकार से जो अस्त्र शस्त्र का जो होड़ लग रहा था, ये होड़ भी कम हो गया। सोवियत संघ के विघटन के बाद विश्व में अमेरिका का वर्चस्व कायम हो गया, ये भी बात सही है। जैसे ही सोवियत संघ का अंत होता है तो सोवियत संघ का तो राम नाम सहित तो बचता है अमेरिका, और अमेरिका का पूरे विश्व पे वर्चस्व हो जाता है, बोलबाला हो जाता है। सोवियत संघ के विभाजन से पूरे विश्व में साम्यवाद का प्रभाव भी कम हो गया था, क्योंकि भाई सोवियत संघ समाजवादी या फिर साम्यवादी के कंसेप्ट पे काम कर रहा था, इसका विघटन हुआ तो ये भी धीरे धीरे खत्म होने लगा, जिसके कारण संयुक्त राज्य अमेरिका की जो पूंजीवादी विचारधारा है इसको विकसित होने का एक मौका मिल गया, एक अवसर मिल गया। सोवियत संघ के विघटन के बाद संयुक्त राज्य अमेरिका को अब टक्कर देने वाला कोई नहीं रहा, इसलिए अमेरिका ने बहुत सारे तेल भंडारों पर कब्जा कर लिया। देखो जब देखा कि भाई अब तो मुझे टक्कर देने वाला कोई नहीं है, तो ये बहुत सारे तेल भंडार, जो तेल का जो फैक्ट्री है वो सब में ये कब्जा कर लेते हैं।
सोवियत संघ के विघटन के बाद समाजवादी देशों का समाजवादी व्यवस्था से ही विश्वास कम हो गया, तब पूंजीवाद की तरफ उनका झुकाव बढ़ने लगा। ये भी बात सही है भाई, साम्यवादी समाजवादी विचारधारा से उनका विश्वास कम हो गया और पूंजीवादी की तरफ उनका झुकाव बढ़ने लगा। इसके बाद देखो अगला प्रश्न हमारे पास, देखो कितने तरीके से पूछा जा सकता है भाई, कितने तरीके से पूछा जाए आंसर आपका एक ही होगा कि शॉक थेरेपी क्या थी, क्या साम्यवाद से पूंजीवाद की तरफ संक्रमण का यह सबसे बेहतर तरीका था, या फिर शॉक थेरेपी के आर्थिक परिणामों का वर्णन कीजिए, या फिर शॉक थेरेपी के किन्हीं छह परिणामों का विश्लेषण कीजिए। भाई क्वेश्चन किसी भी एंगल से किसी भी तरीके से पूछा जा सकता है। फिर आगे देखो कि शॉक थेरेपी का क्या अभिप्राय है, शॉक थेरेपी के किन्हीं चार परिणामों की व्याख्या कीजिए, या फिर शॉक थेरेपी क्या है, इसके क्या परिणाम हुए। भाई कैसे भी किसी भी प्रकार से क्वेश्चन पूछे ना, आंसर आपको यही लिखना है। देखिए शॉक थेरेपी के बारे में अभी मैंने थोड़ी देर पहले बताया कि शॉक थेरेपी माने क्या होता है। शॉक थेरेपी यानी कि आघात पहुंचाकर उपचार करना। सोवियत संघ के विघटन के बाद यह समझा जाने लगा कि साम्यवाद का पतन होने लगा है। सोवियत संघ के समय जो देश सोवियत संघ की तरफ थे उसे साम्यवादी व्यवस्था वाले, ठीक है, साम्यवादी व्यवस्था वाले देश कहे जाते हैं। इन देशों में समाजवादी व्यवस्था के स्थान पर पूंजीवादी व्यवस्था में बदलाव की प्रक्रिया आरंभ हुई। यह बदलाव आसान नहीं था। इसके लिए अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष यानी कि आईएमएफ, इंटरनेशनल मॉनेटरी फंड द्वारा साम्यवाद से पूंजीवादी व्यवस्था में बदलने के लिए एक खास तरीका या मॉडल तैयार किया गया जो इन देशों ने अपनाया। इन विशेष मॉडल को इस शॉक थेरेपी का नाम दिया गया। देखो भाई, मैंने आपको शुरू में ही बताया, यहाँ पर दो देश है, एक हमारा अमेरिका है, एक अमेरिका है, एक है सोवियत संघ, एक है सोवियत संघ। सोवियत संघ जो है वो समाजवादी या फिर साम्यवादी विचारधारा के कंसेप्ट पर काम करता है, अमेरिका पूंजीवादी के विचारधारा पर काम करता है। तो सोवियत संघ का जैसे विघटन हो जाता है, इसमें जितने भी देश शामिल थे वो इनको डायरेक्ट भाई कन्वर्ट होना है पूंजीवादी विचारधारा में। तो इसके लिए एक मॉडल, इसके लिए एक तरीका अपनाया गया जिसका नाम है शॉक थेरेपी। बस यही है शॉक थेरेपी। शॉक थेरेपी का जो विशेषता है, चलिए इसकी विशेषता को देख लेते हैं। देखिए इसका पहला विशेषता क्या है कि राजनीतिक अर्थव्यवस्था और समाज के ऊपर साम्यवादी पार्टी यानी कि कम्युनिस्ट पार्टी के नियंत्रण का अंत हो गया। ठीक है, जो समाजवादी पार्टी या फिर जो कम्युनिस्ट पार्टी था वो, वो पहले जिस प्रकार से दबदबा बनाता था वो चीज़ का यहाँ पर कंट्रोल हुआ। बहुलवादी समाज का उदय हुआ जब लोगों को अपने हितों की रक्षा करने की अनुमति मिल गई। तो बहुलवादी समाज माने होता है कि बहुलवादी समाज में किसी एक मूल्य या हितों को सर्वोपरि नहीं माना जाता था, बल्कि इसमें भिन्न भिन्न मूल्यों और हितों को मानने की पूर्ण स्वतंत्रता थी। ठीक है भाई, कोई भी कुछ भी मान सकता है। ठीक है, आगे देखो क्वेश्चन यहाँ पर पॉइंट नंबर थ्री क्या है, आर्थिक प्रतिबंध हटने लगे जिससे बाजार खुल गया, राज्य और बाजार परस्पर मित्र समझे जाने लगे, नई संस्थाएं स्थापित होने लगी जिन्होंने राजनीतिक प्रक्रिया में अपनी भागीदारी सुनिश्चित की। नए नए संस्थाएं यहाँ पर स्थापित होने लगे। खुले और निष्पक्ष चुनावों का होना संभव हो गया, इसलिए गैर कम्युनिस्ट संगठन सत्ताधारी हो गए। पहले तो कम्युनिस्ट पार्टी का ही वहां पर शासन चलता था, लेकिन जब यहाँ पर खुला और जब निष्पक्ष चुनाव होने लगा तब यहाँ पर गैर कम्युनिस्ट पार्टी यहाँ पर जीत जाता है।
फिर आगे है कि प्रेस और न्यायपालिका अपने क्षेत्र में स्वतंत्र हो गए, राज्यों की गृह और विदेश नीतियों में तेजी से बदलाव आया, लोगों को विचार एवं अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता प्राप्त हुई, लोग यहाँ पर बोल सकते हैं, अपना जो एक्सप्रेशन है उसको प्रेस कर सकते हैं, अभिव्यक्ति को यहाँ पर प्रस्तुत कर सकते हैं। देश में पूंजीवादी अर्थव्यवस्था कायम हुआ, देश में निजी स्वामित्व का विकास हुआ, राज्य की संपत्ति का निजीकरण होने लगा, सामूहिक फॉर्म को निजी फॉर्म में बदलना, ठीक है, सामूहिक फॉर्म को निजी फॉर्म में बदला गया, ठीक है, पूंजीवादी पद्धति से खेती किया जाने लगा, खेती भी हुआ। अब ये शॉक थेरेपी है, इससे क्या रिजल्ट मिला, क्या परिणाम है भाई इसका, देखो पहला है कि शॉक थेरेपी साम्यवाद से पूंजीवाद की ओर परिवर्तन करने का एक अच्छा तरीका साबित नहीं हुआ। देखो शॉक थेरेपी से पहले क्या था भाई, इस, इसको किस लिए बनाया गया था कि साम्यवाद वाले जो भी विचारधारा के लोग हैं उसको पूंजीवाद वाले विचारधारा में कन्वर्ट करना है, जो यहाँ पर एक कारगर साबित नहीं हुआ, मतलब इससे कुछ ज़्यादा फायदा नहीं हुआ, ये एक अच्छा तरीका नहीं था। इसके कारण पूरे देश, पूरे क्षेत्र की अर्थव्यवस्था पूरी तरह से तहस नहस हो गई। देखो अर्थव्यवस्था का राम नाम सत्य हो गया, रूस का औद्योगिक ढांचा नष्ट हो गया, जो भी फैक्ट्री वगैरह है करीबन 90% फैक्ट्री को निजी कंपनियों को बेचा गया। इसको हम लोग इतिहास के सबसे बड़ी गराज सेल के नाम से भी जानते हैं, क्योंकि इसमें जो भी उद्योग है उसको बहुत ही कम दाम में, बहुत ही औने पौने दाम में उनको बेचा गया, बहुत ही कम दाम में बेचा गया। जो रूसी मुद्रा है रूबल में भारी गिरावट हो गई और कीमतें बहुत ज़्यादा बढ़ गई, जिसके कारण लोगों की जमा पूंजी समाप्त हो गई। सामूहिक खेती प्रणाली के खत्म होने के कारण खाद्यान्न सुरक्षा समाप्त हो गई, जिसके कारण खाद्यान्न आयात कराना पड़ा, आयात कराना पड़ा, ठीक है। आ, घरेलू सकल उत्पाद जो है जीडीपी में कमी देखी गई, जीडीपी में भी कमी हुआ भाई, क्योंकि यहाँ पर विकास नहीं हो रहा था, इसीलिए। गरीब अमीर के बीच अंतर बढ़ गया, समाज कल्याण की पुरानी व्यवस्था समाप्त होने के कारण गरीबी में वृद्धि हुई, माफिया वर्ग का उदय होता है। शॉक थेरेपी के कारण लोकतांत्रिक संस्थाओं की स्थापना की तरफ ध्यान नहीं दिया गया। इसके बाद आगे देखो पॉइंट नंबर यहाँ पर 11 क्या है कि संविधान जल्दबाजी में तैयार किया गया, जिससे संविधान सही से नहीं बन पाया। किसी को अधिक शक्ति दिया गया तो किसी को कम। देखो यहाँ पर संविधान जो बनाया गया बहुत ही जल्दबाजी में बनाया गया, संविधान सही तरीके से बना नहीं, किसी को ज़्यादा शक्ति दिया गया तो किसी को कम शक्ति दिया गया। शॉक थेरेपी से रूस के आधे बैंक और वित्तीय संस्थान दिवालिया हो गए। जो भी मतलब यहाँ पर कर्जा वगैरह जो होते थे, बैंक वगैरह जो थे, उनका दिवालिया निकल गया, उनका भाई बहुत खराब हालत हो गया, हो गया, ठीक है, हालत खराब हो गया। उसके बाद अगला क्वेश्चन क्या है कि बर्लिन की दीवार का वर्णन कीजिए। भाई वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, बर्लिन की दीवार। तो बर्लिन की जो दीवार है उसको 1961 में बनाया जाता है, ठीक है। बर्लिन की दीवार का निर्माण 1961 में किया गया था। नोट कर लो भाई, ऑब्जेक्टिव में पूछा जा सकता है। बर्लिन की दीवार की जो लंबाई है भाई करीबन 150 किलोमीटर के आसपास है। जर्मनी में स्थित बर्लिन की दीवार का निर्माण साम्यवादी और पूंजीवादी लोगों को अलग करने के लिए किया गया था। मतलब जर्मनी का जो बर्लिन है उसमें एक दीवार बड़का सा 150 किलोमीटर का दीवार दे, दे दिया गया था। उसमें एक साइड में हमारा पूंजीवादी वाला जो भी पूंजीवादी विचारधारा के लोग थे और एक साइड में हमारे साम्यवादी विचारधारा वाले लोग थे। बर्लिन की दीवार पूर्वी जर्मनी और पश्चिमी जर्मनी को अलग करती थी। ये पूर्वी जर्मनी और पश्चिमी जर्मनी को अलग करते थे, यानी एक साइड में साम्यवादी विचारधारा वाले लोग और एक साइड में पूंजीवादी विचारधारा वाले लोग रहते थे।
28 वर्षों तक यह दीवार खड़ी रही। सोवियत संघ के पतन के पश्चात जनता ने इसे 9 नवंबर उन्नीस सौ नवासी को, ठीक है, उन्नीस सौ नवासी को तोड़ दिया, 1989 में तोड़ देते हैं। इसके बाद देखो आगे क्या है भाई, यह शीत युद्ध की समाप्ति और दूसरी दुनिया की समाप्ति की भी प्रतीक थी, ठीक है। इससे क्या होता है, हमें पता चलता है कि शीत युद्ध खत्म हो गया, दूसरी दुनिया भी यहाँ पर समाप्त हो जाता है। सत्ता के वैकल्पिक केंद्र चैप्टर का very very important subjective questions कराने वाला हूँ, तो आप इस वीडियो को पूरा देखिए, इससे बाहर आप लोगों का एक भी क्वेश्चन नहीं जाएगा और आपको कुछ भी अलग से नहीं पढ़ना है। बस यहाँ पर मैं आपको जितना पढ़ा रहा हूँ बस इतना पढ़ लीजिए, आपका बेड़ा पार। चलिए स्टार्ट करते हैं। देखिए सबसे पहले यहाँ पर हम लोग कुछ इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट पॉइंट्स को देखते हैं, फिर आगे हम लोग क्वेश्चंस को देखेंगे। यहाँ पर सबसे पहले हम लोग बात करेंगे आसियान के बारे में कि आसियान मतलब क्या होता है। देख लो भाई आसियान, ठीक है, आसियान लिखा हुआ है यहाँ पे, इसको इंग्लिश में हम लोग A S E A N लिखते हैं, जिसका पूरा नाम होता है association of South East Asian Nations. इसका ये हो गया फुल फॉर्म। कभी कभार फुल फॉर्म यानी कि पूरा नाम भी पूछा जाता है। देखो इसको हिंदी से हम लोग क्या बोलेंगे, इसको हिंदी से बोला जाता है दक्षिणी पूर्वी एशियाई राष्ट्रों का संगठन, ठीक है। और इसका जो झंडा होता है कुछ इस प्रकार से इसका झंडा होता है, देख लो इसके फ्लैग को, इसके झंडे को देख लो, कुछ इस प्रकार से इसका झंडा है। आगे अगर हम लोग यहाँ पर चलें तो देखिए यहाँ पर आसियान के बारे में वेरी वेरी इंपॉर्टेंट पॉइंट्स है। देखिए सबसे पहला क्या है कि आसियान की जो स्थापना है 8 अगस्त उन्नीस सौ सड़सठ को थाईलैंड की राजधानी बैंकॉक में की गई थी। ध्यान से सुनिए बात को, इसका स्थापना कहाँ हुआ है तो थाईलैंड की राजधानी बैंकॉक में। कब हुआ है तो 8 अगस्त उन्नीस सौ सड़सठ को। और इसका जो मुख्यालय है यानी कि जो हेडक्वार्टर जिसको बोलेंगे, मुख्यालय जो बोलेंगे, कहाँ है भाई तो जकार्ता में है। जकार्ता कहाँ है तो इंडोनेशिया में है। जकार्ता कहाँ है, इंडोनेशिया में है। तो ये सब चीजों को जानो। देखो पहला बात यहाँ पर दो चीजें आपको ध्यान से सुनना है, समझना है। स्थापना कहाँ हुआ है तो थाईलैंड की राजधानी बैंकॉक में, और इसका मुख्यालय कहाँ है तो जकार्ता जो कि इंडोनेशिया में है। जब इसका स्थापना हुआ था उस समय इसमें पांच देश इसके सदस्य थे, ठीक है, यानी कि शुरू में इसमें पांच देश थे। और ये देश कौन कौन से थे तो मलेशिया, इंडोनेशिया, थाईलैंड, सिंगापुर और फिलीपींस। ये पांच देश स्टार्टिंग टाइम में थे और बाद में और कुछ इसमें देश ऐड हो जाते हैं। और अगर वर्तमान समय का बात करें तो अभी टोटल मिलाकर 10 देश इसके सदस्य हैं, ठीक है। चलिए आगे मैं आपको समझाता हूं, ध्यान से सुनिए, ठीक है, देख लीजिए अच्छे तरीके से। तो पांच देश कौन कौन से है इसका भी नाम याद रखिएगा, एग्जाम में पूछा जाता है। तो भाई यहाँ पर पांच देश हो गया, मलेशिया, इंडोनेशिया, थाईलैंड, सिंगापुर और फिलीपींस, ठीक है। अब बाद में जो ऐड होते हैं भाई देखो, एक ब्रुनेई, दूसरा वियतनाम, फिर लाओस, म्यांमार, कंबोडिया, ये सब ऐड हो जाते हैं। देख लीजिए ये सब जो देश है फिर धीरे धीरे बाद में ऐड होते जाते हैं। यहाँ पर देखिए कब हमारा कौन सा देश ऐड हुआ है, लेकिन ये जो ईयर है ना, ईयर हमारा नहीं पूछता है एग्जाम में, ईयर नहीं पूछता है, टेंशन मत लो, ठीक है।
बस आप यहाँ पर देश का नाम याद कर लो, और चाहो तो भाई आप यहाँ पर ईयर भी पढ़ सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है। ब्रुनेई उन्नीस सौ चौरासी में, वियतनाम उन्नीस सौ पचासी में, लाओस और म्यांमार दोनों उन्नीस सौ संतानवे में और कंबोडिया उन्नीस सौ निन्यानवे में ऐड हुए थे। देखिए जैसे कि अभी मैंने आपको बताया कि वर्तमान में इसके कितने देश इसके स्थायी सदस्य है। देखिए स्थायी सदस्य का बात हो रही है जो परमानेंट है, तो दस देश इसके क्या है वर्तमान में स्थायी है, और जब इसका स्थापना हुआ था उस समय पांच देश इसके सदस्य थे, याद रखना पांच देश, ठीक है। इसके बाद हम लोग आगे चलते हैं और आगे है हमारा यूरोपीय संघ, ठीक है। यूरोपीय संघ जिसको बोलेंगे यूरोपियन यूनियन या फिर ई यू बोलेंगे इसको, ई यू, ठीक है। यूरोपियन का ई और यूनियन का यू, ई यू बोलिए, यूरोपीय संघ बोलिए, यूरोपियन यूनियन बोलिए, सबका मतलब एक ही होता है। अब ये जो यूरोपीय संघ है, यूरोपीय संघ का झंडा कुछ इस प्रकार से होता है, देख लीजिए। यहाँ पर देखिए गोल्ड में, गोल्ड में क्या है भाई, स्टार बना हुआ है, और के टू स्टार होता है टोटल, इसमें आप गिन लेना, टोटल आपको देखने को मिलेगा बारह ठो। कितने स्टार्स होते हैं, कितने तारे होते हैं, बारह। किस रंग का होता है भाई, तो गोल्डन कलर का होता है, देख लो ये गोल्डन कलर का है, गोल्डन यानी सोनाली रंग, ठीक है, सोनाली कलर का होता है, गोल्डन कलर का होता है, याद रखना। कितने स्टार्स होते हैं, बारह स्टार्स, बारह तारे होते हैं। देखिए यूरोपीय संघ में ना एक बहुत ही बड़ा कंफ्यूजन पॉइंट है, क्या है इस बात को समझिए। इसमें कंफ्यूजन पॉइंट है इसकी स्थापना को लेकर। कहीं कहीं पर आपको इसका स्थापना उन्नीस सौ सत्तावन देखने को मिलेगा, कहीं कहीं पर इसका स्थापना उन्नीस सौ तिरानवे देखने को मिलेगा, लेकिन जैसा ऑप्शन रहेगा भाई हम लोग उसी के अकॉर्डिंग चलेंगे, ठीक है, टेंशन मत लो। दोनों एक साथ नहीं दिया रहता है उन्नीस सौ सत्तावन उन्नीस सौ तिरानवे। अब इसका आखिर में फंडा क्या है, फंडे को मैं आपको समझाऊंगा, लेकिन यहाँ पर एक कंफ्यूजन पॉइंट है कि यूरोपीय संघ की स्थापना उन्नीस सौ सत्तावन में हुआ है या फिर उन्नीस सौ तिरानवे में हुआ है। देखिए हम लोग ये जो यूरोपीय संघ पढ़ेंगे, इसका अभी फिलहाल नाम इसका यूरोपीय संघ पड़ा है, लेकिन पहले इसका नाम यूरोपीय संघ नहीं था, बल्कि इसका पहले नाम यूरोपीय आर्थिक समुदाय था। और जो हमारा यूरोपीय आर्थिक समुदाय था उसका जो स्थापना हुआ है उन्नीस सौ सत्तावन में हुआ है। कहाँ हुआ है? रोम में। इसको नोट करो, यूरोपीय आर्थिक समुदाय की स्थापना उन्नीस सौ सत्तावन में रोम में हुई, ठीक है। ये जो हमारा यूरोपीय आर्थिक समुदाय है इसका जो स्थापना है उन्नीस सौ सत्तावन में रोम में हुआ। और ये जो हमारा संघ है ना, यानी ये जो हमारा यूरोपीय आर्थिक समुदाय है ये अस्तित्व में कब आता है, तो ये एक जनवरी उन्नीस सौ अंठावन को ये क्या होता है भाई, अस्तित्व में आ जाता है। इस चीज को आप देख लो, उन्नीस सौ सत्तावन में स्थापना हुआ और एक जनवरी उन्नीस सौ अंठावन में क्या होता है, ये हमारे अस्तित्व में आ जाते हैं। इसके बाद क्या होता है भाई, देखो एक संधि होता है जिसका नाम है मैस्ट्रिच संधि। ये मैस्ट्रिच संधि क्या है और ये कब होता है और ये लागू कब होता है, ध्यान से सुनो मेरे बात को।
उन्नीस सौ बानवे में क्या होता है, मैस्ट्रिच संधि हुई। अब इसमें क्या बोला जाता है कि यूरोपीय आर्थिक समुदाय के अंतर्गत जितने भी देश है, हर एक देशों का क्या होगा भाई, एक समान मुद्रा होगा। और वह मुद्रा क्या है, तो यूरो। यानी हर एक देश का एक समान मुद्रा होगा, एक समान विदेश नीति होगा, एक समान सुरक्षा नीति होगा और सभी के लिए एक मतलब साझा सेंट्रल बैंक होगा। ये मैस्ट्रिच संधि में बोला गया था, जो कि उन्नीस सौ बानवे में आया था। उन्नीस सौ बानवे में ये संधि आता है और उन्नीस सौ तिरानवे में ये संधि लागू हो जाता है। और जब ये संधि लागू होता है उसी समय यूरोपीय आर्थिक समुदाय का नाम बदलकर यूरोपीय संघ कर दिया जाता है। यानी अगर हम लोग बोले सिंपल सा बात कि यूरोपीय संघ, यूरोपीय संघ अस्तित्व में कब आया या फिर यूरोपीय संघ यहाँ पर यूरोपीय आर्थिक समुदाय का नाम कब रखा गया, तो उन्नीस सौ तिरानवे में रखा गया था। कब रखा गया था? उन्नीस सौ तिरानवे में। बात क्लियर। पहले आप हर एक चीजों को देख लीजिए, फिर मैं आपका जो कंफ्यूजन वाला पॉइंट था ना स्थापना को लेकर, उसको मैं क्लियर कराता हूं। देखो ध्यान से, इसमें साफ साफ लिखा गया कि उन्नीस सौ बानवे में मैस्ट्रिच संधि हुई, जिसके अंतर्गत यह तय किया गया कि सदी के अंत तक सभी देशों की समान मुद्रा यूरो होगी। यह भी तय किया गया कि सभी देशों की समान विदेश नीति, समान सुरक्षा नीति होगी तथा साझा सेंट्रल बैंक होगा, यानी सभी के लिए एक साझा सेंट्रल बैंक होगा। और ये जो संधि है ये उन्नीस सौ तिरानवे में लागू हुई, तभी इसका नाम यूरोपीय संघ हो गया। यानी भाई दो चीज आपको यहां पर समझना है, एक तो भाई यूरोपीय आर्थिक समुदाय, यूरोपीय आर्थिक समुदाय, आर्थिक समुदाय, ठीक है, इसका स्थापना हुआ है उन्नीस सौ सत्तावन को। और जो हमारा यूरोपीय संघ है, यूरोपीय संघ यह अस्तित्व में कब आता है, तो उन्नीस सौ तिरानवे में। अगर आपको ऑप्शन में उन्नीस सौ तिरानवे मिल जाए, अगर आपको ऑप्शन में उन्नीस सौ तिरानवे मिल जाए तो भाई आप हंसते हंसते उन्नीस सौ तिरानवे के ऊपर टिक कर देना। लेकिन अगर आपको ऑप्शन में उन्नीस सौ तिरानवे अगर नहीं दिया रहे ना, अगर आपको नहीं मिले कहीं पर भी उन्नीस सौ तिरानवे वाला ऑप्शन अगर ये नहीं दिया हुआ रहे, तो आप सीधे उन्नीस सौ सत्तावन के ऊपर टिक कर देना। आप सीधे क्या करना, उन्नीस सौ सत्तावन के ऊपर टिक कर देना, कोई मतलब कोई दिक्कत नहीं है। बात समझ में आ रहा है? क्योंकि भाई यूरोपीय संघ ही पहले हमारा यूरोपीय आर्थिक समुदाय था। तो अगर ऑप्शन में उन्नीस सौ तिरानवे मिले तो अच्छी बात है, और अगर नहीं मिले तो कोई दिक्कत नहीं है, तब आप उन्नीस सौ सत्तावन के ऊपर टिक कर देना। ये बात क्लियर हो जाता है। चलिए ये भी पॉइंट हो गया। उसके बाद आगे है कि यूरोपीय संघ का पहले नाम यूरोपीय समुदाय था। यूरोपीय संघ का पहले नाम क्या था? यूरोपीय समुदाय बोलो या फिर यूरोपीय आर्थिक समुदाय बोलो भाई, ये सबसे बेस्ट रहेगा, यूरोपीय आर्थिक समुदाय, आर्थिक समुदाय, यूरोपीय आर्थिक समुदाय था। ठीक है, कोई दिक्कत कोई प्रॉब्लम नहीं है। इसके बाद आगे चलो, इसके बाद आगे हमारे पास क्या है भाई कि यूरोपियन संघ का गठन मूल रूप से मार्च उन्नीस सौ सत्तावन में यूरोप में छह देशों द्वारा किया गया था। वो छह देश कौन कौन सा है? Italy, France, Germany, Belgium, Holland, इसका वर्तमान में नाम नीदरलैंड है, तथा लग्जमबर्ग द्वारा किया गया। ये हमारे यहाँ पर देख लो छह देश है। बाद में इस व्यापारिक समूह में Austria, Denmark, Finland, Ireland, पुर्तगाल, स्पेन, स्वीडन तथा ब्रिटेन नामक यूरोपियन राष्ट्र भी शामिल हो गए। फिर बाद में ये सारे देश इसमें ऐड होते चले गए। आगे देखो, ठीक है, आगे है कि प्रारंभ में यूरोपियन आर्थिक समुदाय या फिर यूरोपियन समुदाय में यूरोप के 18 देश इसके सदस्य रहे। मतलब देखो प्रारंभिक में, स्टार्टिंग टाइम में, ठीक है, मतलब प्रारंभिक का बात करा जाए तो उसमें 18 देश इसके सदस्य थे, ठीक है। और अगर वर्तमान समय का बात करें तो वर्तमान समय में यूरोपीय संघ में सदस्य देशों की संख्या कितनी है? 27 है। पहले कितना था भाई? अभी मैंने बताया, पहले आपका देख लो, पहले यहाँ पर आपका था 18, ठीक है, पहले कितना था? 18 था, और वर्तमान समय में कितना है? 27 है, ठीक है। और देखो होता क्या है, जो ब्रिटेन है ना, जो ब्रिटेन है वे क्या होते हैं, यूरोपीय संघ से निकल जाते हैं। देखो जो ब्रिटेन है ना, ब्रिटेन, ब्रिटेन जो है, ठीक है, ये यूरोपीय संघ से निकल जाते हैं, यानी कि एग्जिट हो जाते हैं, ठीक है। इसीलिए इसका नाम, इसी, इसी को क्या बोलेंगे? ब्रेग्जिट बोलेंगे। ब्रेग्जिट मतलब क्या होता है कि यूरोपीय संघ से ब्रिटेन का एग्जिट होना ब्रेग्जिट कहलाता है। यानी कि यूरोपीय संघ से ब्रिटेन का निकलना बोलो या फिर उसका निकासी बोलो या फिर इसका एग्जिट होना बोलो, उसी को हम लोग क्या बोलेंगे? ब्रेग्जिट बोलेंगे। ब्रेग्जिट मतलब हो गया, इसका अर्थ है ब्रिटेन की यूरोपीय संघ से निकासी यानी कि एग्जिट होना। 2016 में ब्रिटेन ने इसे छोड़ने का निर्णय लिया जिसे ब्रेग्जिट कहा गया। 2016 में ही ये निर्णय कर लेता है ब्रिटेन कि अब मैं यूरोपीय संघ के साथ नहीं रहूंगा। 2016 में निर्णय कर लेता है। 25 नवंबर 2018 को यूरोपीय संघ के 27 देशों ने ब्रेग्जिट समझौते को अपनी मंजूरी दे दी तथा निर्णय लिया गया था कि ब्रिटेन 29 मार्च 2019 से यूरोपीय संघ का सदस्य नहीं रहेगा। ब्रिटेन को छोड़कर बाद बाकी जितने भी इसमें 27 देश जो इसमें थे ना, सब निर्णय ले लेते हैं कि चलो ब्रिटेन अगर निकलना चाहता है भाई तो तुम निकल जाओ, तुम यहाँ पर 29 मार्च 2019 से और तुम यूरोपीय संघ का सदस्य नहीं रहोगे। लेकिन कुछ कारणवश उस टाइम नहीं हो पाता है, ठीक है। इस प्रकार 31 जनवरी 2020 को ब्रिटेन यूरोपीय संघ की सदस्यता छोड़ दी, ठीक है। देखो 29 मार्च 2019 को ही बोला गया था कि छोड़ देगा, लेकिन कुछ कारणवश नहीं हुआ था, तो फिर 31 जनवरी 2020 को ब्रिटेन यूरोपीय संघ छोड़ देता है। और जब यूरोपीय संघ ये छोड़ देता है उसके बाद 27 देश बचकर रहता है। लेकिन इससे पहले कितने देश थे ब्रिटेन को अगर जोड़ा जाए तो उसमें 28 देश इसके सदस्य थे। वही चीज यहाँ पर ये लिखा गया है, ठीक है। आगे चलो, आगे बढ़ते हैं। क्या है यूरोपीय संघ, क्या है? तो एक क्षेत्रीय संगठन है।
ये वेरी इंपॉर्टेंट है भाई, इसका मुख्यालय कहाँ है? बेल्जियम की राजधानी ब्रुसेल्स में। बेल्जियम की राजधानी ब्रुसेल्स में। यूरोपीय संघ की मुद्रा क्या है? तो यूरो है। मैंने शुरू में ही बताया कि यूरोपीय संघ के झंडे में सोने यानी कि गोल्डन कलर के 12 सितारे यानी कि 12 स्टार्स बने हुए हैं, 12 तारे बने हुए हैं, ठीक है। एक सर्किल में एक घेरा बना हुआ है। यूरोपीय संघ का पहले नाम यूरोपीय समुदाय था या फिर यूरोपीय आर्थिक समुदाय बोलो। अब देखो भाई, यहां से हमारा क्वेश्चन शुरू हो जाता है, एक एक करके देखते हैं क्या है क्या नहीं है। पहला क्वेश्चन, यूरोपीय संघ को कौन से कारक एक प्रभावी क्षेत्रीय संगठन बनाते हैं? या फिर क्वेश्चन आ सकता है कि यूरोपीय संघ की उपलब्धियों का वर्णन कीजिए। तो देखो क्या क्या उपलब्धि है या फिर आ, वह कौन कौन से कारक है जो इसको एक प्रभावी क्षेत्रीय संगठन बनाते हैं। एक एक करके डिस्कस करते हैं, देख लो क्या है क्या नहीं है। पहला पॉइंट है कि सभी सदस्य देश भौगोलिक दृष्टि से जुड़े हुए रहते हैं, यानी यूरोपीय संघ के अंतर्गत जितने भी देश है भाई सब एकदम मिलजुल कर एकजुट होके एक साथ रहते हैं। दूसरा है कि सभी देशों ने यूरो अपनाई, हर एक देश का यहाँ पर जो मुद्रा हो गया वह क्या हो गया, यूरो हो गया। सभी देशों की विदेश नीति और सुरक्षा नीति भी समान है। सभी देशों में उदार लोकतांत्रिक व्यवस्थाएं हैं। सभी देशों का मकसद अमेरिकी वर्चस्व से मुक्ति पाना है। जो अमेरिकी का जो दादागिरी था, अमेरिका का जो वर्चस्व धीरे धीरे बढ़ रहा था, सबको इससे मुक्ति पाना था, इसीलिए यूरोपीय संघ या फिर यूरोपीय आर्थिक समुदाय का यहाँ पर स्थापना किया गया है। ये हो गया। अगला प्रश्न देखो कि आसियान के चार प्रमुख उद्देश्यों को लिखिए, या फिर आसियान के उद्देश्य क्या है, या फिर आसियान आर्थिक समुदाय के चार मुख्य उद्देश्यों का वर्णन कीजिए। भाई मतलब आसियान से रिलेटेड जो भी उद्देश्य वाला क्वेश्चन पूछा जाए यही सब आप लिख सकते हो। तो चलिए एक एक करके डिस्कस करते हैं। यहाँ पर चार से अधिक में पॉइंट आपको बताऊंगा, फिर आप एग्जाम में जितना बोला जाए उतना ही लिखना, लेकिन अभी मैं आपको ज्यादा पढ़ा दे रहा हूँ। पहला है कि क्षेत्रीय शांति और स्थिरता को प्रोत्साहित करना। मतलब ये जो आसियान है ये मतलब शांति बनाए रखना चाहता है, पूरे विश्व में शांति बनाए रखना चाहता है, सब स्थिरता को यहाँ पर प्रोत्साहित करता है। कृषि, व्यापार तथा उद्योग के विकास में सहयोग देना, ये कृषि के क्षेत्र में, व्यापार के क्षेत्र में, उद्योग के क्षेत्र के उद्योग के क्षेत्र में जो विकास वाला जो भी काम है उसमें सहयोग देता है। शिक्षा, तकनीकी ज्ञान, वैज्ञानिक क्षेत्र में पारस्परिक सहयोग को बढ़ावा देना, शिक्षा में मतलब सहयोग देता है, तकनीकी ज्ञान में, वैज्ञानिक क्षेत्र में, ये सब में क्या करता है भाई, ये डेवलप करे, इसलिए इसको बढ़ावा देता है। क्षेत्र में अनुसंधान, प्रशिक्षण तथा अध्ययन को प्रोत्साहित करना, मतलब यहाँ पर अनुसंधान को प्रोत्साहित करते हैं, प्रशिक्षण को प्रोत्साहित करते हैं, अध्ययन को प्रोत्साहित करते हैं। समान उद्देश्यों वाले क्षेत्र तथा अंतर्राष्ट्रीय संगठनों के साथ अधिक सहयोग करना, मतलब वैसे देशों के साथ ये मतलब संगठन बनाते हैं, ठीक है, या फिर वैसे संगठनों के साथ उनका सहयोग रहता है, मतलब जि, जिसमें क्या होता है कि यहाँ पर ये जो आसियान है इनका जो उद्देश्य है और जो और संगठन का जो उद्देश्य है जिनमें समानताएं पाई जाती है, जिसमें दोनों का सेम सेम होता है, तो उसके साथ ये सहयोग स्थापित करता है। क्षेत्र में सामाजिक, सांस्कृतिक व आर्थिक विकास को प्रोत्साहित करना। क्षेत्र में यहाँ पर सामाजिक, सांस्कृतिक, आर्थिक विकास को क्या करना भाई, प्रोत्साहित करना। ये जो सामाजिक, सांस्कृतिक, आर्थिक है, ये सबको एक लाइन में आप सामाजिक का लिखो, एक लाइन में आप सांस्कृतिक का लिखो, एक लाइन में आप आर्थिक का लिखो, तो भाई यहाँ से आपका तीन पॉइंट और बन जाएगा। आप ऐसे भी कर सकते हो। इसके बाद आगे देखो, अगला प्रश्न हमारे पास क्या है। अगला प्रश्न हमें दिया गया है भाई, देखो कितना सारा प्रश्न है लेकिन इसका आंसर एक ही होगा कि चीन की सरकार द्वारा उठाए गए किन्हीं तीन मुख्य कदमों की व्याख्या कीजिए जिनसे चीनी अर्थव्यवस्था का उत्थान हुआ। ये क्वेश्चन पूछा जा सकता है। या फिर चीन की बढ़ती अर्थव्यवस्था के क्या कारण है, या फिर चीन की नई आर्थिक नीति ने किन चार तरीकों से चीन की अर्थव्यवस्था को लाभ पहुंचाया है, या फिर क्वेश्चन हमें ऐसे पूछा जा सकता है या फिर ऐसे दिया जा सकता है कि चीन अर्थव्यवस्था के उत्थान के किन्हीं छह कारणों को स्पष्ट कीजिए। भाई क्वेश्चन कैसे भी पूछा जा सकता है। चलिए यहाँ पर एक एक करके हम लोग देखते हैं कि क्या क्या कारण है। तो पहला देखो कि 1972 में उसने राजनीतिक तथा आर्थिक एकांतवास की नीति को समाप्त करके अमेरिका के साथ संबंध बनाए, जिससे विदेशी व्यापार का रास्ता खुला। पहले मतलब जो चीन थे ना, पहले जो चीन थे बहुत समय तक एकांत रहे, किसी से कोई लेना देना नहीं, किसी से कोई सहयोग, व्यापार वाला दोस्ती, किसी से कुछ नहीं। अपने आप को उसने सबसे पहले डेवलप करा, फिर अमेरिका के साथ ये एक संबंध बनाते हैं, ठीक है। 1973 में चीन के प्रधानमंत्री चाऊ एन लाई ने कृषि, सेना और विज्ञान तथा प्रौद्योगिकी में आधुनिकीकरण की प्रक्रिया आरंभ की और परंपरागत तरीकों से मुक्ति पाना आरंभ किया। जो कृषि है, सेना है, विज्ञान है, प्रौद्योगिकी है, जो भी टेक्नोलॉजी वगैरह जो भी चीज़ है, जो साइंस वगैरह जो भी चीज़ है, उसमें क्या क्या जो अभी मॉडर्न वाला जो चीज़ है, जो आधुनिक वाला जो चीज़ है, उस हिसाब से हर एक चीज़ को डेवलप करा। अब भाई देखो, जैसे मान के चलो सपोज that, जैसे मान के चलो हमारे पास एक खेत है, कोई उस खेत को हल से जोत रहा है, कोई उस खेत को ट्रैक्टर से जोत रहा है। तो जाहिर सी बात है जो ट्रैक्टर से जोतेगा भाई उसमें काम हमारा जल्दी जल्दी स्पीडली स्पीडली होगा, और जो हल वाला होगा उसमें काम भी धीरे धीरे होगा, और जो हल जोतेगा या फिर जो उसमें काम करेगा वो भी भाई बहुत ही जल्दी थक जाएगा। तो ये चीज़ आप यहाँ पर लिख सकते हो। उसके बाद आगे देखो, आगे देखो जो यहाँ पर तीसरा पॉइंट है कि सन 1978 में चीन ने खुले द्वार की नीति को अपनाया। इस नीति में चीन ने अपने दरवाजे पूरे देश के लिए, पूरी दुनिया के लिए खोल दिए। यानी इस नीति के अंतर्गत कोई भी देश चीन में आकर अपना व्यापार कर सकता था और चीन में निवेश कर सकता था। खुले दीवार की नीति का मतलब यही होता है कि चीन ने भाई दरवाजा खोल दिया, आपने दरवाजा खोल दिया तो घर के अंदर कोई भी घुस सकता है। उसी प्रकार से चीन ने यहाँ पर दरवाजा खोल दिया, इसका मतलब कि कोई भी यहाँ पर दूसरे देश के व्यक्ति, दूसरे देश के व्यापारी आकर चीन में व्यापार कर सकते हैं, निवेश कर सकते हैं। इसी को बोलेंगे खुले द्वार की नीति।
उन्नीस सौ बयासी में कृषि का निजीकरण किया गया। इसने कृषि उत्पादन में वृद्धि की भूमिका निभाई। इसमें कृषि उत्पादन में क्या हुआ भाई, बहुत ही यहाँ पर वृद्धि हुआ। उन्नीस सौ अंठानवे में उद्योगों का निजीकरण किया गया, उद्योगों का भी निजीकरण यहाँ पर हुआ। उसके बाद आगे देखो कि चीन ने सन 2001 में विश्व व्यापार संगठन, जिसको बोलेंगे W T O, world trade organisation, की सदस्यता ले ली और इस कदम से अपने व्यापारिक संबंधों को बढ़ाया तथा दूसरे देशों के लिए अपनी अर्थव्यवस्था को खोला। इस तरह चीन ने अपनी अर्थव्यवस्था को विश्व की अर्थव्यवस्था के साथ जोड़ने के कदम उठाए। मतलब अब धीरे धीरे ये भी बहुत सारे देशों में अपना व्यापार करने लगे, बहुत सारे देशों को अपने देश में बुलाकर व्यापार करवाने लगा, निवेश करवाने लगा, ठीक है। उसके बाद आगे देखो क्या है, चीन ने अपने देश के लिए कई सारी नीतियां बनाई जिन्हें चीनी मॉडल के नाम से जाना जाता है। चीन ने अपने आप को पूंजीवाद से अलग करके देश के सभी संसाधनों पर अपना नियंत्रण किया और उन चीजों को अपने हिसाब, हिसाब से काम में लिया। चीन ने इस सब को इस्तेमाल करके एक ऐसा मॉडल तैयार किया जिसमें चीन ने अपने देश के विकास के लिए किसी एक को विकसित करने के लिए बहुत समय दिया, थोड़ा-थोड़ा समय किसी को नहीं दिया। यानी चीन ने किसी एक चीज को पूरी तरह विकसित करने के, विकसित करने के लिए बहुत समय दिया, जैसे उद्योग को विकसित करने के लिए या फिर कृषि को विकसित करने के लिए। मतलब देखो भाई, यहाँ पर चीन ने क्या करा कि कोई भी क्षेत्र हो, चाहे कृषि क्षेत्र हो, उद्योग के क्षेत्र में हो, जैसे कृषि क्षेत्र का अगर बात करें तो कृषि में उन्होंने इतना काम करा उसके ऊपर कि जब तक वो अच्छे तरीके से डेवलप नहीं हुआ तब तक उसको छोड़ा नहीं। ये नहीं कि आधा अधूरा काम करके छोड़ दिया, वैसा नहीं, तब तक काम करते रहा, तब तक काम करते रहा जब वह अच्छे तरीके से ना हो, ठीक है। तो ये बात है, चाहे उद्योग के क्षेत्र में है, चाहे किसी कृषि के क्षेत्र में है या फिर किसी भी क्षेत्र में हो, उसमें वे तब तक काम किए जब तक वे अच्छे तरीके से डेवलप नहीं हुए, तब तक उसमें काम करते रहे, करते रहे, करते रहे, ठीक है। उसके बाद देखो हमारा जो अगला वाला जो यहाँ पर पॉइंट है, पॉइंट नंबर एट, ठीक है। पॉइंट एट क्या बोल रहा है कि चीन ने अपने लिए एक अलग मॉडल अपना कर और स्ट्रेटेजी के साथ औद्योगिक क्रांति की तरफ बढ़ा। यानी चीन ने अपने लिए औद्योगिक क्रांति का मॉडल अपना कर इसको आगे कैसे बढ़ाया। जाहिर सी बात है कि अगर वो अपने सारे संसाधन उद्योगों पर लगा देता या फिर कृषि पर लगा देता तो दूसरी जो सुविधाएं हैं या ज-, या जरूरत है उनको कैसे पूरा कर पाता, जैसे आधारभूत सुविधा, खाना पीना, शिक्षा, स्वास्थ्य आदि। ये बात भाई बिल्कुल सही है। अगर मान के चलो आपको भाई पांच सब्जेक्ट पढ़ना है, आपको पांच सब्जेक्ट पढ़ना है और आप केवल और केवल पढ़ रहे हो Political Science, आप चार को भूल गए हो, खाली पढ़ रहे हो Political Science, भाई आपका रिजल्ट खराब हो जाएगा। वही बात यहाँ पर भी है, बहुत कुछ है ना भाई, कृषि है, शिक्षा है, सेना है। तो चीन ने ऐसा नहीं किया कि किसी भी एक चीज के ऊपर सारा संसाधन लुटा दिया कि कृषि पे डेवलप होना है, चलो सारा संसाधन उसी पे डुबा दो, कृषि पे हम लोग पूरा डेवलप हो जाएंगे, ये नहीं, बल्कि उसने बारीकी बारीकी से हर एक चीज के ऊपर उसने अपने संसाधनों को खर्चा किया और तब तक वहां पर काम करते रहा, करते रहा जब तक वो अच्छे तरीके से विकसित ना हो गया।
तो यह सब चीज़ें उसको आयात करनी पड़ती या दूसरे देशों पर निर्भर रहना पड़ता। अगर ये सब चीज़ें चीन बाहर से लेता तो उसके पास कुछ नहीं बचता, बल्कि सारा पैसा बाहर चला जाता। तो उसने क्या किया कि चीन ने धीरे, ठीक है, चीन ने यहाँ पर है, चीन ने धीरे धीरे करके सब चीज़ों पर काम किया। चीन ने 20-22 साल के लिए अपने दरवाजे दूसरे देशों के लिए बंद रखे, यानी 20-22 साल तक कोई आना जाना, किसी से दोस्ती यारी कोई मतलब नहीं, अपने आप को पहले डेवलप करा, उसके बाद सबके लिए दरवाजा खोल दिया, अब आ जाओ, सबका स्वागत है। क्योंकि चीन किसी देश से कोई व्यापार नहीं करना चाहता था, उसने सिर्फ चीन के लोगों, चीन की अर्थव्यवस्था के विकास के लिए आंतरिक रूप से काम किया, जो नीति चीन की औद्योगिक क्रांति के विकास में सहायक बनी। मतलब चीन ने भाई क्या करा, ध्यान से बात को समझो। पहला बात तो हर एक फील्ड के ऊपर, चाहे कृषि हो, शिक्षा हो, उद्योग हो, हर एक के ऊपर भाई उसने तब तक काम करा जब तक अच्छी तरीके से डेवलप नहीं हुआ। और ऐसा नहीं है कि कृषि में तो कृषि में, शिक्षा में तो शिक्षा में, उद्योग में तो उद्योग में सारा संसाधन खर्च कर दिया, ऐसा नहीं। क्योंकि उनको पता था कि अगर एक फील्ड के ऊपर अगर हम लोग सारा पैसा, सारा संसाधन खर्चा कर देंगे तो जो भी बाद बाकी जो चीज़ है वो हमें दूसरे देशों से लेना पड़ेगा, और जब दूसरे देशों से लेंगे तो भाई उनको पैसा देना पड़ेगा और सारा पैसा हमारा खत्म हो जाएगा। उसके बाद चीन बहुत दिन तक अपने दरवाजे, करीबन 20-22 साल तक अपने दरवाजे बंद करके रखते हैं, किसी से कोई मतलब नहीं, खुद डेवलप होता है, फिर दूसरों के लिए दरवाजे खोलते हैं कि आओ अब व्यापार करो, निवेश करो हमारे साथ, ठीक है, ये बात यहाँ पर है। उसके बाद देखो अगला पॉइंट, यहाँ पर अगला जो पॉइंट है हमारे पास पॉइंट नंबर 9। पॉइंट नंबर 9 क्या है कि जैसे जैसे चीन विकास कर रहा था उससे तेज गति से उसकी जनसंख्या भी बढ़ रही थी, जिसने उसके विकास पर रोक लगाई। देखो चीन विकास भी कर रहा था, साथ ही साथ वहां पर उसका जनसंख्या भी बहुत ही तेजी से बढ़ रहा था। इसलिए 1978 में वन चाइल्ड पॉलिसी भी चीन ने अपनाई थी, जो कि सन 2015 में तोड़ दी गई। अब वन चाइल्ड पॉलिसी का मतलब क्या होता है भाई, सबका एक ही बच्चा, सबका एक ही बच्चा। हाँ भाई देखो कोई नहीं चाहेगा कि सबका मतलब एक ही बच्चा हो, ज़्यादा भी बच्चा चाहता है, इसलिए 2015 में ये जो वन चाइल्ड पॉलिसी है ये खत्म हो जाता है, क्योंकि उसकी वजह से हर व्यक्ति का सिर्फ एक ही बच्चा हो सकता है, इसलिए इस पॉलिसी को खत्म कर देता है इन लोग। उसके बाद देखो अगला पॉइंट यहाँ पर पॉइंट नंबर टेन क्या है। पॉइंट नंबर टेन है यहाँ पे कि अपने उद्योगों का विकास करने के बाद चीन ने 2001 में अपने आप को विश्व व्यापार संगठन में शामिल कर लिया, यानी वह अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर अपने आप को एक नई पहचान दिलाना चाहता था। अंतर्राष्ट्रीय व्यापार संगठन में अगर चीन शामिल नहीं होता तो उसकी नीतियों को विकास की गति नहीं मिल पाती। तो भाई यहाँ पर हो गया ये हमारा आंसर। समकालीन दक्षिण एशिया चैप्टर का very very important subjective questions और इंपॉर्टेंट पॉइंट्स बताने वाला हूँ। तो चलिए स्टार्ट करते हैं और एक एक करके हर एक चीज को देख लेते हैं। देखिए सबसे पहले यहाँ पर हम लोग सार्क के बारे में पढ़ेंगे। देखिए SAARC, S A A R C, SAARC.
यहाँ पर ये जो सार्क है, देखिए सार्क का जो सिंबल है कुछ इस प्रकार से होता है, आप लोग देख सकते हैं। सार्क को हिंदी से हम लोग दक्षेस बोलते हैं। सार्क को हिंदी से क्या बोला जाता है? दक्षेस बोला जाता है। इस चीज़ को आप लोग जान लीजिए। और एग्जाम में देखिए कभी कभार फुल फॉर्म भी पूछा जाता है और ये जो हिंदी मीनिंग है ये भी कभी कभार पूछा जाता है। देखिए सार्क यानी कि दक्षेस, जिसको हम लोग बोलेंगे दक्षिण एशियाई क्षेत्रीय सहयोग संगठन। सार्क का जो पूरा नाम है the South Asian Association for Regional Cooperation, ठीक है, ये हो गया सार्क का पूरा नाम। इसका जो स्थापना है 8 दिसंबर 1985 को ढाका में की गई थी। अब ये ढाका भाई कहाँ है? ढाका कहाँ है? तो ढाका बांग्लादेश में है। बांग्लादेश की जो राजधानी है ना, बांग्लादेश की जो राजधानी है वही तो हमारा ढाका है। बांग्लादेश की राजधानी कहाँ है? ढाका में है। और ढाका में ही इसका स्थापना हुआ है। तो भाई देखो ये सब ऑब्जेक्टिव में पूछा जाता है कि स्थापना कब हुआ, कहाँ हुआ, इसका मुख्यालय कहाँ है। तो ढाका में हुआ है। और बांग्लादेश को भी आप साथ ही साथ याद रख लीजिए, ठीक है। बांग्लादेश की राजधानी ढाका है हमारा। और इसका जो मुख्यालय है, मुख्यालय देख लो भाई कहाँ है, काठमांडू में है। काठमांडू कहाँ है? नेपाल में है। इसका जो मुख्यालय है, दक्षिण का जो मुख्यालय है, सार्क का जो मुख्यालय है काठमांडू में है, जो कि नेपाल में है। और इसका स्थापना कहाँ हुआ है भाई? तो ढाका में हुआ है, जो कि बांग्लादेश में है। बात क्लियर हो गया। आगे देखिए, जिस समय इसका स्थापना हुआ था उस समय इसमें 7 देश इसके सदस्य थे। ये क्वेश्चन पूछा जाता है कौन कौन सा देश था, ये भी देख लो। तो एक है भारत, पाकिस्तान, बांग्लादेश, नेपाल, भूटान, श्रीलंका और मालदीव। ये देखो 7 देश जो है ना भाई, जिस समय सार्क का स्थापना हुआ था उस समय ये देश इसके सदस्य थे। और अफगानिस्तान जो है ना, ये 2007 में ऐड हुए हैं। जो 13वां शिखर सम्मेलन हुआ था ना, उस समय 2007 में अफगानिस्तान इसमें ऐड हुए हैं। और अफगानिस्तान जो है वह 8वां नंबर वाला देश है जो कि सार्क में यानी कि दक्षिण में ऐड हुआ है, ठीक है। आप यहाँ पर बोल सकते हैं जो 8वां सदस्य है भाई कौन है, तो अफगानिस्तान है। कौन है? अफगानिस्तान। इस संगठन का मुख्यालय एवं सचिवालय नेपाल के काठमांडू में अवस्थित है या फिर स्थित है, जो भी बोलो कोई दिक्कत नहीं है। कहाँ है? नेपाल के काठमांडू में है। ये भी चीज क्लियर हो गया। इसके बाद आगे देख लो दक्षेस का सिद्धांत क्या है भाई। तो दक्षेस का जो सिद्धांत है क्या है कि सार्क के जितने भी सदस्य हैं सबको बराबर का दर्जा देना। मतलब सार्क के अंतर्गत जितने भी देश शामिल है, जैसे कि 8 ठो देश है, तो सबको समान समान का बराबर दर्जा दिया जाएगा, कोई कम कोई बेसी नहीं है। किसी भी दूसरे देश के मामलों में हस्तक्षेप नहीं करना, एक दूसरे के मामले में लोग हस्तक्षेप नहीं करेगा, ठीक है, कभी भी नहीं करेगा। उसके बाद देखो क्या है अगला है यहाँ पर कि आपसी फायदों के लिए काम करना। ये भाई फायदों है, ठीक है, फायदों, आपसी फायदों के लिए काम करना जिसे सभी का फायदा हो, माने ऐसा काम करेंगे जिसमें इसमें जितने भी मतलब देश इसके सदस्य है सभी को फायदा हो, वही काम यहाँ पर करा जाएगा। सार्क में लिए जाने वाले सारे फैसलों में सबकी सहमति अनिवार्य है। कोई भी सार्क के अंतर्गत कोई भी फैसला लिया जाएगा तो जितने भी देश है सब कोई सहमत होगा तभी कोई फैसला लिया जाएगा, नहीं तो कोई फैसला नहीं लिया जाएगा। ये चीज़ यहाँ पर बोला गया है। आगे देखो, देखो भाई अगला जो है ना क्या है, शिमला समझौता। तो शिमला समझौता देखो क्या है, 1971 में भारत पाकिस्तान युद्ध के बाद शिमला समझौता हुआ था। भारत और पाकिस्तान का जो लड़ाई हुआ 1971 में, उसके बाद हमारा शिमला समझौता हुआ था। शिमला समझौता कब हुआ है? तो शिमला समझौता 2 जुलाई 1972 को शिमला में हुआ था, इसीलिए इसका नाम क्या है, शिमला समझौता। ये समझौता कहाँ हुआ था भाई? शिमला में, इसीलिए इसका नाम है शिमला समझौता। 1971 के भारत पाकिस्तान युद्ध के दौरान पाकिस्तान के करीब मतलब लगभग 90,000 सैनिकों को भारत ने बंदी बनाया था और पाकिस्तान के बड़े भूभाग पर भारत ने कब्जा भी कर लिया था। देखो जब 1971 में ऐसे मतलब ऐसे जो पाकिस्तान है भाई कभी भारत से सकता नहीं है और सकेगा भी नहीं, ठीक है। पाकिस्तान पाकिस्तान है और हमारा भारत भाई महान है, भारत भारत है, ठीक है। तो यहाँ पर 1971 में भारत और पाकिस्तान का जो लड़ाई होता है उसमें करीबन पाकिस्तान के 19,000 सैनिकों को भारत बंदी बना लेते हैं और पाकिस्तान के एक बहुत बड़े एरिया को भारत कब्जा कर लेते हैं। इसके परिणाम स्वरूप तत्कालीन भारतीय प्रधानमंत्री इंदिरा गांधी और पाकिस्तान के राष्ट्रपति जुल्फिकार क्या है, जुल्फिकार अली भुट्टो के बीच शिमला समझौता हुआ था। देखो किसी भी तरीके से क्वेश्चन पूछा जा सकता है, ये ऑब्जेक्टिव में भी पूछा जा सकता है कि शिमला समझौता कब हुआ था और किसके किसके बीच हुआ था। तो 2 जुलाई 1972 को शिमला में हुआ था और भारत के प्रधानमंत्री इंदिरा गांधी और पाकिस्तान के राष्ट्रपति जुल्फिकार अली भुट्टो के बीच हुआ था। तो भाई ये सब चीज़ जानना आप लोग वेरी इंपॉर्टेंट है, बहुत जरूरी है। तो चलिए ये भी पॉइंट क्लियर हो गया। उसके बाद आगे देखो, इसके बाद आगे हमारे पास क्या है, अगला समझौता स्टार्ट हो जाता है जिसका नाम है ताशकंद समझौता। अब ये ताशकंद समझौता क्या है देखो, पहला पॉइंट, ताशकंद समझौता एक शांति समझौता है, एक शांति समझौता है। ताशकंद समझौता भारत और पाकिस्तान के बीच 10 जनवरी 1966 को हुआ था। देखो यह भी भारत और पाकिस्तान के बीच में ही हुआ है और 10 जनवरी 1966 को हुआ है। यह समझौता भारत के प्रधानमंत्री लाल बहादुर शास्त्री और पाकिस्तान के प्रधानमंत्री अयूब खान के द्वारा किया गया था। तो वो किसके किसके बीच हुआ था और कब हुआ था यह आपके ऑब्जेक्टिव में पूछा जाएगा। तो ताशकंद समझौता भारत और पाकिस्तान के बीच 10 जनवरी 1966 को हुआ था। इसमें भारत के प्रधानमंत्री लाल बहादुर शास्त्री थे और पाकिस्तान के प्रधानमंत्री अयूब खान थे। बात क्लियर? आगे देखो, इसके बाद हम लोग देखते हैं अगला पॉइंट। अगला पॉइंट देख लो क्या है।
अगला पॉइंट है कि इस समझौते पर हस्ताक्षर उज्बेकिस्तान की राजधानी ताशकंद में किए गए थे। देखो उज्बेकिस्तान की जो राजधानी है कहाँ है? ताशकंद में है, इसलिए इस समझौता का नाम क्या है? ताशकंद समझौता, ठीक है, ये भी जान लो आप लोग। इसके बाद हम लोग आगे चलते हैं। अब ये जो ताशकंद समझौता हुआ था, इसकी जो प्रमुख जो इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट जो बात है क्या क्या था देख लो। पहला पॉइंट कि जब कभी भारत और पाकिस्तान के बीच झगड़े होंगे तो उन्हें शांतिपूर्ण ढंग से तय किया जाएगा। मतलब बोला गया कि भारत और पाकिस्तान के बीच कभी भी अगर इन फ्यूचर लड़ाई होता है तो भाई लड़ाई जो होगा ना उसको शांतिपूर्ण ढंग से उसको सुलझाया जाएगा। दोनों देश अपनी शक्तियों का प्रयोग नहीं करेंगे। यहाँ पर ना भारत अपनी शक्तियों का प्रयोग करेंगे ना पाकिस्तान। लेकिन भाई पाकिस्तान भाई समझ लो कि कुत्ता का पूंछ कभी सीधा होता नहीं है, इसको भाई लड़ना है, सकेगा सकेगा वगैरह कुछ नहीं, बस इसको बस पीछे से वार करना है, लड़ना है। उसके बाद क्या है कि दोनों देश अपनी सेना को सीमा रेखा से पीछे हटा लेंगे। भारत और पाकिस्तान क्या करेंगे, जो भी सेना है उसको अपने देश से मतलब सीमा रेखा से क्या करेंगे, थोड़ा सा पीछे हटा लेंगे। उसके बाद अगला पॉइंट देखो क्या है कि इन दोनों देशों के हित में की जाने वाली बातचीत जारी रहेगी। मतलब यहाँ पर भारत और पाकिस्तान के बीच में मतलब बातचीत होता रहेगा और ऐसा बातचीत होगा जो दोनों के हित में हो, ठीक है, जो दोनों के हित में हो, भारत और पाक, पाक यानी पाकिस्तान। भारत और पाकिस्तान एक दूसरे के आंतरिक मामलों में इंटरफेयर नहीं करेंगे, ठीक है, भारत और पाकिस्तान एक दूसरे के आंतरिक मामले में इंटरफेयर नहीं करेंगे, ये भी बोला गया। दोनों देशों के मध्य राजनीतिक संबंधों को फिर से स्थापित किया जाएगा, जो भी पॉलिटिकल रिलेशन था उसको फिर से यहां पर स्थापित किया जाएगा। उसके बाद आगे देखो, बिजनेस और फाइनेंशियल संबंध को फिर से स्थापित करने पर विचार किया जाएगा। हाल ही में हुए युद्ध में जब्त की गई एक दूसरे की संपत्ति को वापस करने पर विचार किया जाएगा। मतलब यहाँ पर भारत और पाकिस्तान में जो भी मतलब सामान को हड़पा है उस सामान को यहाँ पर रिटर्न करा जाएगा। उसके बाद हमारा अगला समझौता है फरक्का समझौता। ध्यान से देखो भाई, वेरी इंपॉर्टेंट है और यहाँ से ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन भी बनेगा, ये सब जो भी समझौता मैं आपको करा रहा हूँ, ठीक है। तो देखो फरक्का समझौता, पहला बात फरक्का समझौता जो है ना भारत और बांग्लादेश के बीच हुआ है। भारत और बांग्लादेश के बीच फरक्का समझौता हुआ है। यह समझौता गंगा नदी के जल बंटवारे को लेकर हुआ है। यह समझौता उन्नीस सौ छियानवे में हुआ था। देखो गंगा नदी का जल का बंटवारा होना था भारत और पाकिस्तान में, भारत और बांग्लादेश में, सॉरी पाकिस्तान नहीं बांग्लादेश, भारत और बांग्लादेश में गंगा नदी के जल का बंटवारा होना था। इसको लेकर फरक्का समझौता हुआ है भारत और बांग्लादेश के बीच उन्नीस सौ छियानवे में। कब? उन्नीस सौ छियानवे में। इसके बाद आगे देखो, इसके बाद आगे देखो, इस समझौते के अनुसार ये जो समझौता है क्या बोलता है, देखो समझौता भी बोलता है, क्या बोलता है कि भारत गंगा नदी पर बांध बनाकर कलकत्ता के बंदरगाह को बचाना चाहता है। भारत क्या करना चाहता है भाई, गंगा नदी पर बांध बनाकर कलकत्ता का जो भी बंदरगाह है, जो सीपोर्ट है, उसको बचाना चाहते हैं। लेकिन बांग्लादेश ने फरक्का बांध योजना का विरोध किया क्योंकि उसके अनुसार उसे मिलने वाले पानी की मात्रा कम हो जाएगी।
यहाँ पर बांध जब भारत बना देंगे तो भाई बांग्लादेश को पानी नहीं मिलेगा, तो बांग्लादेश ने यहाँ पर विरोध कर देते हैं। 6 नवंबर 1977 को दोनों देशों के बीच एक समझौता हो गया। यह तय किया गया कि जब पानी की कमी होती है तो भारत को 20,800 क्यूसेक पानी मिलेगा, जबकि बांग्लादेश को 34,700 क्यूसेक पानी मिलेगा। लेकिन बाद में भारत को 40,000 क्यूसेक पानी मिलेगा। जरूरत पड़ने पर, ठीक है, जरूरत पड़ने पर भारत फरक्का के नीचे से भी पानी ले सकेगा। यह व्यवस्था 5 वर्षों तक चलेगी, किंतु इसकी अवधि बढ़ाई जा सकेगी। यह समझौता भारत के लिए अहितकर था। 5 वर्ष बाद फिर विवाद गहराया। 5 वर्ष के लिए पहले किया गया तो 5 वर्ष के बाद फिर से वही लड़ाई झगड़ा विवाद। दिसंबर उन्नीस सौ छियानवे में दोनों देशों ने नए समझौते पर हस्ताक्षर किए। इसकी अवधि 30 वर्ष है। इसके तहत दोनों देशों को वैकल्पिक रूप से 3 बार 10-10 दिनों की अवधि के लिए 35,000 क्यूसेक पानी मिलता रहेगा। इस प्रकार यह विवाद समाप्त हुआ। पहले कुछ फंडा अलग था, फिर बाद में उन्नीस सौ छियानवे में 30 साल के लिए एक एग्रीमेंट बनाया गया और यहाँ पर बोला गया कि दोनों देशों को, यानी कि भारत को भी और बांग्लादेश को भी 10-10 दिनों की अवधि के लिए 3 बार 35,000 क्यूसेक पानी मिलता रहेगा। ये बात यहाँ पर बोला गया है। वेरी सिंपल, वेरी इजी, बस भाई एक बार देखो सब इजी इजी, ठीक है, और मत रहो आप बिजी बिजी, बस करो पढ़ाई। इसके बाद देखो अगला प्रश्न, कारगिल युद्ध क्या है विवेचना कीजिए, या फिर कारगिल, करगिल संघर्ष पर प्रकाश डालिए, या फिर करगिल की लड़ाई के कारणों का उल्लेख कीजिए। तो चलो भाई देखते हैं कारगिल का ये लड़ाई क्या है। कारगिल, ठीक है, कारगिल बोलना, ऐसे लिखना कारगिल, थोड़ा ये सब करगिल करगिल लिखा गया ना, कारगिल कर देना, ठीक है, कारगिल कर देना ये सब, ये कारगिल कारगिल कारगिल, ठीक है, कारगिल कर देना। तो चलो देखते हैं कारगिल का ये जो लड़ाई है, युद्ध है, संघर्ष है, इसके बारे में जान लेते हैं। तो देखो कारगिल युद्ध, जिसे ऑपरेशन विजय के नाम से भी जाना जाता है, कारगिल युद्ध का और एक नाम है ऑपरेशन विजय। कारगिल युद्ध 1999 को हुआ था। ये क्वेश्चन ऑब्जेक्टिव में पूछा जा सकता है। कारगिल युद्ध को जीतने की याद में हर साल 26 जुलाई को कारगिल विजय दिवस मनाया जाता है। पाकिस्तानी सेना ने घुसपैठ कर जिन जगहों पर कब्जा कर लिया था, भारत के जांबाज फौजियों ने उन दुर्गम स्थानों पर दोबारा तिरंगा फहराया, फहराया था। पाकिस्तान का काम ही है भाई घुसपैठ करना, घुसपैठ करके भारत के बहुत सारे इलाकों पे कब्जा कर लेते हैं और भारत के सैनिक धान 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 पाकिस्तान का राम नाम सत्य कर देते हैं। और जो भी यहाँ पर इलाका जो पाकिस्तान ने कब्जा कर लिया था वहाँ पर अपना प्यारा सा सुंदर सा तिरंगा फहरा कर आ जाते हैं। भाई यही तो है अपनी शान, जो है भारत की जान। चलिए आगे देखते हैं। 60 दिन से ज़्यादा चलने वाली इस लड़ाई को ऑपरेशन विजय नाम दिया गया था। 60 दिन चला था, समझ सकते हो, करीबन 2 महीना, ठीक है। इसके बाद क्या है भाई, लिट्टे, वो लिट्टी चोखा वाला नहीं है, ठीक है, लिट्टे है। लिट्टे किस समुदाय विशेष का संगठन था या किस देश से संबंधित था? तो ये तमिल समुदाय, ये तमिल समुदाय से, ये तमिल समुदाय का था, ये स-, ये न जो था ना, एक तमिल समुदाय का एक विशेष संगठन था और ये किस देश से संबंधित था भाई? श्रीलंका से, श्रीलंका से, श्रीलंका से संबंधित है लिट्टे, और ये तमिल समुदाय का एक संगठन था।
उसके बाद देखो अगला प्रश्न क्या है भाई कि तिब्बत के प्रमुख धार्मिक गुरु को किस नाम से जाना जाता है तथा उनका संबंध किस धर्म से है? तो इनको बोला जाता है दलाई लामा और इसका जो संबंध है बौद्ध धर्म से है। किससे है? बौद्ध धर्म से है। इसके बाद अगला जो प्रश्न है देखो, प्रश्न कई आंसर एक, भारत सरकार किस प्रकार लोकतांत्रिक बाबा का रास्ता अपनाते हुए कश्मीर समस्या के समाधान की दिशा में प्रयत्नशील रही है, व्याख्या कीजिए। या फिर कश्मीर समस्या पर निबंध लिखिए, या फिर भारत और पाकिस्तान के बीच कश्मीर समस्या की विवेचना कीजिए। मतलब कश्मीर से रिलेटेड कोई भी क्वेश्चन आए भाई आप इसी को चिपका दो, चिपका देना एकदम फेविक्विक से चिपका दो ताकि उठे नहीं। जम्मू तथा कश्मीर में अशांति बने रहने के किन्हीं तीन प्रमुख कारणों का विश्लेषण कीजिए। तो चलो भाई देखते हैं। 22 अक्टूबर उन्नीस सौ सैंतालीस को पाकिस्तान ने कश्मीर पर आक्रमण कर दिया, परंतु कश्मीर को हार का सामना करना पड़ा। देखो 22 अक्टूबर उन्नीस सौ सैंतालीस में क्या होता है भाई, पाकिस्तान जो है वो कश्मीर पर अटैक कर देते हैं, लेकिन भाई पाकिस्तान तो हर बार हार ही जाता है, तो इस बार भी हार ही गया। इस विवाद का मुख्य कारण था माउंटबेटन योजना, जिसके तहत ये जो माउंटबेटन योजना था जिसके तहत बोला गया है कि जितने भी देसी रियासत है, जितने भी, देखो यहाँ पर मैं आपको अपने तरीके से बताता हूँ, ध्यान से सुनो। मतलब ये जो माउंटबेटन योजना है इसका काम क्या था भाई, भारत और पाकिस्तान का विभाजन करना, भारत और पाकिस्तान का विभाजन करना। तो भारत और पाकिस्तान का जो विभाजन हुआ है माउंटबेटन योजना के तहत ही हुआ है। तो जैसे हम लोग जब पढ़ रहे थे ना, तो जैसे हमें पता है कि जिस समय हमारे देश में अंग्रेजों का शासन था, जिस समय हमारा देश गुलाम था, तो उस समय हमारा जो देश था वह तीन कैटेगरी में बंटा हुआ था। एक था ब्रिटिश भारत, जहाँ पर डायरेक्ट ब्रिटिश शासन करते थे। एक था हमारा देसी रियासत, ठीक है, जहाँ पर आ, जो अंग्रेज थे वो इनडायरेक्टली शासन करते थे, यानी अगर कहा जाए तो वहाँ पर राजा महाराजाओं का शासन था। और एक था हमारा केंद्र शासित प्रदेश। तो इसमें जो भी रियासत है, यानी कि जो देसी रियासत है ना, उन लोगों को एक ऑप्शन दिया गया। क्या ऑप्शन दिया गया कि उन लोगों को बोला गया कि आप या आप यहाँ पर क्या करो, या तो भारत के साथ मिल जाओ, या फिर पाकिस्तान के साथ मिल जाओ, या फिर खुद में स्वतंत्र रहो। बात को ध्यान से सुनो। देसी रियासतों के पास तीन रास्ता था। पहला रास्ता था कि वह भारत के साथ मिल जाए, दूसरा था कि वह पाकिस्तान के साथ मिल जाए, और तीसरा था कि वह खुद में ही स्वतंत्र रूप से रहे। तो कश्मीर का जो राजा था हरि सिंह, वे ना तो भारत के साथ मिलते हैं ना पाकिस्तान के साथ मिलते हैं। वे चाहते हैं कि भाई मैं स्वतंत्र ही रहूंगा। इस चीज का फायदा देखकर पाकिस्तान अटैक कर देता है कश्मीर पे, और हरि सिंह का भाई एकदम हलवा टाइट हो जाता है। वो सोचता ही नहीं, सोच ही नहीं पाता कि क्या करें क्या नहीं, तो जाता है भारत के पास मदद लेने के लिए। तो फिर भारत उसका मदद करते हैं और पाकिस्तान को करारा जवाब देते हैं। तो बस यही यहाँ पर बोला गया है। तो ये देखो माउंटबेटन योजना ने घोषणा किया था, क्या था यहाँ पर घोषणा की गई थी कि देश भर की रियासत चाहे तो भारत एवं पाकिस्तान के साथ मिले या फिर स्वतंत्र रहे, या तो भारत के साथ मिल जाए या फिर पाकिस्तान के साथ मिल जाए या फिर खुद में ही स्वतंत्र रहे।
इस योजना का लाभ उठाते हुए कश्मीर के महाराजा हरि सिंह ने अपनी रियासत का विलय भारत और पाकिस्तान किसी भी देश में न करने का फैसला किया। किंतु जब पाकिस्तान ने कश्मीर पर कब्जा करने के उद्देश्य से आक्रमण किया, तब उन्होंने भारत के साथ कश्मीर विलय के संधि पर हस्ताक्षर कर दिए। वही बात, स्टार्टिंग में किसी का पार्टी नहीं हुआ, फिर जब पाकिस्तान अटैक किया तो डर के मारे भारत के शरण में चल जाते हैं। 26 अक्टूबर उन्नीस सौ सैंतालीस को राजा हरि सिंह ने विलय पत्र पर हस्ताक्षर करके अपनी रियासत भारत संघ में मिला दी। देखो 26 अक्टूबर उन्नीस सौ सैंतालीस में जो राजा थे वे सिग्नेचर करके यहाँ पर जो उसका रियासत है, जो कश्मीर है, उसको भारत में मिला देते हैं। यह उनका वैध कार्य था, लेकिन पाकिस्तान का कहना था कि राजा ने भारत के दबाव में आकर ऐसा किया। देखो जो राजा थे ना, वो अपने मन से, कोई जोर जबरदस्ती, कोई दबाव नहीं था कि भारत के साथ तुमको मिलना है, क्योंकि भारत कभी ऐसा करता नहीं है भाई, अपना देश महान है। लेकिन पाकिस्तान ऐसा बोलता है कि राजा जो थे वो भारत के दबाव में आए, इसलिए यहाँ पर सिग्नेचर कर दिए। फिर पाकिस्तान ने मांग किया कि 1948 में सुरक्षा परिषद के प्रस्ताव के अनुसार इस समस्या का लोक निर्णय द्वारा हल किया जाना चाहिए। देखो सुरक्षा परिषद के बारे में हम लोग आगे पढ़ेंगे। हमारा जो यूएनओ होता है ना, यूएनओ में हमारा होता है सुरक्षा परिषद, जिसको बोलेंगे सिक्योरिटी काउंसिल। फिर पाकिस्तान वहां पे जाके मुद्दा उठा देता है कि देखो पाकिस्तान, पाकिस्तान क्या जाके वहां पर मुद्दा उठाता है कि देखो कश्मीर को भारत ने छीन लिया, भारत ने कश्मीर पर कब्जा कर लिया, इस प्रकार का वहां पर मुद्दा ये उठा देता है। इसके विरुद्ध भारत का यह आग्रह है कि रियासत का विलय भारत स्वतंत्र अधिनियम उन्नीस सौ सैंतालीस के प्रावधान के अनुसार हुआ, पाकिस्तान इस पर कोई आपत्ति नहीं उठा सकता। फिर मतलब यहाँ पर जब छानबीन होता है, देख रेख देखता है सुरक्षा परिषद, देखता है कि नहीं भारत ने तो कोई गलत नहीं करा है। पाकिस्तान को बोलता है कि नहीं उन लोगों ने सही किया है, जो स्वतंत्रता अधिनियम उन्नीस सौ सैंतालीस है उसके अनुसार इन्होंने कश्मीर को अपनी तरफ लिया है। तब पाकिस्तान उस समय तो मान जाता है, लेकिन भाई ये हमेशा कश्मीर लेने के फिराक में ही रहता है। फिर क्या है कि पाकिस्तान को कश्मीर का वह भाग छोड़ना चाहिए जो उसके अवैध कब्जे में है। फिर मतलब बोला गया वहां पे कि तुम भाई जो तुम कब्जा करके रखा है उस जगह को छोड़ो। उन्नीस सौ सत्तावन में कश्मीर का संविधान लागू हो गया, जिसमें उसे भारत का अभिन्न भाग घोषित किया गया। साथ ही कश्मीर को धारा 370 और अनुच्छेद 35 ए दिया गया, जिसके चलते भाई, जिसके चलते, जिसके चलते लड़ाई झगड़ा भारत और पाकिस्तान के बीच होते रहा। एक्चुअल में अगर बोलेंगे ना तो मतलब यहां पर कश्मीर को बहुत सारे विशेष अधिकार दिए गए, ठीक है। मतलब कश्मीर के लिए भी समझो कि एक अलग टाइप का संविधान था और वहां पर उनको धारा 370 और अनुच्छेद 35 ए दिया गया। अब देखो अनुच्छेद जो 370 है, आर्टिकल 370, ये क्या है? संविधान की धारा 370 की तरह जम्मू कश्मीर को भारत के अन्य राज्यों के मुकाबले ज्यादा पावर दी गई थी। जम्मू कश्मीर का अपना संविधान था। भारत संविधान की सारी व्यवस्थाएं इस राज्य में लागू नहीं होती थी। जो भी हमारा संविधान है, बहुत सारे ऐसी जो चीज़ें हैं जो कश्मीर में लागू नहीं होती है। संसद द्वारा पारित कानून राज्य में उसकी सहमति के बाद ही लागू हो सकते थे।
अगर कश्मीर का जो रहेगा वहाँ पर कश्मीर का जो भी सरकार है जब वो एग्री करेंगे तभी मतलब होगा। लेकिन फिर बाद में क्या होता है कि भारतीय सरकार ने ऐतिहासिक फैसला लेते हुए साल 2019 में, याद होगा भाई गर्मा गर्म कहानी है, चार पाँच साल पहले का बात है, 2019 को देश से विवादित अनुच्छेद 370 खत्म कर दिया गया। और जो अनुच्छेद 370 और 35 ए दोनों को यहाँ पर इसका राम नाम सत्य कर दिया गया, खत्म कर दिया गया 2019 में। ठीक है, ये चीज देख लो। अब देखो आगे, इसके बाद अगला प्रश्न, भारत पाकिस्तान संबंध पर संक्षिप्त लेख लिखिए, या फिर भारत पाकिस्तान संबंधों का संक्षिप्त में वर्णन कीजिए, या फिर भारत पाक संबंध पर एक निबंध लिखिए, या फिर पाकिस्तान के साथ भारत के वर्तमान संबंधों पर निबंध लिखिए। कैसो भी क्वेश्चन पूछा जाए भाई आंसर आपका सिर्फ और सिर्फ एक। चलिए देखते हैं यहाँ पर क्या है भाई कि 14 अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस को पाकिस्तान एवं 15 अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस को भारत को आजादी मिली। देखो एक दिन पहले एक दिन बाद, भारत को एक दिन पहले 14 अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस को और भारत को 15 अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस को आजादी मिली। उन्नीस सौ सैंतालीस के पहले पाकिस्तान नामक कोई राष्ट्र था ही नहीं। भारत पाक संबंध निम्न प्रकार से है। चलो भाई एक एक करके देखते हैं क्या है क्या नहीं है। हमारे पास जो सबसे पहला जो पॉइंट है क्या है कि भारत का व्यवहार पाकिस्तान के प्रति हमेशा से ही सकारात्मक ही रहा है, किंतु पाकिस्तान ने शुरू से ही भारत को अपना शत्रु माना है। देखिए भारत भाई किसी को भी मतलब खराब दृष्टि से या फिर शत्रु के दृष्टि से नहीं देखता है, बहुत ही मतलब सॉफ्ट हार्टेड बोल सकते हैं, बहुत ही अच्छा दिल है भारत का। तो कभी भी पाकिस्तान को शत्रु के दृष्टि से नहीं देखते हैं, कभी भी नकारात्मक दृष्टि से नहीं देखते हैं, हमेशा उनका जो दृष्टिकोण है सकारात्मक है। लेकिन जो पाकिस्तान है वो हमेशा भारत को शत्रु मानते हैं। वो मतलब हमेशा, जैसे पहले तो कश्मीर लिया भारत, उसके अनुसार मतलब हमेशा मतलब पाकिस्तान जो है भारत को शत्रु ही मानते हैं। अगला क्या है देखो, 22 अक्टूबर उन्नीस सौ सैंतालीस को पाकिस्तान ने कश्मीर पर आक्रमण कर दिया, परंतु पाकिस्तान को हार का सामना करना पड़ा। इस विवाद का मुख्य कारण था माउंटबेटन योजना, जिसके तहत घोषणा की गई थी कि देश भर की रियासत चाहे तो भारत एवं पाकिस्तान के साथ मिले या फिर स्वतंत्र रहे। बताया मैंने अभी। इस योजना का लाभ उठाते हुए कश्मीर के महाराजा हरि सिंह ने अपनी रियासत का विलय भारत और पाकिस्तान किसी भी देश में न करने का फैसला किया। किंतु जब पाकिस्तान ने कश्मीर पर कब्जा करने के उद्देश्य से आक्रमण किया तब उन्होंने भारत के साथ कश्मीर विलय पत्र पर हस्ताक्षर कर दिए। ये चीज मैंने बताया भाई, इसलिए मैं यहाँ पर स्पीड स्पीड हमने पढ़ दिया। और ये जो चीज हुआ ना भाई, ये भी मतलब पाकिस्तान को बहुत ही बुरा लगा, पाकिस्तान को ये भी बुरा लगा, जिससे दोनों के बीच का रिलेशन थोड़ा डगमगाया। उसके बाद आगे क्या है, वर्ष उन्नीस सौ इकहत्तर में बांग्लादेश के मसले पर भी भारत को पाकिस्तान के साथ युद्ध करना पड़ा। 16 दिसंबर उन्नीस सौ इकहत्तर को बांग्लादेश अस्तित्व में आया, जिसमें भारत ने मुख्य भूमिका निभाई। इस युद्ध के कारण भारत की अर्थव्यवस्था पर गहरा चोट पड़ा। भारत की अर्थव्यवस्था भी इसमें भाई थोड़ा सा चौपट हो गया था। आगे देखो पॉइंट नंबर फोर, उन्नीस सौ इकहत्तर के भारत पाक युद्ध एवं उन्नीस सौ बहत्तर में शिमला समझौते के बाद उन्नीस सौ छिहत्तर में दोनों देशों के बीच फिर से राजनीतिक एवं व्यापारिक संबंध कायम होने शुरू हुए।
एक बार उन्नीस सौ इकहत्तर से पहले भारत और पाकिस्तान का जो संबंध है थोड़ा डगमगा जाता है, लेकिन उन्नीस सौ इकहत्तर के भारत पाकिस्तान युद्ध के बाद उन्नीस सौ बहत्तर में जब शिमला समझौता होता है, उन्नीस सौ छिहत्तर में जब हमारा और समझौता होता है, ठीक है, उस समय भारत का और पाकिस्तान का संबंध कुछ हद तक अच्छा होता है। किंतु उन्नीस सौ उन्यासी में अफगानिस्तान पर सोवियत रूस के आक्रमण के बाद स्थिति पहले जैसी हो गई, क्योंकि भारत सोवियत रूस का पक्षधर था एवं पाकिस्तान अफगानिस्तान का। फिर जब देखो सोवियत संघ और अफगानिस्तान का जब लड़ाई होता है तो फिर से भारत और पाकिस्तान के बीच दरार आ जाता है, क्योंकि जो भारत था वो सोवियत रूस का पार्टी है और जो पाकिस्तान है वो अफगानिस्तान का पार्टी है। तो इससे फिर से और एक बार इसमें दरार आ जाता है। इसके बाद आगे देखो भाई अगला पॉइंट क्या है कि वर्ष उन्नीस सौ बहत्तर में भारत के तत्कालीन प्रधानमंत्री श्रीमती इंदिरा गांधी और पाकिस्तान के तत्कालीन प्रधानमंत्री जुल्फिकार अली भुट्टो के बीच समझौता हुआ, जिसके आधार पर दोनों के बीच तनाव कुछ कम हुए। ठीक है, दोनों के बीच तनाव फिर से कुछ कम हो जाते हैं। इसके बाद आगे देखो भाई अगला पॉइंट सिक्स नंबर वाला पॉइंट क्या है कि उन्नीस सौ अस्सी के दशक में भारत और कश्मीर में पनपे आतंकवाद को पाकिस्तान की ओर से हवा मिलती रही, जिससे संबंध और बिगड़ गए। पाकिस्तान अपने सीमा में आतंकवादियों को ट्रेनिंग कैंप चलाने तथा सीमा पार करने की अनुमति देता रहा, जिसका भारत ने लगातार विरोध किया। जो कस, जो कश्मीर में है ना भाई, कश्मीर में आतंकवादी जो थे उनको पनपने के लिए पाकिस्तान बार बार मदद करते थे। पाकिस्तान अपने देश में ट्रेनिंग देते थे, आ, एक देश से दूसरे देश जाने के लिए मतलब बहुत हेल्प करते थे, बहुत मदद करते थे, सीमा पार करने में बहुत मदद करते थे। ठीक है, वही चीज़ यहाँ पर बोला गया है। इसके बाद देखो अगला पॉइंट क्या है भाई, उन्नीस सौ छियानवे में भारत में गैर कांग्रेसी सरकार बनने के बाद भारत पाकिस्तान के बीच संबंध सुधारने के कई प्रयास हुए, जिसमें श्री इंद्र कुमार गुजराल ने विदेश मंत्री के रूप में संबंध सुधारने में महत्वपूर्ण भूमिका निभाई। उन्नीस सौ अंठानवे में दोनों देशों ने परमाणु परीक्षण किए, जिससे इनके आपसी तनाव में वृद्धि हुई। अब देखो फिर से परमाणु परीक्षण हुआ उन्नीस सौ अंठानवे में, फिर से इन लोगों के में और तनाव, मतलब एक होता ना भाई, कभी खुशी कभी गम, कभी प्यार कभी नफरत, तो यही चीज़ यहाँ पर पाकिस्तान और भारत के बीच हो रहा है। उसके बाद देखो आगे क्या है, उन्नीस सौ अंठानवे में श्री अटल बिहारी वाजपेयी ने कई ऐसे कदम उठाए जिससे दोनों देशों के लोग एक दूसरे के निकट आ सके, आपसी विश्वास बढ़ सके। इसमें लगातार अमृतसर और लाहौर के बीच बस यात्रा प्रारंभ प्रारंभ करना भी एक है। ठीक है, मतलब यहाँ पर बहुत सारे ऐसे ऐसे कदम उठाए गए जिससे भारत और पाकिस्तान के बीच का जो रिलेशन है अच्छा बना रहे। इससे क्या हुआ भाई, देखो वहाँ पर एक बस सेवा भी शुरू किया गया जो अमृतसर से अमृतसर और लाहौर के बीच चलती थी। ठीक है, तो इस चीज़ को आप यहाँ पर बोल सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है। इसके बाद आगे देखो, इसके बाद आगे देखो, आगे हमारे पास क्या है, अगला पॉइंट देखो क्या है। अगला पॉइंट है कि इसी वर्ष अप्रैल में पाकिस्तान ने कारगिल में घुसपैठ कर अपनी मंशा जता दी।
कारगिल में पाकिस्तान को तो उसके आक्रमण का जवाब मिल गया, किंतु दोनों देशों के संबंध और अधिक खराब हो गए। जब कारगिल युद्ध होता है भाई तो और इन लोगों का जो रिलेशन है बहुत ही बिगड़ जाता है। इसके बाद दोनों देशों के संबंधों में सुधार के लिए 2001 में तत्कालीन भारतीय प्रधानमंत्री अटल बिहारी वाजपेयी और पाकिस्तानी राष्ट्रपति परवेज मुशर्रफ के बीच आगरा सम्मेलन हुआ, किंतु पाकिस्तान के कश्मीर मुद्दे पर अड़ जाने के कारण इसमें भी सफलता नहीं मिली। लेकिन ये जो हुआ था ना, यहाँ पर देखो, ये जो समझौता हुआ था आगरा सम्मेलन जो था, ये सफल नहीं हुआ क्योंकि पाकिस्तान कश्मीर के मुद्दे को लेकर अड़ जाता है, इसलिए ये सफल नहीं होता है। उसके बाद क्या है कि भारत पाक संबंध में और कटुता तब आई जब पाकिस्तान ने एक साजिश के तहत 13 दिसंबर 2001 को भारतीय संसद पर आतंकी हमला कर दिया। देखो, भारतीय पार्लियामेंट जो है 13 दिसंबर 2001 में क्या करता है, पाकिस्तान इस पे हमला कर देता है। इस हमले के बाद 2003 तक दोनों देशों के बीच संबंध अत्यंत तनावपूर्ण रहे। जब हमला होता है तो 2003 तक भाई दोनों देशों के बीच का जो रिलेशन है बहुत ही तनावपूर्ण रहता है, स्ट्रेस वाला। अगला पॉइंट है कि 20 जनवरी क्या है, 20 जनवरी 2006 को लाहौर एवं अमृतसर के बीच बस बस सेवा प्रारंभ होने से दोनों देशों के संबंधों में सुधार होने की उम्मीद की गई, किंतु 26 नवंबर 2008 में पाकिस्तान के आतंकवादियों द्वारा मुंबई में हुए आतंकी हमले के बाद ये स्पष्ट हो गया कि पाकिस्तान अपनी गतिविधियों से बाज नहीं आएगा, इनके कुत्ता का पूंछ कभी सीधा होगा ही नहीं, चाहे कुछ भी कर लो। तो बस वही चीज़ यहाँ पर हो रहा है। उसके बाद देखो अगला पॉइंट क्या है भाई, अगला पॉइंट है कि भारत ने पड़ोसी देशों को फ्री वैक्सीन नीति के तहत पाकिस्तान को भी निःशुल्क वैक्सीन दी। प्राण रक्षक दवाइयों के अतिरिक्त अन्य किसी तरह के उत्पादकों पर आयात पर पाकिस्तान सरकार द्वारा पूरी तरह से रोक लगाई गई है। ठीक है, जो वैक्सीन है, वैक्सीन है जैसे कोरोना वाला वैक्सीन वगैरह भी दिया है गया है भारत के द्वारा। जम्मू कश्मीर से धारा 370 और 35 ए की बर्खास्ती और दो बड़े आतंकवादी हमलों के बाद दोनों देशों के रिश्ते सामान्य नहीं हो पाए हैं। आने वाले कुछ वर्षों में रिश्तों में सुधार देखे जा सकते हैं। तो बस ये चीज़ आप देख सकते हो यहाँ पर भारत और पाकिस्तान के बीच का रिलेशन। अब अगला जो प्रश्न है भाई, भारत और श्रीलंका के बीच का रिलेशन बताना है। या भारत श्रीलंका संबंधों पर एक निबंध लिखिए। भारतीय शांति सेना I P के एफ को श्रीलंका क्यों भेजा गया और क्या परिणाम निकला, कैसो भी क्वेश्चन पूछा जाए आंसर आपको यही लिखना है, भारत और श्रीलंका से रिलेटेड कुछ भी आए तो। तो चलो देखते हैं क्या है इसका आंसर। इसका आंसर है कि भारत तथा श्रीलंका के आपसी संबंध लगभग 2000 वर्षों से भी अधिक पुराने हैं। भारत और श्रीलंका दोनों ही इंग्लैंड के अधीन थे। देखो, इंग्लैंड भारत को भी गुलाम बनाए थे और श्रीलंका को भी। भारत को उन्नीस सौ सैंतालीस में तथा श्रीलंका को 1948 में स्वतंत्रता प्राप्त हुई। दोनों देशों में लोकतंत्र की स्थापना की गई और दोनों ने ही गुट निरपेक्षता की नीति का अनुसरण किया। परंतु उन्नीस सौ बासठ में जब चीन ने भारत पर आक्रमण किया तो श्रीलंका ने भारत की सहायता नहीं की, जिससे भारतीयों की भावनाओं को ठेस लगी। देखो यहाँ पर उन्नीस सौ बासठ में जब चीन भारत पर अटैक कर देते हैं, आक्रमण कर देते हैं, हमला कर देते हैं, तो श्रीलंका कुछ भी मदद नहीं करते हैं भारत का, जिससे भारतीयों की भावनाओं को ठेस पहुंचा। प्रारंभ से ही श्रीलंका ने भारतीय विदेश नीति के आधार पर गुट निरपेक्षता को अपनाया, इसलिए 1950 में भारत के सहयोग से कोलंबो सम्मेलन हुआ था। ठीक है, उसके बाद भौगोलिक दृष्टि से सुरक्षा के लिए दोनों राष्ट्र एक दूसरे पर निर्भर रहते थे। जब ये हिंद महासागर में बड़ी शक्तियों की होड़ बढ़ी है तब से इनके आपसी संबंधों का महत्व और अधिक बढ़ गया है। इसलिए दोनों राष्ट्र हिंद महासागर को शांति का क्षेत्र घोषित करने की मांग करते हैं। भारत श्रीलंका संबंधों में भी कई बार तनाव भी उत्पन्न हुआ है। तो चलिए एक एक करके देखते हैं। देखिए पहला पॉइंट क्या है कि भारत और श्रीलंका के बीच तनाव का एक कारण श्रीलंका में बसे लाखों भारतीयों की समस्या रही है। मतलब श्रीलंका में बहुत सारे भारतीय बसे हुए हैं। श्रीलंका की स्वतंत्रता के समय भारतीय मूल के लगभग 10 लाख लोग वहां पर रह रहे थे। सन उन्नीस सौ उनचास में श्रीलंका ने नागरिकता अधिनियम पारित कर दिया। भारतीय मूल के लगभग सभी सभी निवासियों ने इस अधिनियम के अंतर्गत नागरिकता के लिए प्रार्थना की, परंतु सन उन्नीस सौ चौंसठ तक लगभग एक लाख चौंतीस हजार नागरिकों को ही नागरिकता प्राप्त हो सकी। देखो भाई, आप जिस देश में रहते हो अगर आपको वहाँ का नागरिकता नहीं मिला है ना तो वहाँ पे आपका कोई काम नहीं है। तो देखो 10 लाख लोग थे बट वहाँ पर मात्र एक लाख चौंतीस हजार को ही यहाँ पर नागरिकता प्राप्त हुआ। तो ये कारण हुआ। आगे चलो, आगे देखो अगला क्या है। कच्चा टीबू विवाद को हल करने के लिए सन 1974 में दोनों देशों के बीच एक समझौता हुआ, जिसके अनुसार यह द्वीप श्रीलंका को दे दिया गया। ये भी एक है, ठीक है, इस द्वीप को श्रीलंका को दे दिया जाता है। जनवरी 1978 में श्रीलंका को भारत ने 10 करोड़ का ऋण आसान शर्तों पर दिया। फरवरी उन्नीस सौ उन्यासी में भारत के प्रधानमंत्री मोरारजी देसाई ने श्रीलंका की यात्रा की और दोनों देशों के बीच संबंध बहुत ही अच्छा हो गया, ठीक है। तो श्रीलंका के साथ उतना कुछ दुश्मनी नहीं है जितना पाकिस्तान के साथ, चीन के साथ भारत का है, ठीक है। भारत और श्रीलंका के संबंधों में तनाव का महत्वपूर्ण कारण तमिल समस्या है। सन उन्नीस सौ चौरासी में तमिल समस्या इतनी गंभीर हो गई थी कि दोनों देशों के संबंध में काफी तनाव रहा। पूर्व प्रधानमंत्री श्रीमती इंदिरा गांधी ने बार बार घोषणा की कि भारत सरकार श्रीलंका के आंतरिक मामलों में हस्तक्षेप नहीं करेगी और यदि श्रीलंका की सरकार चाहेगी तो भारत सरकार तमिल समस्या हल करने के लिए श्रीलंका की सरकार को पूरी सहयोग देगी, ठीक है। तो ये बात यहाँ पर बोला गया। उसके बाद क्या है, श्रीलंका में उग्र होती तमिल समस्या का सीधा प्रभाव भारत श्रीलंका संबंधों पर पड़ा है। श्रीलंका में तमिल अल्पसंख्यक अलग तमिल राज्य की मांग कर रहे थे। इसके लिए तमिल यूनाइटेड लिबरेशन फ्रंट यानी कि जिसको बोलेंगे टी यू एल एफ टल्फ तथा तमिल लिबरेशन आर्मी जैसे संगठन कार्य कर रहे हैं, जो सशस्त्र क्रांति द्वारा तमिल राज्य प्राप्त करने की चेष्टा कर रहे हैं। उनका मानना है कि श्रीलंका को सिंहली बहुसंख्यक समाज के शोषण से मुक्ति का यही एक रास्ता है। तो वहाँ पर भी आ, यहाँ पर इस सिंहली और तमिल जाति के बीच बहुत लड़ाई झगड़ा होता था, बहुत मतभेद होता था, ठीक है। तो यहाँ पर क्या बोला गया कि यहाँ पर देखो जो तमिल लोग थे ना, उन लोग एक अलग राज्य का मांग कर रहे थे, एक अलग देश का मांग कर रहे थे। उन लोगों को बोल, उन लोगों का कहना था कि भाई अगर हमें सिंहली समाज के शोषण से बचना है तो हमें एक अलग बना के दो। भारत बोला था कि कोई हस्तक्षेप नहीं करेंगे, लेकिन क्या होता है देखो आगे, श्रीलंका की सरकार एक ओर तो भारत द्वारा समस्या का समाधान करना चाहती है, तो दूसरी ओर भारत पर बेबुनियाद आरोप लगाना लगाती रहती है कि भारत इन संगठनों को सैनिक प्रशिक्षण दे रहा है। देखो एक तरफ से श्रीलंका हेल्प भी मांग रहा है भारत से और भारत पर आरोप भी लगा रहा है कि जो भारत है वही इनके सैनिकों को प्रशिक्षण दे रहा है, ट्रेनिंग दे रहा है। बाद में भारत के प्रधानमंत्री और श्रीलंका के राष्ट्रपति के बीच समझौता हुआ और इसके अनुसार भारत ने जाफना में अपने सैनिक इंडियन पीस कीपिंग फोर्स यानी कि इंडियन पीस कीपिंग फोर्स यानी कि IPKF के नाम से वहां शांति स्थापित करने के लिए भेजे। इस सेना ने तमिल उग्रवादियों यानी जिसको बोलेंगे LeT, liberation tigers of Tamil Eelam को हथियार डालने की चुनौती दी। कड़ा संघर्ष हुआ जिसमें तमिल उग्रवादी काफी संख्या में मारे गए और भारतीय सेना के भी बहुत से जवान मारे गए, जिससे भाई लड़ाई भी हुआ। इसमें तमिल समुदाय के लोग भी बहुत सारे मारे गए, भारत के जवान भी बहुत सारे मारे गए। भारत ने श्रीलंका की सिरदर्दी सिरदर्दी अपने सिर ले ली और भारतीय सेना पर भी धन भारत का खर्चा हुआ। श्रीलंका की नई सरकार ने भारतीय सेना को वापस चले जाने को कहा और 31 दिसंबर उन्नीस सौ नवासी तक सारी सेना को वापस बुलाने पर जोर दिया था। अतः भारतीय सेना वापस भारत आ गई। तो देखो यहाँ पर ये बात यहाँ पर था, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है आपको। उसके बाद देखो अगला क्या है, अगस्त उन्नीस सौ चौरानवे में श्रीमती चंद्रिका कुमारतुंग श्रीलंका के राष्ट्रपति बनी और 25 मार्च उन्नीस सौ पंचानवे को भारत आई। इस यात्रा में दोनों देशों के संबंध में मधुरता और मजबूती आई। भारत श्रीलंका के मुख्य रूप से दालें, मसाले तथा खनिज पदार्थ मंगवाता है और दवाइयां, कपड़ा, लोहा, इस्पात, भारी गाड़ियां तथा बिजली का सामान निर्यात करता है। तो भाई इंपोर्ट एक्सपोर्ट होते रहता है भारत और श्रीलंका के बीच, देख सकते हो इन, इन सामानों का। दिसंबर उन्नीस सौ अंठानवे में श्रीलंका के राष्ट्रपति ने भारत का दौरा किया और भारत द्वारा किए गए परमाणु परीक्षणों का समर्थन किया। उन्नीस सौ निन्यानवे के कारगिल युद्ध में श्रीलंका ने पाकिस्तान को दोषी ठहराया और भारत का समर्थन किया। अब भाई देखो, जब सपोर्ट में आएगा तो भाई उसके सपोर्ट में तो भारत कभी मतलब ऐसा नहीं कि उसके सपोर्ट में नहीं रहेगा, हमेशा रहेगा। आगे क्या है देखो कि भारत श्रीलंका के आपसी संबंध वैसे हर दृष्टि से मधुर है, परंतु कई बार तमिल मूल के नागरिकों की समस्या का समाधान के संबंध में दोनों में मनमुटाव पैदा हो जाता है। वहाँ पर जो सिंहली और तमिल में ये जो लड़ाई झगड़ा चल रहा है उसके चक्कर में भारत और श्रीलंका का जो रिलेशन है उसमें थोड़ा दरार आता है, लेकिन ऐसे बहुत अच्छा रिलेशन है। भारत और श्रीलंका दोनों देशों ने इस बात का समर्थन किया है कि आतंकवाद विश्व शांति और सुरक्षा का सबसे बड़ा खतरा है और दोनों इसके समाधान के लिए आपसी सहयोग से सहमत है। जाहिर सी बात है भाई, विश्व में अगर शांति बनाए रखना है, विश्व का जो अशांति है कौन भंग करता है? आतंकवाद भंग करता है। तो आतंकवाद को जड़ से मिटाना ये दोनों देशों का सोच है। आगे देखो, इसके बाद हम लोग बात करेंगे भारत और बांग्लादेश के बीच के रिलेशन का। तो चलो देखते हैं। भारत ने 6 दिसंबर 1971 को बांग्लादेश को एक स्वतंत्र देश के रूप में मान्यता दे दी। उन्नीस सौ इकहत्तर में पाकिस्तान से पूर्वी पाकिस्तान अलग होकर एक देश बन गया था जो अब बांग्लादेश के नाम से जाना जाता था। बांग्लादेश की आज़ादी में भारत का अहम योगदान था। भारत बांग्लादेश संबंध कभी तनावपूर्ण रहा तो कभी प्यार भरा रहा। जाहिर सी बात है भाई, कभी खुशी कभी गम, कभी प्यार कभी नफरत, कभी लव कभी ब्रेकअप, तो वही चीज़ होने वाला है। चलो देखो यहाँ पर क्या क्या पॉइंट है, एक एक करके देखते हैं। देखो पहला पॉइंट क्या है कि शेख मुजीबुर रहमान पहले राष्ट्रपति बने जिन्होंने भारत के साथ बहुत अच्छे संबंध रखे। अगस्त 1975 में उनकी हत्या के बाद भारत और बांग्लादेश का संबंध बिगड़ गया। यही कारण है कि जब शेख की बेटी शेख हसीना ने सरकार बनाई तो संबंध सुधरे, जब बेगम खालिदा की सरकार बनी तो फिर स्थिति बिगड़ गई। कभी खुशी कभी गम, कभी प्यार कभी नफरत, कभी लव कभी ब्रेकअप ही यहाँ पे हो रहा है। देखो दिसंबर उन्नीस सौ छियानवे में गंगा नदी के पानी का विवाद सुलझ गया।
जो फरक्का समझौता मैंने पढ़ाया ना ऊपर में, जब फरक्का बांध के विषय पर समझौता हो गया, लेकिन बेगम खलीदा बेगम खालिदा के शासनकाल में आतंकवादी शक्तियों को प्रोत्साहन मिला, जिन्होंने भारत में घुसपैठ की तो संबंधों में तनाव आना स्वाभाविक था। देखो जब वहाँ पर जो बेगम खालिदा जब वहाँ पर थे ना, तो उनके शासनकाल में क्या होता है, वहाँ पर आतंकवादी को मतलब भाई बहुत ही ज़्यादा सपोर्ट मिल जाता है, जो भारत में घुसपैठ कर देते हैं। बांग्लादेश की लड़ाई के दिनों में हजारों बांग्लादेशियों ने भारत में शरण ली, जिनमें चकमा लोगों की विशाल संख्या, यानी कि जिसको बौद्ध बोलेंगे, बौद्ध लोगों की विशाल संख्या है। भारत के अनुसार इनकी कुल संख्या लगभग पचास हज़ार है, जबकि बांग्लादेश की सरकार उसे लगभग तीस हज़ार मानती है। भारत चाहता है कि ये लोग अपने देश को लौट जाएं, लेकिन बांग्लादेश की सरकार इसका स्थायी हल निकालने की इच्छुक नहीं है। देखो मतलब यहाँ पर भारत के भारत भारत ये चाहता है कि भाई ये अपने देश लौट जाए, जहाँ थे वहीं चले जाए, लेकिन बांग्लादेश ऐसा कुछ भी नहीं चाहता है। उसके बाद देखो अगला है तीन बीघा भूमि विवाद। एक सौ अठहत्तर मीटर लंबा तथा पच्चीस मीटर चौड़ा यह भाग भारत के प्रादेशिक क्षेत्र में आता है, जिसे बांग्लादेश लेना चाहता है। ये जो भूमि वाला विवाद है ना, ये भारत के इलाके में ही आता है, लेकिन बांग्लादेश उसको लेना चाहता है। शांति बनाए रखने की खातिर भारत ने पच्चीस जून उन्नीस सौ बानवे के समझौते के तहत यह गलियारा बांग्लादेश को लीज पर दे दिया कि तुम लीज पे ले लो, ठीक है, तो लीज पर यहाँ पर दे देते हैं। इसके बाद देखो आगे क्या है, अगला है हमारा नवमूर द्वीप विवाद। ये क्या है, नवमूर द्वीप विवाद, ये क्या है, ये छोटा सा टापू भारत का है और उसी के अधिकार में है, किंतु बांग्लादेश इसे अपने प्रादेशिक क्षेत्र में होने का दावा करता है। तो ये जो नवमूर नवमूर द्वीप जो है ये भारत के ही साइड में है, लेकिन बांग्लादेश इसको भी लेने का दावा करता है। फिर है भाई देखो क्या है, मुहुरी नदी सीमा विवाद। तो शेख मुजीब के समय में यह तय हो गया था कि इस नदी के बीच में दोनों देशों की सीमा मानी जाएगी, लेकिन बाद में बांग्लादेश के सैनिकों ने इसका निरादर किया। वे नदी के पार त्रिपुरा का कुछ भाग अपने देश की सीमा के भीतर होने का दावा करते हैं। कभी-कभी बांग्लादेश के सैनिक घुसपैठ करके वहाँ के लोगों की हत्याएं करते हैं। ये बड़ी खराब है भाई पाकिस्तान और अफगानिस्तान और बांग्लादेश, ये सब देशों का हत्या करना इन लोगों का आम बात। बांग्लादेश दक्षिण एशिया में भारत का सबसे बड़ा व्यापार भागीदारी है। दो हज़ार एक के दौरान बांग्लादेश को भारत का निर्यात चौदह पॉइंट जीरो नौ बिलियन अमेरिकी डॉलर था। ठीक है, तो देख लो इंपोर्ट एक्सपोर्ट के लिए जो है ये है। इसके बाद आगे क्या है कि बिजली क्षेत्र में सहयोग भारत बांग्लादेश संबंधों की पहचान बन गया है। बांग्लादेश वर्तमान में भारत से ग्यारह सौ साठ मेगावाट बिजली का आयात कर रहा है। देखो भारत वर्तमान में भारत बांग्लादेश जो है वो भारत से कितना बिजली का आयात कर रहा है, तो ग्यारह सौ साठ मेगावाट बिजली का। इसके बाद देखो भाई अगला क्या है, यहाँ पर अगला पॉइंट है कि भारत गंगा नदी पर बांध बनाकर कलकत्ता के बंदरगाह को बचाना चाहता है। ये तो बताया मैंने, जो फरक्का समझौता है वही वाला आप लिख दोगे, वही चीज़ है, देख लो। ये पूरा पूरी फरक्का समझौता है जो अभी ऊपर में मैंने आपको बताया ना, वही है, देख लो। तो इस प्रकार से फरक्का समझौता ही है, ये फरक्का समझौता है। इसके बाद देखो आगे क्या है, पॉइंट नंबर आठ कि सन दो हज़ार ग्यारह में मनमोहन सिंह बांग्लादेश गए थे, जहां तीस्ता समझौते पर हस्ताक्षर होने थे, किंतु ममता बनर्जी के विरोध के बाद यह समझौता नहीं हो सका। इससे बांग्लादेश को काफ़ी नाराजगी हुई। ठीक है, वो जो ममता दीदी है भाई उसके चक्कर में नहीं हुआ।
इसके बाद देखो आगे क्या है कि 7 अप्रैल 2017 को बांग्लादेश के प्रधानमंत्री शेख हसीना अपनी चार दिवसीय भारतीय यात्रा पर आई। इससे पूर्व सन 2015 में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की बांग्लादेश यात्रा के दौरान दोनों देशों के मध्य 22 समझौते हुए। पिछले दिनों भारत और बांग्लादेश के मध्य हुए परमाणु समझौते को दक्षिणी एशिया की राजनीति में एक बड़े परिवर्तन के रूप में देखा जा रहा है। देखिए हमारे पास जो अगला टॉपिक है जिसका नाम है पंचशील समझौता। ये पंचशील समझौता क्या है? तो ये जो समझौता है ना, ये भारत और चीन के बीच में हुआ था और इसका नाम है पंचशील। क्या है? पंचशील। पंच पंच यानी इसमें पांच फॉर्मूला के ऊपर दोनों देशों के बीच ये हस्ताक्षर हुआ है। देखो क्या है कि पंचशील समझौता भारत और चीन के बीच एक पांच सूत्री समझौता था जिस पर 29 अप्रैल उन्नीस सौ चौवन को हस्ताक्षर किए गए थे। इस समझौते का उद्देश्य दोनों देशों के बीच सीमा विवाद को सुलझाना था। यानी भारत और चीन के बीच जो मतलब यहाँ पर सीमा विवाद होता था, इस चीज को सुलझाने के लिए इस समझौते को किया गया था। इसके सिद्धांत क्या है? जो पांच मैंने सूत्र बताया, जो पांच सिद्धांत है, देखो क्या है। पहला कि एक दूसरे के क्षेत्रों की अखंडता और संप्रभुता का पारस्परिक सम्मान करेगा, एक दूसरे पर आक्रमण नहीं करना, दूसरे देशों के आंतरिक मामलों में हस्तक्षेप न करना, परस्पर सहयोग एवं लाभ को बढ़ावा देना, शांतिपूर्ण सह अस्तित्व की नीति का पालन करना। तो ये था पांच फॉर्मूला, पांच थ्योरी, पांच सूत्र। ठीक है, अंतर्राष्ट्रीय संगठन चैप्टर का very very important subjective questions कराने वाला हूं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं और एक एक करके हर एक क्वेश्चन को देख लेते हैं। देखिए सबसे पहले यहाँ पर मैं आप लोगों को कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स बताऊंगा, फिर आगे हम लोग क्वेश्चंस को देखेंगे। देखिए सबसे पहले हमारे पास है संयुक्त राष्ट्र संघ। संयुक्त राष्ट्र संघ को हम लोग यूएनओ बोलते हैं या फिर आप इसे सिंपल से यूएन भी बोल सकते हैं। और यूएनओ का जो पूरा नाम होता है यूनाइटेड नेशंस ऑर्गेनाइजेशन, और यूएन का पूरा नाम हो जाएगा यूनाइटेड नेशंस। तो ये संयुक्त राष्ट्र संघ जो है ना, इसका जो स्थापना है कब होता है? तो 24 अक्टूबर 1945 को इसका स्थापना होता है, 24 अक्टूबर 1945 को। और इसके 6 दिन बाद, ठीक है, 6 दिन के बाद यानी कि 30 अक्टूबर, ठीक है, 30 अक्टूबर 1945, ध्यान से बात को सुनिए, 24 अक्टूबर 1945 को इसका स्थापना होता है और इसके 6 दिन बाद यानी कि 30 अक्टूबर 1945 को भारत इसका सदस्य बन जाता है। आगे अगर हम लोग बात करें यहाँ पर इसके मुख्यालय का, तो देख लो इसका मुख्यालय, इसका जो मुख्यालय है तो संयुक्त राष्ट्र संगठन का मुख्यालय अमेरिका के न्यूयॉर्क शहर में स्थित है। अमेरिका का जो न्यूयॉर्क शहर है, जो न्यूयॉर्क टाउन है, वहीं पर इसका मुख्यालय है, हेडक्वार्टर है। 30 अक्टूबर 1945 को भारत संयुक्त राष्ट्र संघ में शामिल हुआ। 24 अक्टूबर 1945 को इसका स्थापना होता है और 30 अक्टूबर 1945 को भारत इसका सदस्य बन जाता है। अगर हम लोग बात करें संयुक्त राष्ट्र संघ का उद्देश्य क्या है या फिर कार्य क्या है, तो देखो सबसे पहला पॉइंट है कि सभी देशों के बीच अंतर्राष्ट्रीय शांति और सुरक्षा बनाए रखना। ठीक है, अंतर्राष्ट्रीय ऐसे लिखना आप लोग, ठीक है, थोड़ा मिसप्रिंट ऐसे होता है। तो सभी देशों के बीच अंतर्राष्ट्रीय शांति और जो सुरक्षा है इस चीज को बनाए रखना, आर्थिक, सामाजिक और सांस्कृतिक विकास के क्षेत्र में अंतर्राष्ट्रीय सहयोग को बढ़ावा देना, आर्थिक के क्षेत्र में, आर्थिक विकास के क्षेत्र में, सामाजिक विकास के क्षेत्र में, सांस्कृतिक विकास के क्षेत्र में जो अंतर्राष्ट्रीय सहयोग है, इस चीज़ को बढ़ावा देना। आगे चलो, अगला पॉइंट देखो। अगला जो पॉइंट है, तीसरा पॉइंट, सभी देशों के सभी लोगों के मौलिक अधिकारों को मान्यता देना। जो भी देश है उस देश के लोगों के लिए जो मौलिक अधिकार है उसको मान्यता देना। विश्व के विभिन्न राष्ट्रों के बीच होने वाले अंतर्राष्ट्रीय झगड़ों को रोकना। विश्व के मतलब किसी भी मतलब दो देशों के बीच या फिर दो से अधिक देशों के बीच मान के चलिए कि किसी भी प्रकार से कोई लड़ाई झगड़ा हो रहा है, कोई अंतर्राष्ट्रीय झगड़ा हो रहा है, तो इस चीज़ को रोकने का जो काम है किसका है, संयुक्त राष्ट्र संघ का ही है। विश्व में सामाजिक आर्थिक विकास की संभावनाओं को बढ़ाने के लिए विभिन्न देशों को एक साथ लाना, किस प्रकार से सामाजिक और आर्थिक विकास हो, इस चीज़ के लिए सभी देशों को एक साथ लाना, ये हो जाएगा इसका मेन काम। ठीक है, अगर हम लोग बात करें संयुक्त राष्ट्र संघ के क्या-क्या अंग है, क्या-क्या पार्ट्स है, तो एक है देखो भाई यहाँ पर महासभा बोलो या फिर आम सभा बोलो। दूसरा है सुरक्षा परिषद, जिसको सिक्योरिटी काउंसिल बोलेंगे। और देखो ये जो सुरक्षा परिषद है ना, इसमें टोटल पंद्रह देश इसके सदस्य होते हैं। पंद्रह देश में से पांच देश जो होते हैं ना, इसके स्थायी सदस्य होते हैं, और जो दस देश होते हैं इसके अस्थायी सदस्य होते हैं। बात को ध्यान से सुनो, टोटल पंद्रह देश, टोटल पंद्रह देश इसके सदस्य होते हैं, पांच स्थायी होते हैं, दस अस्थायी होते हैं। अस्थायी का मतलब है कि ये बदलते रहता है, और स्थायी है मतलब ये बदलेगा नहीं, ये एकदम फिक्स है। और ये जो स्थायी देश है ना, इसके पास भाई वीटो पावर है। क्या है? वीटो पावर, वीटो पावर। और ये पांच देश कौन कौन सा है, तो इसके लिए एक ट्रिक है, चलिए मैं आपको ट्रिक बता देता हूँ, देख लीजिए ट्रिक। ट्रिक है हमारा रूस का फेस, एफ ए सी ई। तो रूस से तो रूस हो गया, ठीक है, एफ से हो गया फ्रांस, ए से हो गया हमारा अमेरिका, सी से हो गया हमारा चाइना, और ई से हो गया हमारा इंग्लैंड। ठीक है, तो आप देखो कितने इजी तरीके से पांचों देश का नाम याद रख सकते हैं कि रूस का फेस आप याद रख लीजिए, बस आपका बेड़ा पार, का का कोई काम नहीं। ठीक है, फिर देखो इसका अगला जो है यहाँ पर पार्ट जो है आर्थिक और सामाजिक परिषद है, फिर है अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय, फिर है सचिवालय और महासचिव। तो चलिए ये सब चीज़ के बारे में हम लोग आगे अभी डिस्कस करेंगे, टेंशन मत लीजिए आप लोग। देखिए हमारे पास जो सबसे पहला जो है, जिसका भी हम लोगों ने जिक्र करा, सिक्योरिटी काउंसिल यानी कि सुरक्षा परिषद। तो सुरक्षा परिषद संयुक्त राष्ट्र संघ की कार्यपालिका के समान है, कार्यपालिका, ठीक है। ये जो सुरक्षा परिषद है इसको संयुक्त राष्ट्र संघ का क्या बोला जाता है, कार्यपालिका बोला जाता है। इसमें पंद्रह सदस्य है, जिनमें पांच स्थायी सदस्य है और दस अस्थायी सदस्य है। स्थायी सदस्य के रूप में अमेरिका, इंग्लैंड, फ्रांस, चीन और रूस आते हैं।
पहले सोवियत संघ इसका स्थायी सदस्य था, परंतु जनवरी उन्नीस सौ बानवे में सोवियत संघ की समाप्ति के बाद यह स्थान रूस को दे दिया गया। पहले सोवियत संघ था, लेकिन अभी तो सोवियत संघ रहा नहीं, इसका विघटन हो गया, तब जो उसका स्थान है उस, उस स्थान को रूस को दे दिया गया। अस्थायी सदस्य को महासभा द्वारा दो वर्षों के लिए चुना जाता है। जो अस्थायी सदस्य है, जो दस ठो अस्थायी सदस्य है, इसको दो वर्षों के लिए, दो सालों के लिए चुना जाता है। भारत छह बार सुरक्षा परिषद का स्थायी सदस्य चुना जा चुका है, ठीक है। तो भारत अगर बोला जाए तो भारत इसका परमानेंट सदस्य नहीं है, टेम्पररी है, अस्थायी है, बदलते रहता है। लेकिन अगर देखा जाए ना तो देखो 24 अक्टूबर को बना, 24 अक्टूबर को हमारा बनता है, ठीक है, जो हमारा यहाँ पर संयुक्त राष्ट्र संघ जो है 24 अक्टूबर को ही इसका स्थापना होता है, 30 अक्टूबर को ही भारत इसका सदस्य बन जाता है। लेकिन अभी तक भारत को नहीं मिला है भाई, भारत को अभी तक नहीं मिला है यहाँ पर स्थायी सदस्यता। और जो स्थायी सदस्य होता है ना उसके पास वीटो पावर होता है। अब आप पूछोगे सर ये वीटो पावर क्या है, देखिए मैं आपको ध्यान से बता देता हूँ, आप समझ लीजिए अच्छे तरीके से, बात को सुनना। जैसे कि मान के चलिए कोई भी बिल है, ठीक है, कोई भी चीज़ हमें मान के चलिए पेश करना है, कोई भी नियम हो, कानून हो, कोई भी बिल हो, कोई भी विधेयक हो, कुछ भी हमें पास करना है, ठीक है। सब देश बोल रहा है कि हाँ भाई ये सही है, पास हो जाना चाहिए, सब बोल रहा है हाँ ये सही है, पास होना चाहिए, हाँ ये सही है, पास होना चाहिए। लेकिन अभी मैंने जो आपको पांच ठो जो स्थायी देश बताया है ना, पांच जो स्थायी देश बताया है, इसका ट्रिक भी मैंने आपको बताया, रूस का फेस, ठीक है। ये जो पांच देश है भाई, ये जो पांच देश है, रूस, ठीक है, रूस, फ्रांस, ठीक है, अमेरिका, चाइना, इंग्लैंड, ये पांच देश जो है, ये पांच देश से, पांच देश में से कोई भी अगर एक देश बोल देता है कि नहीं ये नियम या फिर ये कानून सही नहीं है, तो भाई पास नहीं होगा। मतलब बात को ध्यान से सुनो, जैसे भारत को मान के चलिए अगर स्थायी सदस्य बनाना है, सब बोल रहा है कि हाँ भाई भारत अच्छा है, भारत को स्थायी सदस्य बना दो, भारत अच्छा है, भारत को स्थायी सदस्य बना दो, सब बोल रहा है। लेकिन अगर ये पांच में से कोई भी अगर एक आदमी अगर उठ के बोल देता है, मतलब कोई भी पांच देश में से अगर कोई भी एक देश उठ के बोल देता है नहीं भारत को यहाँ पर स्थायी सदस्यता नहीं मिलनी चाहिए, तो भाई नहीं मिलेगा। देखो वीटो पावर कितना खतरनाक है, कोई भी मुद्दा हो, कोई भी मुद्दा हो, सब अगर हाँ में हाँ मिला देता है और ये पांच में से कोई भी अगर एक देश खाली बोल देता है कि नहीं हम नहीं मानेंगे, तो भाई वो चीज़ लागू नहीं होगा और मुद्दा खत्म। ये चीज़ जानो। अभी जो सुरक्षा परिषद है इसका क्या क्या काम है एक एक करके देखो। तो पहला है अंतर्राष्ट्रीय शांति और सुरक्षा स्थापित करना, अंतर्राष्ट्रीय लेवल में जो शांति है और सुरक्षा उसको स्थापित करना। आगे है कि अंतर्राष्ट्रीय संघर्ष और विवाद के कारणों की जांच करना और उसको सुलझाने का शांतिपूर्ण उपाय खोजना। जो भी विवाद हुआ है अंतर्राष्ट्रीय लेवल पर, जो भी लड़ाई झगड़ा, जो भी संघर्ष हुआ है, इसका जांच करेगा और उसका उपाय कैसे ढूंढेगा शांतिपूर्ण तरीके से, मतलब कोई लड़ाई झगड़ा नहीं, एकदम शांतिपूर्ण। महासभा को अपनी वार्षिक रिपोर्ट प्रेषित करना, यहाँ पर ये जो सुरक्षा परिषद है ये महासभा को अपना वार्षिक रिपोर्ट देता है। अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय के निर्णय को लागू करना, अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय के जो भी निर्णय होंगे उसको कौन लागू करता है, तो वही सुरक्षा परिषद ही करता है।
आक्रामक राष्ट्र के विरुद्ध सैन्य कार्रवाई करना, मतलब ऐसे ऐसे देश, ठीक है, जो आक्रामक है, ठीक है, उसके विरुद्ध क्या करेंगे, ये सैन्य कार्रवाई करेंगे। महासभा में नियुक्त हेतु महासचिव के नाम का सुझाव देना। महासभा में जो भी महासचिव होंगे उनका नाम का सुझाव कौन देता है, तो सुरक्षा परिषद ही देता है। महासभा के साथ मिलकर अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय के न्यायाधीशों का चुनाव करना। जो अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय है इसके न्यायाधीशों का चुनाव कौन करता है, तो यहाँ पर करता है हमारा सुरक्षा परिषद। किसके साथ मिलकर, तो महासभा के साथ मिलकर। ये सब चीज याद रखना। इसके बाद हम लोग आगे चलते हैं। आगे देखिए अगला प्रश्न, यहाँ पर अगला पॉइंट क्या है देख लीजिए अच्छे से। देखिए अगला पॉइंट है कि संयुक्त राष्ट्र के नए सदस्यों की सदस्यता, सदस्यता हेतु सिफारिश करना। संयुक्त राष्ट्र संघ में अगर मान के कोई नए सदस्य को यहाँ पर जोड़ना है तो सिफारिश कौन करता है, सुरक्षा परिषद ही करता है। इसके बाद अगला पॉइंट देखो जो कि हमारा नौवां पॉइंट है, क्या है कि किसी गंभीर आरोप के तहत किसी भी सदस्य की सदस्यता समाप्त करना। ठीक है, अगर मान के चलिए कोई बहुत ही गंभीर आरोप लग गया है किसी भी देश के ऊपर तो उसका सदस्यता, सदस्यता को कौन समाप्त कर सकता है, कौन खत्म कर सकता है, तो सुरक्षा परिषद। आत्मरक्षा के लिए जहां आवश्यक हो शांति सेनाओं की सहायता से बल का प्रयोग करना। अगर भाई कोई मान ही नहीं रहा है तो आत्मरक्षा के लिए वे सैनिक का भी प्रयोग करते हैं। युद्ध रोकने हेतु सामूहिक सुरक्षा की कार्रवाई करना, युद्ध को रोकने के लिए सामूहिक सुरक्षा की कार्रवाई करते हैं। इसके बाद देखो हमारा अगला है महासचिव। अभी महासचिव क्या है भाई, इस चीज को देखो। महासचिव तो सुरक्षा परिषद की सिफारिश पर महासभा महासचिव को नियुक्त करती है, जो इस संघ का प्रमुख प्रशासकीय अधिकारी है। देखिए महासचिव क्या बोला गया कि सुरक्षा परिषद की सिफारिश पर महासभा महासचिव को नियुक्त करती है, और ये भाई एक प्रशासकीय अधिकारी है, मतलब प्रशासन को किस प्रकार से चलाया जाए इस चीज को देखते हैं ये। वह महासभा सुरक्षा परिषद, आर्थिक और सामाजिक परिषद और न्यायिक परिषद की बैठकों को आमंत्रित करता है तथा उनकी कार्यवाही में भाग लेता है। ये जो महासभा है ना, मतलब एक्चुअल में जो महासचिव है, महासचिव जो है ये महासभा, सुरक्षा परिषद, आर्थिक सामाजिक परिषद, जो भी न्यायिक परिषद है, इसको बैठकों को बुलाने का जो काम है, आमंत्रित करने का जो काम है, इसको आगे जो भी मतलब कार्रवाई का जो भी काम है कौन करता है, महासचिव करता है। इस चीज को आप लोग नोट करना। इसके बाद आगे देखो संयुक्त राष्ट्र संघ के महासचिव के कार्य, क्या क्या कार्य है भाई, तो एक एक करके यहाँ पर हम लोग डिटेल में देखते हैं। पहला है कि सचिवालय पर नियंत्रण रखना तथा संयुक्त राष्ट्र संघ के सभी तंत्र के संचालन को बनाए रखना। जो सचिवालय है उसका भी नियंत्रण करता है और जो संयुक्त राष्ट्र संघ के जो भी तंत्र है इसका भी संचालन करते हैं। महासभा और सुरक्षा परिषद की बैठकें बुलाना तथा उनके निर्णयों को लागू करना। महासभा और सुरक्षा परिषद का जो भी बैठक है ये बुलाते हैं और उनके निर्णय को लागू करते हैं। शांति स्थापना के लिए सेनाओं का गठन करना, ठीक है, कहीं भाई होता है ना कि एक कहावत है कि जो हमारा लात का भूत होता है वो बात से नहीं मानता है, तो इसके लिए सेना भी चाहिए। इसके बाद देखो अगला पॉइंट है कि गंभीर समस्याओं की जांच पड़ताल करना तथा इस संबंध में सुरक्षा परिषद और महासभा को रिपोर्ट प्रस्तुत करना। जो भी गंभीर समस्या है इसका जांच पड़ताल करते हैं और उससे रिलेटेड जो भी मतलब यहाँ पर जानकारी होती है ना, ये सुरक्षा परिषद और महासभा को रिपोर्ट के रूप में प्रस्तुत करते हैं। अंतर्राष्ट्रीय और क्षेत्रीय सम्मेलनों में संयुक्त राष्ट्र संघ का प्रतिनिधित्व करना, अंतर्राष्ट्रीय या फिर जो भी क्षेत्रीय सम्मेलन है उसमें संयुक्त राष्ट्र संघ का प्रतिनिधित्व भी करते हैं। किसी कानूनी या महत्वपूर्ण मामले में अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय का परामर्श लेना, कोई भी कानूनी या फिर कोई भी महत्वपूर्ण मामला है तो इसमें अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय का ये परामर्श भी लेते हैं। इसके बाद आगे देखो, आगे क्या है, आगे है कि संयुक्त राष्ट्र की व्यवस्था में सुधार हेतु सुझाव प्रस्तुत करना। मतलब जैसे संयुक्त राष्ट्र संघ जो भी है इसमें इसके व्यवस्था में क्या क्या सुधार लाना है, तो यही सब चीज़ देखते हैं। आर्थिक और सामाजिक परिषद के बारे में देखो, देखो भाई, तो इसमें प्रारंभ में 18 सदस्य थे, जिसे सन उन्नीस सौ छियासठ में बढ़ाकर 27 तथा सन उन्नीस सौ चौहत्तर में एक संशोधन के माध्यम से सदस्यों की संख्या बढ़ाकर चौवन कर दी गई। देखो पहले इसमें 18 सदस्य थे और यहाँ पर देखो उन्नीस सौ चौहत्तर के अनुसार अगर देखा जाए तो अभी चौवन सदस्य, ठीक है, चौवन सदस्य, 54। इसके बाद क्या है, इन सदस्यों को तीन वर्ष की अवधि के लिए महासभा चुनती है, लेकिन एक तिहाई सदस्य हर वर्ष हट जाते हैं। हटने वाला सदस्य तुरंत पुनर्निर्वाचित किया जा सकता है। हर सदस्य राज्य इसमें अपना एक प्रतिनिधित्व भेजता है। सदस्य राज्य का एक वोट है, किंतु निर्णय बहुमत से लिए जाते हैं। मतलब भाई इसमें होता क्या है, देखिए जो सदस्य चुना जाता है तीन वर्ष की अवधि के लिए चुना जाता है। अब ऐसा नहीं कि तीन साल के, के लिए चुना गया और सबको निकाल दिया गया, ऐसा नहीं होता है। जैसे मान के चलिए भाई यहाँ पर आप मान के चलो सत्ताईस तो चुना गया है, सत्ताईस तो चुना गया है। अब जैसे ही भाई देखो आगे पीछे आगे पीछे आगे पीछे चुना हो रहा है यहाँ पे, तो इसको अगर इसका अगर हम लोग एक तिहाई निकाले, तीन एक तीन, तीन नौ सत्ताईस, यानी कितना जाएगा, नौ आ जाएगा, नौ आ जाएगा। यानी जैसे मान के चलिए सत्ताईस सदस्य को चुना गया है तो एक बार में सत्ताईस ही नहीं यहाँ से हटेगा, बल्कि एक तिहाई बोले तो नौ सदस्य एक बार में हटेगा। इसमें अभी अट्ठारह बचा हुआ है, तो अठारह अभी बचा हुआ है और फिर बाहर से ये और नौ ले लेगा। तो इस प्रकार से प्रोसेस चलते रहता है, ठीक है। इसके कार्यों और शक्तियों का अनुच्छेद बासठ में रखा गया है, ये आपके ऑब्जेक्टिव में बन सकते हैं, ठीक है। इसके कार्यों और शक्तियों को कहाँ रखा गया है, तो अनुच्छेद 62 में रखा गया है, इसको भी जान लीजिए। इसके बाद देखिए आगे क्या है भाई, आगे है कि जो हमारा ये आर्थिक और सामाजिक परिषद है इसके क्या क्या कार्य है। तो पहला पॉइंट है कि अंतर्राष्ट्रीय सामाजिक, सांस्कृतिक, शिक्षा, स्वास्थ्य तथा अन्य संबंधित मामलों का अध्ययन करना। ये क्या करते हैं, जो भी अंतर्राष्ट्रीय सामाजिक या फिर सांस्कृतिक या फिर शिक्षा या फिर स्वास्थ्य या फिर अन्य संबंधित जो भी मामले होते हैं, ये हर एक चीज़ का अध्ययन करते हैं। मानव अधिकारों और मौलिक स्वतंत्रताओं के प्रति सम्मान बढ़ाने तथा उनकी अनुपालन के बारे में अपनी सिफारिशें देना। जो मानव अधिकार है, जो मौलिक स्वतंत्रता है, ठीक है, के प्रति सम्मान बढ़ाने हेतु, इसका सम्मान किस प्रकार से बढ़े और इसका पालन किस प्रकार से हो, इसके लिए ये मतलब बताते हैं, सिफारिशें देते हैं। आगे है हमारे पास, यहाँ पर देख लो, यहाँ पर आगे है कि अंतर्राष्ट्रीय सामाजिक और आर्थिक मुद्दों पर विचार विमर्श हेतु एक केंद्रीय मंच प्रदान करना। जो भी अंतर्राष्ट्रीय सामाजिक, मतलब देखो जो भी अंतर्राष्ट्रीय सामाजिक और आर्थिक मुद्दा है, अंतर्राष्ट्रीय सामाजिक और आर्थिक मुद्दा है, इसके विचार विमर्श हेतु क्या करते हैं, केंद्रीय मंच प्रदान करते हैं। सदस्य राष्ट्रों को महासभा द्वारा निर्धारित सेवाएं प्रदान करना, गैर सरकारी एजेंसियों एवं संगठनों के साथ संबंधित मामलों पर विचार विमर्श करना। इसको लिखो आप। इसके बाद आगे देखते हैं आगे क्या है। देखो अगला पॉइंट हमारे पास क्या है कि अपने कार्य क्षेत्र में आने वाले विषयों पर अंतर्राष्ट्रीय सम्मेलनों का आयोजन करना। और सातवां है कि संधियों के प्रारूप तैयार कर उन्हें महासभा को प्रेषित करना। देखिए हमारे पास क्वेश्चन क्या है कि एमनेस्टी इंटरनेशनल क्या है, इसके मुख्य कार्य लिखिए। सबसे पहले तो हमें यहाँ पे डिफाइन करना है कि एमनेस्टी इंटरनेशनल का मतलब क्या होता है और इसके कार्य को लिखना है। देखिए कार्य बोला जाए या फिर उद्देश्य बोला जाए, आपको सेम टू सेम यही चीज लिखना है। तो चलिए सबसे पहले हम लोग यहाँ पे देख लेते हैं कि एमनेस्टी इंटरनेशनल मतलब होता क्या है। देखिए पहला पॉइंट है कि एमनेस्टी इंटरनेशनल एक गैर सरकारी संगठन है। गैर सरकारी संगठन होने का मतलब है कि ये सरकारी नहीं है बल्कि क्या है, गैर सरकारी संगठन है, जिसका मुख्यालय यूनाइटेड किंगडम में है। इसका मुख्यालय यानी कि हेडक्वार्टर कहाँ है, तो यूनाइटेड किंगडम में है। देखिए यूनाइटेड किंगडम का बहुत सारा नाम है। यूनाइटेड किंगडम को आप लोग शॉर्टकट में यूके भी बोल सकते हो, यूके बोलो, यूनाइटेड किंगडम बोलो, दोनों का मतलब सेम टू सेम। इसको आप ब्रिटेन भी बोल सकते हो, भाई ब्रिटेन को ही यूनाइटेड किंगडम बोला जाता है। आप या तो इसको इंग्लैंड भी बोल सकते हो। देखो कितना सारा नाम, आप यूनाइटेड किंगडम बोलो, यूके बोलो, ब्रिटेन बोलो, इंग्लैंड बोलो, सब एक ही हुआ, ठीक है। तो इसका मुख्यालय कहाँ है, यूनाइटेड किंगडम में है। इसके बाद अगर हम लोग आगे चलें तो देखो यहाँ पर क्या है कि एमनेस्टी इंटरनेशनल मानव अधिकारों पर केंद्रित है। ये जो एमनेस्टी इंटरनेशनल है भाई, ये किस पर आधारित है, किस पर ये डिपेंडेंट है, तो मानव अधिकारों पर, ठीक है। मानव का जो अधिकार है, मनुष्य का जो अधिकार है, उसी के ऊपर ये क्या है, डिपेंड है। इसकी स्थापना पीटर बेंसन ने की थी। इसकी स्थापना जुलाई 1961 में हुई थी। देखो इसकी स्थापना किसने किया है, तो पीटर बेंसन ने, और कब, तो जुलाई 1961 में। इसका जो उद्देश्य है या फिर इसका जो कार्य है, चलिए देख लेते हैं। तो देखिए पहला कि विश्व में मानव अधिकारों की रक्षा के लिए अभियान चलाना। पूरे विश्व में मानव अधिकार की रक्षा के लिए क्या करेगा, ये अभियान चलाएगा। दूसरा है कि विश्व के विभिन्न देशों में किए जा रहे मानव अधिकार उल्लंघन को अपनी रिपोर्टों द्वारा विश्व के समक्ष चलाना। मतलब विश्व के मतलब ऐसे देश जहां पर मानव अधिकार का उल्लंघन हो रहा है, उसको एक रिपोर्ट के रूप में पहले तो बन, एक रिपोर्ट के रूप में उसको पहले बनाएंगे और फिर उसको विश्व के समक्ष लाएंगे। यही है हमारे एमनेस्टी इंटरनेशनल के उद्देश्य या फिर काम। आगे देखो इसके बाद आगे हमारा क्या है इसके बाद आगे भाई यहाँ पर हमारा कुछ और और इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट चीज आ जाता है, जैसे कि अंतर्राष्ट्रीय श्रम संगठन, जिसको इंग्लिश में बोलेंगे इंटरनेशनल लेबर ऑर्गेनाइजेशन, या फिर इसको शॉर्टकट में बोल सकते हो I L O, I L O, international labour organisation. इसका स्थापना 1919 में हुआ है। इसका मुख्यालय जिनेवा में है और इस संगठन का जो उद्देश्य है विश्व के देशों में श्रमिकों की दशाएं, मतलब विश्व के जो देश है ना उसमें जो श्रमिक है उसकी दशा को देखा जाएगा कैसा है कैसा नहीं है। उत्पादक, क्या उत्पादन हो रहा है, उत्पादक क्या है, रोजगार को बढ़ावा देना तथा सामाजिक न्याय के विचार को साकार करना, यह है इसका मेन उद्देश्य, ठीक है, मेन मकसद। इसके बाद हमारा अगला आ जाता है अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष, जिसको इंग्लिश में बोलेंगे इंटरनेशनल मॉनेटरी फंड, जिसको शॉर्टकट में बोलेंगे आईएमएफ। इसकी जो स्थापना है उन्नीस सौ चौवालीस में हुई। इसका स्थापना कब हुआ है? उन्नीस सौ चौवालीस में हुआ है और इसका जो मुख्यालय है अमेरिका की राजधानी वाशिंगटन डीसी में है। इसका क्या क्या कार्य है, क्या क्या उद्देश्य है, देखो देखो पहला पहला क्या है भाई इसका कि यह देशों की मुद्रा संबंधी समस्याओं का समाधान करता है ताकि उनका भुगतान संतुलन बना रहे। यदि किसी देश की वित्तीय स्थिति डामाडोल हो जाती है तो यह उन्हें अपनी शर्तों पर ऋण देता है। पहला बात भाई इनका जो मेन मकसद है ना, तो कोई भी जो देश है उस देश में अगर मान के चलो कि मुद्रा से लेकर करेंसी से लेकर कोई भी प्रॉब्लम है तो सबसे पहले तो उसको सुलझाता है। और कोई ऐसा देश है जिसके पास पैसा बहुत ही कम है, जिसका आर्थिक स्थिति वित्तीय स्थिति एकदम डामाडोल है, तो ऐसे देशों को ये क्या करते हैं, अपनी शर्तों के आधार पर लोन देते हैं, ऋण देते हैं। अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष का उद्देश्य वैश्विक गरीबी को कम करना, जो विश्व स्तर पर पूरा जो गरीबी है इसको कम करना इसका एक मकसद है। आईएमएफ अंतर्राष्ट्रीय व्यापार को प्रोत्साहित करती है। जो आईएमएफ है ये क्या करते हैं भाई, तो अंतर्राष्ट्रीय व्यापार को प्रोत्साहित करते हैं। इसके बाद देखो आईएमएफ वित्तीय स्थिरता और आर्थिक विकास को बढ़ावा देता है, बढ़ावा देता कर देना, ठीक है, बढ़ावा देता है। आईएमएफ क्या करता है, जो भी वित्तीय स्थिरता है, जो आर्थिक विकास है, इसको क्या करते हैं भाई, बढ़ावा देते हैं। आईएमएफ सदस्य राष्ट्रों की मुद्राओं की विनिमय दरों में स्थिरता बनाए रखती है। जो भी मतलब सदस्य, जो भी मतलब राष्ट्र है, उनके जो मुद्रा विनिमय है, इनका जो रेट है ना, उसमें स्थिरता बनाए रखने का काम भी यही करता है। इसके बाद हमारा आ जाता है विश्व बैंक, जिसको इंग्लिश से बोलेंगे वर्ल्ड बैंक। इसकी स्थापना 1944 में हुई। इसका मुख्यालय अमेरिका की राजधानी वाशिंगटन, वाशिंगटन डीसी में ही है। अब इसके उद्देश्य कार्य क्या क्या है, तो देखो यहाँ पर क्या है कि युद्ध से तबाह देशों को पुनर्निर्माण के लिए ऋण देकर मदद करता है। जैसे कि मान के चलो युद्ध जब भी होता है ना भाई, तो जो हारता है देश या फिर जो जीतता है, दोनों देश लगभग तबाह हो जाता है। तो जो देश यहाँ पर जैसे युद्ध के कारण तबाह हो गया है, तो उस देश को ऊपर उठाने के लिए, उस देश के पुनर्निर्माण के लिए ये क्या करते हैं, उसको ऋण देते हैं, लोन देते हैं, लोन देकर ऋण देकर मदद करते हैं। ये एक बात बोला गया। अगला है कि विश्व बैंक गरीब देशों को उनकी आर्थिक वृद्धि, गरीबी को कम करने और जीवन स्तर को बेहतर बनाने में मदद करते हैं। देखो <clears throat> विश्व बैंक क्या करते हैं, तो गरीब देशों की जो आर्थिक स्थिति है उसमें वृद्धि करते हैं, गरीबी से कम क-, गरीबी को कम करने और जीवन स्तर को बेहतर बनाने में मदद करते हैं। जो गरीबी है उसको कम करने के कदम उठाते हैं, कैसे किया जाए क्या नहीं किया जाए और जीवन स्तर को बेहतर कैसे बनाया जाए, तो ये सब चीज़ों के ऊपर ये मतलब जोर दे देते थे। यह अविकसित देशों को विकास ऋण देकर मदद करता है। जो अविकसित देश है वैसे देशों को ये विकास ऋण देकर भी मदद करते हैं। यह सिंचाई, कृषि, जल आपूर्ति, स्वास्थ्य, शिक्षा आदि के लिए विभिन्न सरकारों को ऋण भी प्रदान करता है। देखो जैसे बहुत सारे डिपार्टमेंट होता है, जैसे सिंचाई डिपार्टमेंट, कृषि का, जल आपूर्ति का, स्वास्थ्य का, शिक्षा का, तो ये मतलब बहुत सारे मतलब जो भी डिपार्टमेंट सब है आदि के लिए विभिन्न सरकारों को ऋण भी प्रदान करता है। ये ऋण भी देते हैं, लोन भी देते हैं। इसके बाद देखो अगला क्या है कि, आ, विश्व बैंक सदस्य देशों को उनकी किसी भी परियोजना के लिए आर्थिक, मौद्रिक और तकनीकी सलाह प्रदान करता है। कोई भी प्रोजेक्ट है, अगर उस प्रोजेक्ट से रिलेटेड किसी भी देश को कुछ भी सलाह, कुछ भी जानकारी चाहिए तो ये आर्थिक, मौद्रिक और तकनीकी सलाह विश्व बैंक से ले सकते हैं। तो ये चीज़ यहाँ पर क्लियर हो जाता है। इसके बाद हम लोग आगे बढ़ते हैं। देखो आगे क्या है, आगे है हमारा विश्व व्यापार संगठन यानी कि वर्ल्ड ट्रेड ऑर्गेनाइजेशन, जिसको शॉर्टकट में बोलेंगे डब्ल्यू टी ओ। तो उन्नीस सौ सैंतालीस में गट की रचना हुई थी। देखो जी ए टी टी, गट जो है ये बना है उन्नीस सौ सैंतालीस में, जिसे एक जनवरी उन्नीस सौ पचपन को विश्व व्यापार संगठन में बदल दिया गया। और ये जो गट है इसी को उन्नीस सौ पचपन में यानी एक जनवरी उन्नीस सौ पचपन में किसमें बदल दिया जाता है, तो विश्व व्यापार संगठन में, डब्ल्यू टी ओ में, वर्ल्ड ट्रेड ऑर्गेनाइजेशन में। इसका भी जो मुख्यालय है जिनेवा में है, याद रखना। कहीं कहीं जिनेवा लिखा रहता है, कहीं कहीं पर जिनोवा लिखा हुआ रहता है। इसके उद्देश्य कार्य क्या क्या है, तो अपने व्यापारिक समझौतों को लागू करना, इसका जो भी व्यापारिक समझौता है इसको लागू करेगा। व्यापार संबंधी बातचीत के लिए मंच के रूप में कार्य करना, ठीक है, एक मंच बनाएगा जिससे व्यापार अच्छे तरीके से हो। व्यापार संबंधी विवादों का निपटान करना, जो भी व्यापार संबंधी जो भी विवाद है उसका निपटान करना भी इसका एक काम है। राष्ट्रीय व्यापार संबंधी नीतियों पर नजर रखना, कि राष्ट्रीय व्यापार संबंधी जो भी नियम है, कानून है, जो नीति है उसके ऊपर जोर रखेगा। विकासशील देशों को तकनीकी सहायता और प्रशिक्षण प्रदान करना, जो विकासशील देश है उसको तकनीकी और प्रशिक्षण सहायता देंगे। अंतर्राष्ट्रीय संगठनों से सहयोग करना, जो अंतर्राष्ट्रीय संगठन है उससे सहयोग करेंगे। इसके बाद हमारे पास जो अगला है क्या है भाई कि अंतर्राष्ट्रीय अणुशक्ति अभिकरण यानी कि इंटरनेशनल एटॉमिक एनर्जी एजेंसी, इसका जो स्थापना है उन्नीस सौ सत्तावन में हुई है। इसका मुख्यालय भी, इसका मुख्यालय जो कहाँ है, वियना में है और इसका उद्देश्य परमाणु शक्ति के रचनात्मक प्रयोग, प्रयोग को संभव बनाना है। तो ये सब हो गया हमारा यहाँ पर अंतर्राष्ट्रीय अणुशक्ति अभिकरण। इसका उद्देश्य क्या हो गया कि परमाणु शक्ति के रचनात्मक प्रयोग को संभव बनाना, जो भी परमाणु शक्ति के रचनात्मक प्रयोग जो भी है उसको संभव बनाना इसका ये मेन काम है। समकालीन विश्व में सुरक्षा चैप्टर का very very important subjective questions कराने वाला हूं, तो चलिए स्टार्ट करते हैं और एक एक करके हर एक क्वेश्चन को देख लेते हैं। देखिए हमारे पास जो सबसे पहला जो क्वेश्चन है क्या है कि एनपीटी से आप क्या समझते हैं। देखिए एनपीटी, एनपीटी का पूरा नाम जो हो गया न्यूक्लियर नॉन प्रोलिफरेशन ट्रीटी यानी कि परमाणु अप्रसार संधि। तो भाई आपको ये चीज लिख देना है, ठीक है। आगे चलिए, इसके बाद जो अगला क्वेश्चन है देख लीजिए क्या है। अगला क्वेश्चन है एबीएम का अर्थ बताइए। तो एबीएम का मतलब हो गया एंटी बैलिस्टिक मिसाइल संधि, ठीक है। बीडब्ल्यूसी को विस्तृत रूप में लिखिए। बीडब्ल्यूसी यानी बायोलॉजिकल वेपन्स कन्वेंशन यानी कि जैविक हथियार संधि। आगे देखो इसके बाद क्या है, आ, ये क्या हो गया बायोलॉजिकल वेपन्स कन्वेंशन, ठीक है। इसके बाद देखो एक है सीडब्ल्यूसी यानी कि केमिकल वेपन्स कन्वेंशन यानी कि रासायनिक हथियार संधि। फिर है बीडब्ल्यूसी जो अभी मैंने आपको बताया बायोलॉजिकल वेपन्स कन्वेंशन यानी कि जैविक हथियार संधि। तो ये सब फुल फॉर्म में पूछा जाएगा। इसके बाद देखो फिर देखो बीडब्ल्यूसी पर हस्ताक्षर कब हुए थे, तो उन्नीस सौ बहत्तर को। सीडब्ल्यूसी पर हस्ताक्षर कब हुए थे, तो उन्नीस सौ बानवे को। ये सब चीज़ आप लोग जान लेना, ये सब एग्जाम में पूछ देता है, ऑब्जेक्टिव में मैक्सिमम पूछेगा, टेंशन मत लो। उसके बाद देखो भाई अगला प्रश्न क्या है कि अमेरिका पर आतंकवादी हमला कब और किसने किया था। तो देखो 11 सितंबर 2001 को अलकायदा संगठन द्वारा अमेरिका पर हमला किया गया था। इसको 9/11 की घटना भी बोला जाता है, 9/11 की घटना, इसको 9/11 की घटना भी बोला जाता है, ठीक है। बात को समझो, 9/11 की घटना 11 से हो गया आपका, ये जो डेट है 11 और 9 से हो गया आपका सितंबर यानी कि सितंबर। तो 11 सितंबर 2001 को और अलकायदा संगठन द्वारा किया गया था। 1990 से उन्नीस सौ पंचानवे के बीच 70 देशों के मध्य तिरानवे युद्ध हुए, इसमें करीब साढ़े पचपन लाख लोग मारे गए। ये पूछेगा नहीं, टेंशन मत लो, इसको करने का जरूरत नहीं है, ऐसे आप कर भी लोगे तो कोई दिक्कत नहीं है। आगे देखो इसके बाद क्या है कि 2003 तक पूरी दुनिया में कितने लोग एच I V AIDS से संक्रमित हो चुके हैं। तो पूरे विश्व का अगर बात करें तो करीबन लगभग 4 करोड़ लोग एच I V AIDS के शिकार है, ठीक है, एच I V AIDS के शिकार है। इसके बाद देखो भाई, इसके बाद क्या है कि एड्स से सर्वाधिक प्रभावित महाद्वीप है, मतलब कौन सा महाद्वीप है जो एड्स से सबसे ज्यादा मतलब इफेक्टिव हुए हैं, प्रभावित हुए हैं, तो अफ्रीका। 1990 के दशक में ब्रिटेन में फैली महामारी का नाम क्या था, तो मैड काउ। क्या नाम था, मैड काउ। उन्नीस सौ चौरानवे में रवांडा की तुत्सी जनजाति के अस्तित्व को खतरा हो गया था, किससे, तो एच I V AIDS के कारण। किससे, एच I V AIDS. ये सब छोटा छोटा क्वेश्चन है भाई, टेंशन मत लो। इसके बाद देखो पाकिस्तान ने भारत पर आक्रमण किया कब कब, तो 1948 में, 1965 में, 1971 में, 1999 में। चीन ने भारत पर आक्रमण किया कब किया था, तो उन्नीस सौ बासठ को किया था, याद रखिएगा, थोड़ा मिसप्रिंट है, ठीक है, ये उन्नीस सौ बासठ, उन्नीस सौ बासठ को क्या था, याद रख लीजिए, खोपड़िया में घुसा लीजिए कि चीन ने भारत पर आक्रमण कब किया था, तो उन्नीस सौ बासठ को किया था।
भारत ने पहला परमाणु परीक्षण किया, कब किया था? 1974 में पहला परमाणु परीक्षण किया था राजस्थान के पोखरण में। आप चाहो तो परमाणु फिल्म देख लेना, एक परमाणु मूवी है जॉन अब्राहम का, उसमें सब कुछ दिखाया जाता है किस प्रकार से होता है, क्या होता है, क्या नहीं। तो भारत ने पहला परमाणु परीक्षण कब किया? 1974 में क्या है, राजस्थान के पोखरण में क्या है, याद रखना। इसके बाद देखो अगला प्रश्न क्या है कि जापान में किन शहरों पर परमाणु बम गिराए गए थे? तो जापान के दो शहर हिरोशिमा और नागासाकी पर 1945 में बम गिराए गए थे। याद रखना भाई, एक बम 6 अगस्त 1945 को गिराया गया था और एक बम 9 अगस्त 1945 को गिराया गया था। कौन गिराया था? अमेरिका ने गिराया था। तो 1945 में अमेरिका द्वारा जापान के दो शहरों हिरोशिमा और नागासाकी पर परमाणु बम गिराए गए थे। ये हो जाएगा। अगला प्रश्न है कि व्यापक परमाणु परीक्षण प्रतिबंध संधि कब हुई? तो ये भाई हुआ है आपका 1996 में। कब? 1996। इसके बाद अगला क्वेश्चन देखो, अगला क्वेश्चन देखो, ये तो बताया गया अभी कि एनपीटी का पूरा नाम, एनपीटी का अर्थ है परमाणु प्रसार संधि। एनपीटी पर वर्ष उन्नीस सौ अड़सठ में हस्ताक्षर किया गया था और यह वर्ष 1970 से परिवर्तित हुआ, मतलब उन्नीस सौ अड़सठ में इस पर हस्ताक्षर हुआ, 1970 से ये काम करना शुरू हुआ, ठीक है, मतलब जैसे बोलो लागू हुआ। इसके बाद अगला क्वेश्चन देखो क्या है कि परमाणु अप्रसार संधि यानी कि एनपीटी उन्नीस सौ अड़सठ पर हस्ताक्षर करने वाले किन्हीं चार देशों के नाम लिखिए। एक हो गया अमेरिका, दूसरा हो गया रूस, तीसरा ब्रिटेन, चौथा ईरान। तो ये सब ठीक है। देखो रूस का पहले नाम था सोवियत संघ। अगला जो प्रश्न है क्या है देखो भाई कि ऑपरेशन इनफाइनाइट रीच किस अमेरिकन राष्ट्रपति के आदेश से किया गया था? तो बिल क्लिंटन, बिल क्लिंटन के आदेश से ये किया गया है। आ, ऑपरेशन इनफाइनाइट रीच किससे संबंधित है? देखो तो ऑपरेशन इनफाइनाइट रीच अमेरिकन राष्ट्रपति बिल क्लिंटन के आदेश से वर्ष उन्नीस सौ अंठानवे में किया गया था। यह अफगानिस्तान में आतंकवादियों के विरुद्ध की गई कार्रवाई थी और जो अफगानिस्तान के जो आतंकवादी थे उसके खिलाफ ऑपरेशन इनफाइनाइट रीच चलाया गया था बिल क्लिंटन के द्वारा अमेरिका में उन्नीस सौ अंठानवे को। इसके बाद आगे देखो, अगला जो प्रश्न है कि निम्नांकित में कौन परंपरागत सुरक्षा की अवधारणा है और कौन अपरंपरागत सुरक्षा की अवधारणा है। तो देखो भाई, ये जो सैनिक धमकी से सुरक्षा है ये हमारा परंपरागत सुरक्षा है और जो महामारी से सुरक्षा है ये हमारा अपरंपरागत सुरक्षा है। वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, कर लेना, jac board 2016 में भी पूछा गया क्वेश्चन है। इसके बाद आगे चलिए, आगे है हमारा वर्साई की संधि कब हुआ है? तो 1990 को हुआ है। जर्मनी ने 28 जून 1919 के दिन वर्साई की संधि पर हस्ताक्षर किए। जर्मनी ने कब किया है? 28 जून 1919 को। और वर्साई की संधि कब हुई है? तो 1919 को। देखिए अगला क्वेश्चन क्या है, निशस्त्रीकरण और शस्त्र नियंत्रण में क्या अंतर है? या फिर ये क्वेश्चन ऐसे पूछा जा सकता है कि शस्त्र नियंत्रण से आप क्या समझते हैं। अगर सिर्फ और सिर्फ शस्त्र नियंत्रण पूछा जाए तो आपको शस्त्र नियंत्रण लिखना है, अगर सिर्फ और सिर्फ निशस्त्रीकरण पूछा जाए तो भाई आप यही वाला खाली लिखोगे, लेकिन अगर अंतर बोला जाए तो दोनों आपको लिखना है। देखिए यहाँ पर पहला हम लोग देखते हैं क्या है, निशस्त्रीकरण। निशस्त्रीकरण का अर्थ है कि राज्य को उसी मात्रा में शस्त्र रखने चाहिए जितने उसकी सुरक्षा को जरूरी है। आवश्यकता से अधिक शस्त्रों को नष्ट कर देना चाहिए। यह भी जरूरी है कि राज्य अपने शस्त्रों पर नियंत्रण रखे ताकि उनका असावधानीपूर्वक या गलत तरीके से प्रयोग ना हो सके। मतलब यहाँ पर यह बोला जा रहा है, निशस्त्रीकरण का मतलब हो जाता है भाई कि कोई भी राज्य है, कोई भी देश है, वे उतने भी शस्त्र रखे जितना उनको जरूरत है, मतलब आवश्यकता से अधिक नहीं रखना चाहिए। आवश्यकता से अगर अधिक है तो उसको खत्म कर देना चाहिए, नष्ट कर देना चाहिए। और जो भी शस्त्र को रखेंगे उसका सावधानीपूर्वक यूज करेंगे, उसका गलत तरीके से यूज नहीं करेंगे। यहाँ पर यह होता है निशस्त्रीकरण का मतलब। बहुत ही सिंपल है, आप एक बार पढ़ोगे आपका याद होगा। और शस्त्र नियंत्रण क्या है, तो शस्त्र नियंत्रण यह एक अंतर्राष्ट्रीय प्रयास है जो हथियारों के उत्पादन, विकास, संग्रहण, प्रसार और उपयोग को प्रतिबंधित करता है। मतलब कंट्रोल, नियंत्रण में क्या होता है, कंट्रोल करना, शस्त्र के ऊपर कंट्रोल करना। शस्त्र नियंत्रण की संधियों का पालन करना कठिन काम है क्योंकि सदस्य राष्ट्र शुरुआत में गुट का सदस्य बनते हैं, संधियों पर हस्ताक्षर करते हैं, लेकिन मौका मिलते ही संधियों को तोड़कर अपनी शक्ति बढ़ाने लगते हैं। जाहिर सी बात है भाई, बहुत सारे देश क्या है, बहुत सारे मतलब संधि पर हस्ताक्षर कर लेते हैं कि नहीं हम ऐसा अस्त्र शस्त्र नहीं बनाएंगे, किसी को हम नुकसान नहीं पहुंचाएंगे, लेकिन अपना पावर बढ़ाने के लिए, अपना शक्ति बढ़ाने के लिए, ताकत बढ़ाने के लिए सब कुछ तोड़ देता है और शस्त्र यहाँ पर बनाना शुरू कर देता है। तो यहाँ पर यह होता है शस्त्र नियंत्रण, कोई दिक्कत नहीं है। इसके बाद देखो आगे, शस्त्र नियंत्रण तथा निशस्त्रीकरण दोनों के उद्देश्य समान होते हुए भी मूलभूत अंतर है। निशस्त्रीकरण हथियारों पर प्रतिबंधित के साथ साथ वर्तमान हथियारों को नष्ट करने से संबंधित है, जबकि शस्त्र नियंत्रण कुछ मामलों में अपने सदस्यों को हथियारों के भंडारण भंडार भंडारण भंडारण यहाँ पर लिख देना के भंडारण की भी लिख सकते हैं, भंडारण की अनुमति देता है, जिससे कि बाहरी आक्रमण से गुटों की रक्षा की जा सके। देखो यहाँ पर दो बात है, निशस्त्रीकरण माने क्या है कि जितना आपको यूज है आप उतने ही अस्त्र शस्त्र रखो, बाद बाकी को नष्ट कर दो, मतलब और मत रखो। लेकिन यहाँ पर शस्त्र नियंत्रण में बोलता है कि नहीं भाई तुम हथियार रखो, उसका भंडारण रख करो, क्योंकि जरूरत पड़े कोई अगर बाहर वाला कोई अटैक करता है, आक्रमण करता है, तो आप उससे कैसे बचोगे, तो उससे रक्षा के लिए कुछ आप हथियार रख सकते हो। ये बात यहाँ पर बोला गया है, इसको नोट करो। इसके बाद अगला प्रश्न देखो जो कई तरीके से पूछा जा सकता है कि मानव सुरक्षा से आप क्या समझते हैं, आपकी दृष्टि से सुरक्षा की अपारंपरिक धारणा क्या है, या फिर मानव सुरक्षा से क्या तात्पर्य है। एक ही बात हुआ तो देखो मानव सुरक्षा का यहाँ पर मतलब क्या है। इसका आंसर होगा कि मानव सुरक्षा का तात्पर्य राज्यों की सुरक्षा से अधिक लोगों की सुरक्षा से है। मतलब राज्य का यहाँ पर उतना हम लोग सुरक्षा नहीं करेंगे जितना कि लोगों का करेंगे।
बाहरी आक्रमण ही राज्य की सुरक्षा को चुनौती नहीं देते, बल्कि भीतरी तत्व भी राज्य की असुरक्षा का कारण बन सकते हैं। कोई जरूरी नहीं है कि बाहर वाला कोई आप यहाँ पर आके अटैक कर दिया तो वही एक चुनौती है, नहीं। यहाँ पर बहुत सारे ऐसे भीतरी तत्व है जो यहाँ पर राज्य को असुरक्षित है, राज्य के लिए असुरक्षित है, जो राज्य की असुरक्षा का जो कारण बन सकते हैं, जैसे कि दरिद्रता यानी गरीबी, बेरोजगारी, भूखमरी, लोगों का पलायन, सामाजिक विखंडन इत्यादि। ये सब राज्य का दायित्व है कि वह अपने राज्य का दायित्व है कि वह अपने प्रदेश की सुरक्षा के साथ साथ मानवों को ऐसे भयंकर दोषों या कष्टों से बचाए, इसे ही मानव सुरक्षा कहते हैं। मानव सुरक्षा मतलब क्या? यहाँ पर कोई जरूरी नहीं है कि कोई बाहर वाला अटैक कर रहा है उससे बचाया जाए, बल्कि बाहर की जो भी मतलब चीज़ है उससे तो बचाया जाए ही, साथ ही साथ जो भीतर की जो चीज़ है जैसे भूखमरी हो गया, बेरोजगारी हो गया, लोगों का जो पलायन है, ये सबसे भी जो बचाए वही है हमारा मानव सुरक्षा। इसके बाद अगला प्रश्न है वैश्विक सुरक्षा का क्या अर्थ है। तो चलिए देख लेते हैं वैश्विक सुरक्षा का मतलब। तो वैश्विक सुरक्षा क्या है भाई? तो वैश्विक सुरक्षा जिसे अंतर्राष्ट्रीय सुरक्षा भी कहा जाता है, वैश्विक सुरक्षा को अंतर्राष्ट्रीय सुरक्षा भी बोला जाता है। वैश्विक सुरक्षा का आशय विश्व के सभी मनुष्यों की सुरक्षा से है, मतलब इसमें विश्व के सभी मनुष्यों की हम लोग सुरक्षा करेंगे, परंतु वास्तव में इसका अर्थ विश्व स्तर पर समस्त मनुष्यों की सुरक्षा के साथ साथ उसके चारों ओर घिरे वातावरण, प्रकृति की भी सुरक्षा से है, जिससे जीने के लिए स्वच्छ माहौल मिल सके। जैसे वैश्विक ताप वृद्धि से सुरक्षा, आतंकवाद से सुरक्षा, बर्ड फ्लू से सुरक्षा, एड्स एचआईवी से सुरक्षा आदि महामारियों से सुरक्षा एवं प्राकृतिक आपदाओं से सुरक्षा भी है। ये सब आते हैं वैश्विक सुरक्षा के अंतर्गत। इस व्यापक धारणा की उत्पत्ति 1990 के दशक में हुई। देखो भाई 1990 के दशक में हुई है, ठीक है। ये दशक का बात आप बोल सकते हो, दशक मतलब क्या, 1990 से लेकर 2000 तक का बात हो रहा है। दशक मतलब इसमें 10 जोड़ दो, दशक मतलब इसमें 10 जोड़ दो, मतलब इतना से लेकर इतना तक का बात हो रहा है। वैश्विक सुरक्षा से सारे पृथ्वीवासी संबंधित है तथा उस तथा इसकी सुरक्षा अकेले किसी एक व्यक्ति या फिर एक समुदाय या फिर एक राष्ट्र से संभव नहीं है। इस कारण इसका प्रभाव क्षेत्र विश्वव्यापी है। मतलब यहाँ पर पूरे विश्व का बात होता है, कोई एक देश का, कोई एक राष्ट्र का, कोई एक समाज का, कोई एक समुदाय का बात नहीं होता, बल्कि पूरे विश्व का इसमें बात होता है। इसलिए इसका नाम है वैश्विक सुरक्षा, ठीक है। इसका नाम क्या है, वैश्विक सुरक्षा। इसके बाद अगला प्रश्न है कि सुरक्षा की पारंपरिक अवधारणा को स्पष्ट करें। तो एक और किसी एक और किसी भी देश के लिए बाहरी सुरक्षा कवच आवश्यक है, तो दूसरी ओर यह भी अत्यंत आवश्यक है कि वह अंदरूनी क्षेत्रों में भी सुरक्षित हो, क्योंकि अंदरूनी असुरक्षा बाहरी असुरक्षा से ज़्यादा घातक है। इसी कारण सुरक्षा की परंपरागत धारणा का अहम रिश्ता आंतरिक सुरक्षा से भी है। यह बाहरी हमले और आंतरिक असुरक्षा दोनों पर ही केंद्रित है। इसी को बोला जाएगा पारंपरिक अवधारणा का जो है ना, यहाँ पर सुरक्षा की जो पारंपरिक अवधारणा है, यहाँ पर बोला जा रहा है कि बाहर का जो चीज है ना, बाहर का जो यहाँ पर असुरक्षा है उसको नहीं देखिए, आप ये देखिए कि आप अंदर से कितने सुरक्षित हैं, ये देखना है। क्योंकि अंदर से अगर आप असुरक्षित है ना तो ये बाहर के असुरक्षित होने से भी ज़्यादा घातक हो सकता है, ज़्यादा डेंजरस हो सकता है। वही चीज़ यहाँ पर बोला गया है। इसके बाद देखो अगला जो प्रश्न है क्या है हमारे पास, अगला प्रश्न, अगला प्रश्न है कि आतंकवाद क्या है, वर्तमान विश्व में आतंकवाद की जड़ें क्यों फैल रही है, या फिर क्वेश्चन बोला जा सकता है आतंकवाद पर एक लघु निबंध लिखिए, यानी आतंकवाद के बारे में यहाँ पर लिखना है भाई थोड़ा सा। देखो आतंकवाद का कोई नियम कानून नहीं होता, वो केवल अपनी मांगों को पूरा करने के लिए सरकार के ऊपर दबाव बनाने के साथ ही आतंक को हर जगह फैलाने के लिए निर्दोष लोगों के समूह या समाज पर हमला करते हैं। उनकी मांगें बेहद खास होती है, जो चाहते हैं केवल उसी को पूरा कराते हैं। ये मानव जाति के लिए एक बड़ा खतरा है। वो कभी भी अपने दोस्त परिवार, ठीक है, जो आतंकवाद होते हैं ना, वे कभी भी अपने दोस्त परिवार, बच्चे, महिला या बूढ़े लोगों के लिए समझौता नहीं करते हैं, किसी को भी मार सकते हैं। वो केवल लोगों की भीड़ पर बम गिराना चाहते हैं, वो लोगों पर गोलियां चलाते हैं, विमानों का अपहरण करते हैं और दूसरी आतंकी गतिविधियों को अंजाम देते हैं। कम से कम समय में अपने मुख्य क्षेत्रों या देशों में आतंक फैलने के लिए आतंकवादी लक्ष्य बनाते हैं। पूर्व में ऐसा माना जाता है कि आतंकवादी गतिविधियां केवल जम्मू और कश्मीर तक ही सीमित थी, लेकिन अब यह अपनी जड़ें देश के दूसरे क्षेत्रों में भी फैला रहा है। मतलब बोला जाता है कि पहले जो आतंकवादी है, ठीक है, वो कश्मीर जैसे इलाकों में ही मिलता था, लेकिन अब धीरे धीरे ये इसका जो पैर है भाई हर एक तरफ मतलब पसर रहा है। देश में अलग अलग नामों के साथ कई सारे आतंकवादी समूह सक्रिय है। अपने कार्य के अनुसार राजनीतिक और आपराधिक आतंकवाद के दो मुख्य प्रकार हैं। कुछ खास लक्ष्यों को पूरा करने के लिए प्रशिक्षित लोगों का समूह है आतंकवाद। विभिन्न उद्देश्यों को पूरा करने के लिए एक से ज्यादा आतंकी समूह प्रशिक्षित किए जाते हैं। ये एक बीमारी की तरह है जो नियमित तौर पर फैल रही है और अब इसके लिए कुछ असरदार उपचार की जरूरत है। आतंकवाद को भी भाई ट्रेनिंग वगैरह दिया जाता है और ये जैसे बीमारी फैलता है ना उसी प्रकार से हमारा यहाँ पर आतंकवाद भी फैल रहा है। तो बोला जा रहा है यहाँ पर कि इसके उपचार के लिए भाई यहाँ पर एक इसको अच्छा सा वैक्सीन देना पड़ेगा, एक अच्छा सा इसका असरदार उपचार की जरूरत है ताकि आतंकवादी जड़ से खत्म हो। तो पर्यावरण और प्राकृतिक संसाधन चैप्टर का very very important subjective questions कराने वाला हूँ। तो चलिए स्टार्ट करते हैं और एक एक करके हर एक क्वेश्चन को देख लेते हैं। तो देखिए यहाँ पर हमारे पास जो सबसे पहला जो क्वेश्चन है, यहाँ पर देख लीजिए पहला क्वेश्चन क्या है। पहला क्वेश्चन में बोल रहा है कि पर्यावरण के अर्थ को स्पष्ट करें। देखिए पर्यावरण, पर्यावरण को अगर हम लोग यहाँ पर अगर तोड़ेंगे तो पर्यावरण बराबर क्या हो जाएगा, परिजोड़ आवरण। पर्यावरण बराबर परिजोड़ आवरण, यानी पर्यावरण शब्द परिजोड़ आवरण से मिलकर बना है। परि का अर्थ है चारों ओर और आवरण का अर्थ है घिरा हुआ। बात को ध्यान से सुनिए, जैसे अगर हम लोग पर्यावरण को ध्यान से देखें ना, पर्यावरण, तो पर्यावरण कैसे बना है भाई, तो एक तो परि से, दूसरा आवरण से, एक परि से दूसरा आवरण से।
परी मतलब क्या होता है? सोनपरी और बालपरी नहीं, ठीक है। <laughs> सोनपरी वाला परी नहीं है यहाँ पर। परी मतलब होता है, देखिए परी मतलब होता है चारों ओर, और आवरण मतलब होता है यहाँ पर घिरा हुआ। अर्थात पर्यावरण का शाब्दिक अर्थ है चारों ओर से घिरा हुआ, इसी को बोलेंगे पर्यावरण। जैसे नदी, पहाड़, तालाब, मैदान, पेड़ पौधे, जीव जंतु, वायु, मिट्टी आदि हमारे पर्यावरण के घटक है। पर्यावरण को वातावरण भी कहा जाता है। देखिए पर्यावरण को हम लोग वातावरण भी कह सकते हैं और पर्यावरण को वातावरण भी बोला जाता है। यहाँ तक कोई दिक्कत, कोई प्रॉब्लम नहीं है। इसके बाद हम लोग आगे चलते हैं। आगे देखिए, आगे हमारे पास क्या है, तो आगे हम लोग अगर देखें यहाँ पर, तो यहाँ पर अगला क्वेश्चन है एजेंडा 21। तो एजेंडा 21 क्या है या फिर एजेंडा 21 क्या है? तो एजेंडा 21 में इस बात पर सहमति बनी कि आर्थिक विकास का ऐसा तरीका अपनाया जाए जिससे कि पर्यावरण को कोई नुकसान ना पहुंच सके। एजेंडा 21 का मतलब क्या है कि भाई आप देखना है, यहाँ पर ध्यान से देखना, जैसे कि एक्चुअल में होता क्या है, अभी विकास के नाम पे, ठीक है, पैसा कमाने के नाम पे हमारे शहरों में देखो आप, देश में देखो, मतलब पृथ्वी पर मतलब कई तरह तरह के ऐसे ऐसे फैक्ट्री लग रहे हैं जो पर्यावरण को प्रदूषित कर रहे हैं। तो एजेंडा 21 का कहने का तात्पर्य यही था कि भाई आर्थिक विकास के लिए ऐसा तरीका अपनाओ कि जिससे पर्यावरण को किसी भी प्रकार का कोई नुकसान ना पहुंचे, और अगर नुकसान भी पहुंचे ना तो बहुत ही कम मात्रा में पहुंचे। तो ये है हमारा एजेंडा 21। एजेंडा 21 का मतलब ही हो गया कि आर्थिक विकास के लिए ऐसा तरीका अपनाया जाए जिससे कि पर्यावरण को कोई नुकसान ना पहुंचे। अब देखो एजेंडा 21 का जो मुख्य मुख्य जो मेन मेन जो पॉइंट्स है, इसका जो मुख्य बिंदु है क्या है, देखो यहां पर मैं आपको एक करके समझा देता हूं। पहला क्या है कि वनों की कटाई को कम करना, वन का कटाई कम से कम हो, ग्रामीण क्षेत्रों में सतत विकास की शुरुआत हो, जैव विविधता का संरक्षण, महासागरों और समुद्रों के प्रदूषण में कमी, जहरीले रसायनों का उचित प्रबंधन उचित प्रबंधन। इसमें पर्यावरण के बारे में आगे आने वाली योजनाओं का उल्लेख है, आगे आने वाली जो भी योजना है तो उसका भी उल्लेख है। यह एजेंडा पारिस्थितिकी विनाश एवं आर्थिक असमानता दूर करने के लिए विभिन्न कार्यक्रमों का उल्लेख करता है। ठीक है, जैसे पारिस्थितिकी विनाश जैसे हो रहा है या फिर आर्थिक असमानता जो है इसको दूर करने के लिए विभिन्न कार्यक्रम किस प्रकार से हो, क्या हो क्या नहीं हो, इसका उल्लेख करता है। इसके बाद देखो हमारे पास अगला जो क्वेश्चन है क्या है, ओजोन परत क्या है। ओजोन परत में छिद्र के लिए उत्तरदायी कारणों का वर्णन कीजिए। पहले बात करते हैं भाई ओजोन। तो ओजोन ऑक्सीजन का एक समस्थानिक है। ओजोन ऑक्सीजन के तीन परमाणुओं से बना है। ओजोन का सूत्र O3 होता है। भाई O3 को आप ऐसे लिखना, O लिखना ऐसे, O3 को लिखना थोड़ा नीचे, O3, इसको आप ऐसे लिखना O3, ठीक है, O3 होता है।
यह पृथ्वी के चारों ओर एक सुरक्षा छतरी की तरह पाई जाती है और पृथ्वी की ओर आने वाली पराबैंगनी किरणों को रोक लेती है। और ये जो पराबैंगनी किरणें हैं भाई बहुत ही खतरनाक होती है, जिसके कारण ही कैंसर होता है। तो ये जो ओजोन परत है क्या करता है, एक छतरी का काम करता है, एक सुरक्षा कवच का काम करता है, जो सूर्य से आने वाले पराबैंगनी किरणों को रोक लेते हैं और पृथ्वी तक आने नहीं देते हैं। लेकिन अभी इस प्रकार का प्रदूषण हो रहा है भाई कि यहाँ पर ओजोन परत में धीरे धीरे छिद्र हो रहे हैं और जो पराबैंगनी किरणें हैं ये पृथ्वी पर आ रहे हैं और तरह तरह के भाई यहाँ पर रोग भी हो रहे हैं। तो ओजोन परत में छिद्र के लिए निम्नलिखित कारण उत्तरदायी है। चलिए पहला पॉइंट देखिए। पहला पॉइंट कि ओजोन परत में छिद्र होने का मुख्य कारण है सी एफ सी गैस, यानी क्लोरोफ्लोरोकार्बन। जैसे कि हमारा जो फ्रिज हो गया, रेफ्रिजरेटर, फ्रिज जिसमें हम लोग ठंडा उंडा रखते हैं, बियर वेयर रखते हैं, ठीक है। <laughs> तो जो फ्रिज होता है तो फ्रिज से भाई सी एफ सी गैस निकलता है, यानी कि क्लोरोफ्लोरोकार्बन निकलता है, जो ओजोन परत में छिद्र छिद्र कर देता है, जो ओजोन परत में क्या करता है, छिद्र कर देता है। अगला है कि वृक्षों की अंधाधुंध कटाई से भी ओजोन परत क्षय हो रहा है। वृक्षों की अंधाधुंध कटाई, वृक्षों की कटाई से पर्यावरण में ऑक्सीजन की मात्रा कम होने लगती है, जिससे ओजोन गैस के अणुओं का निर्माण कम हो जाता है और ओजोन परत में भाई छिद्र भी होने लगते हैं। इसके बाद इसके बाद अगला पॉइंट देखो। अगला पॉइंट है कि मोटर गाड़ियों तथा कल कारखानों से निकलने वाले धुएं में कार्बन मोनोऑक्साइड के अलावा सल्फर डाइऑक्साइड, नाइट्रोजन के ऑक्साइड आदि होते हैं जो ओजोन परत को क्षति पहुंचाते हैं। अंतरिक्ष यानों से नाइट्रोजन के ऑक्साइड उत्पन्न होते हैं जो ओजोन परत को नष्ट करते हैं। नाभिकीय विस्फोट से भी ओजोन परत नष्ट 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 होते हैं, नष्ट होते हैं ऐसा लिख दो, नष्ट होते हैं। ज्वालामुखी विस्फोट से भी ओजोन परत क्षय होता है, ठीक है। तो ये सब देखो कितना सारा कारण है जिसके चलते ओजोन परत का राम नाम सत्य हो रहा है। इसके बाद अगला प्रश्न है वैश्विक ताप वृद्धि, जिसको बोलेंगे ग्लोबल वार्मिंग। तो वैश्विक ताप में वृद्धि से आप क्या समझते हैं? वैश्विक ताप में वृद्धि के किन्हीं चार कारणों को लिखिए। तो वैश्विक ताप वृद्धि, जिसको इंग्लिश में ग्लोबल वार्मिंग बोला जाता है, इसका आंसर देखो कि वर्तमान समय में विश्व का तापमान दिन प्रतिदिन तेजी से बढ़ता जा रहा है, जिसे वैश्विक ताप वृद्धि कहते हैं। विश्व का तापमान बढ़ने से धरती के जीवन के लिए खतरा उत्पन्न हो सकता है। मतलब दिन प्रतिदिन क्या हो रहा है भाई, पूरे विश्व का जो ताप है ना, जो टेम्परेचर है, बढ़ रहा है, इसी को वैश्विक ताप वृद्धि बोलते हैं। इसके क्या क्या कारण है, चलिए हम लोग एक एक करके इसके कारणों को देख लेते हैं। देखिए पहला कारण क्या है कि यह कार्बन डाइऑक्साइड, मीथेन और हाइड्रोफ्लोरोकार्बन आदि गैसों के पर्यावरण में वृद्धि से उत्पन्न होता है। यानी पर्यावरण में भाई कार्बन डाइऑक्साइड गैस बढ़ रहे हैं, मीथेन गैस बढ़ रहे हैं, हाइड्रोफ्लोरोकार्बन गैस बढ़ रहे हैं। आप यहाँ पर क्लोरोफ्लोरोकार्बन भी लिख सकते हो, क्लोरोफ्लोरोकार्बन, ठीक है, क्लोरोफ्लोरोकार्बन। तो ये सब जो गैसें हैं जो पर्यावरण में इसका वृद्धि हो रहा है, जिसके चलते यहाँ पर भाई हमारा ग्लोबल वार्मिंग हो रहा है, ठीक है। अब ये हाइड्रोफ्लोरोकार्बन जो है ना, इसको शॉर्टकट में हम लोग बोलेंगे एच एफ सी, और ये जो क्लोरोफ्लोरोकार्बन है इसको शॉर्टकट में बोलते हैं सी एफ सी। याद रखना ये सब चीज। वनों की अत्यधिक कटाई भी इसका एक कारण है, पर्यावरण का अत्यधिक दोहन भी इसका एक कारण है, गाड़ी और कल कारखानों के धुएं भी इसका एक कारण है, ग्रीन हाउस गैस जो है, ग्रीन हाउस गैस में जितने भी गैस शामिल है सभी इसके कारण है। इसके बाद अगला जो प्रश्न है भाई देख लो क्या है कि वैश्विक पर्यावरण पर मंडराते किन्हीं चार खतरों को बताइए, या फिर आज के वैश्विक पर्यावरण को नुकसान पहुंचाने वाले किन्हीं तीन खतरों का विश्लेषण कीजिए। कौन कौन सा खतरा अभी हमारे ऊपर मंडरा रहा है, पूरे विश्व के पर्यावरण पर कौन कौन सा खतरा मंडरा रहा है जो पूरे विश्व के लोगों के लिए भाई नुकसानदेह है। सबको नुकसान इससे होगा, ऐसा नहीं कि केवल भारत के लोगों को, पूरे विश्व के लोगों को। देखो पहला है ओजोन परत में छेद होना, दूसरा है ग्लोबल वार्मिंग, तीसरा है अंटार्कटिका महादेश के बर्फ का पिघलना, अगला है कि उपजाऊ जमीन एक बड़े हिस्से की उर्वरा शक्ति का कम होना। भाई पहले जिस खेत में, जिस जगह पर बहुत ही अधिक मात्रा में फसल उपजाया जाता था, अभी नहीं हो रहा है उसे, क्योंकि उसका उपजाऊ शक्ति, उर्वरा शक्ति जो है ना कम हो चुका है। अगला प्रश्न देखो भाई क्या है कि पर्यावरण की सुरक्षा के लिए आप क्या सुझाव देते हैं, या फिर पर्यावरण के संरक्षण के लिए आप क्या सुझाव देते हैं, जो भी है आप यहाँ पर बताओ। देखो पहला क्या है सुझाव कि जंगलों की कटाई पर रोक लगाकर और अधिक से अधिक पेड़ लगाकर, जो जंगल का जो कटाई हो रहा है भाई इसके ऊपर रोक लगा दो और अधिक से अधिक पेड़ लगा दो, जिससे पर्यावरण का संरक्षण होगा। आगे है कि ऊर्जा के वैकल्पिक साधनों का उपयोग कर, जैसे वायु ऊर्जा, सौर ऊर्जा इत्यादि का प्रयोग कर, सौर ऊर्जा का प्रयोग करो भाई, प्रदूषण भी नहीं फैलेगा। प्राकृतिक संसाधनों का न्यायपूर्ण एवं सीमित दोहन, उसका भाई एकदम एक अच्छे तरीके से हम लोग जिस प्रकार का देखो भाई एक संसाधन जो होता है ना, संसाधन का अगर सही ढंग से अगर यूज नहीं करेंगे तो आने वाली पीढ़ियों के लिए बहुत ही खतरा वाला यहाँ पर हो जाएगा, क्योंकि उन लोगों को फिर संसाधन मिलेगा नहीं। इसलिए हमें जो भी संसाधनों का यूज, यूज करना है एकदम नया न्यायपूर्ण तरीके से और सोच समझ कर करना है। हानिकारक रसायनों एवं उर्वरों क्या उर्वरकों का सीमित उपयोग करना है। जो भी रासायनिक, जो भी हानिकारक रसायन है, जो उर्वरक है, यानी सार, डीएपी, यूरिया, ये सब जो है, ये सब का हमें सीमित उपयोग करना है। ये फोर्थ पॉइंट है। फिफ्थ पॉइंट है, फैक्ट्री से निकलने वाले कूड़े कचरों को पानी या जहां तहां नहीं फेंकना चाहिए, बल्कि इसके लिए एक निश्चित जगह होना चाहिए। जो फैक्ट्री और या फिर जो कारखाना वगैरह से जो भी कूड़ा कचरा निकलता है उसको पानी में या फिर जहां तहां नहीं फेंकना चाहिए, बल्कि इसके लिए एक अच्छा जगह होना चाहिए। इसके बाद अगला जो प्रश्न है भाई क्या है कि उन्नीस सौ सत्तानवे के क्योटो सम्मेलन पर एक संक्षिप्त निबंध लिखिए, या फिर क्योटो प्रोटोकॉल के अंतर्गत, ठीक है, या फिर पर्यावरण के मसले पर भारत के पक्ष का क्योटो प्रोटोकॉल के अंतर्गत वर्णन कीजिए, ऐसे पूछा जा सकता है, या फिर पर्यावरण के मसले पर भारतीय पक्ष की विवेचना कीजिए। तो चलिए देख लेते हैं भाई क्वेश्चन कैसे भी पूछा जाए, आंसर आपका एक ही होगा।
आंसर है कि गाड़ी और उद्योगों से निकलने वाले धुएं तथा घरेलू उपकरणों से निकलने वाले सीएफसी गैसों ने वातावरण में कार्बन डाइऑक्साइड की मात्रा में अत्यधिक वृद्धि की है। इस कारण वैश्विक तापमान में लगातार वृद्धि हो रही है। ये जो सीएफसी गैस है, कार्बन डाइऑक्साइड गैस है, अभी मैंने बताया एचएफसी गैस जो है, ये सबसे क्या हो रहा है भाई, आ, जो ग्लोबल वार्मिंग है, जो वैश्विक तापमान जो है वो वृद्धि धीरे धीरे होते जा रहा है। इसी संदर्भ में जापान के क्योटो शहर में 1 दिसंबर से 10 दिसंबर उन्नीस सौ सत्तानवे तक जलवायु परिवर्तन विषय पर अंतर्राष्ट्रीय सम्मेलन हुआ, जिसमें विश्व के 160 देशों के प्रतिनिधियों ने भाग लिया। जलवायु परिवर्तन पर होने वाला यह तीसरा अंतर्राष्ट्रीय सम्मेलन था। ठीक है, तो ये देखो, ये जो सम्मेलन है कहाँ हुआ था, तो जापान के क्योटो शहर में हुआ था, इसलिए इसका नाम है क्योटो सम्मेलन। ठीक है, जलवायु परिवर्तन पर होने वाला यह तीसरा अंतर्राष्ट्रीय सम्मेलन था। इस सम्मेलन की उपलब्धि यह रही कि पृथ्वी के ताप में नियंत्रण, आ, हो रही वृद्धि तथा जलवायु परिवर्तन पर रोक लगाने के लिए एक ऐतिहासिक समझौते पर सहमति बनी, जिसमें बड़ी संख्या में, जिसमें बड़ी संख्या में राष्ट्रों ने हस्ताक्षर किया। क्योटो प्रोटोकॉल पर 11 दिसंबर उन्नीस सौ सत्तानवे को हस्ताक्षर हुए। क्योटो प्रोटोकॉल, इस प्रोटोकॉल से संबंधित महत्वपूर्ण तथ्य निम्नलिखित है। क्या है भाई, देख लो। तो पहला है भाई यहाँ पर देखो कि क्योटो प्रोटोकॉल एक अंतर्राष्ट्रीय समझौता है। इसके अंतर्गत औद्योगिक देशों के लिए ग्रीन हाउस गैसों के उत्सर्जन को कम करने के लक्ष्य निर्धारित किए गए हैं। जो भी ग्रीन हाउस गैस जो, जो मतलब फैक्ट्री वगैरह से जो निकलता है उसको कैसे कम किया जाए, इसका भी निर्धारण हुआ है। प्रोटोकॉल में यह भी माना गया है कि कार्बन डाइऑक्साइड, मीथेन और हाइड्रोफ्लोरोकार्बन जैसी कुछ गैसों के कारण वैश्विक ताप वृद्धि होती है। जाहिर सी बात है, शुरू से मैं तो आप बता रहा हूँ जो ग्लोबल वार्मिंग जो बढ़ रहा है किसके कारण, तो carbon dioxide, methane, H F C, C F C, ये सब गैसों के कारण। इसके बाद है कि यह भी कहा गया है कि वैश्विक ताप वृद्धि की परिघटना में विश्व का तापमान बढ़ता है और पृथ्वी के जीवन के लिए खतरनाक हो सकती है। इस समझौते में विकासशील देशों पर कोई उत्सर्जन प्रतिबंध नहीं लगाया गया है। जो विकासशील देश है उसके ऊपर कुछ भी यहाँ पर ऐसा कोई उत्सर्जन प्रतिबंध नहीं लगाया गया है। समझौते में यह व्यवस्था की गई कि जो देश समझौते का उल्लंघन करेंगे उन्हें जुर्माना देना होगा तथा यह राशि स्वच्छ विकास कोष में जमा की जाएगी। यहाँ पर जो भी मतलब मुद्दा था, जो भी बताया गया, अगर कोई भी इसका अगर उल्लंघन करता है, जो नहीं मानेगा तो उसको जुर्माना लगेगा और ये जुर्माना स्वच्छ विकास कोष में जमा हो जाएगा। इसके बाद अगला जो प्रश्न है क्या है कि मूलवासी लोगों और उनके अधिकारों के बारे में लिखिए। तो देखिए क्या है इसका आंसर। संयुक्त राष्ट्र संघ के अनुसार मूलवासी ऐसे लोग होते हैं जो किसी देश में बहुत दिनों से रहते चले आ रहे हैं। वही वन मूलवासी जो मतलब किसी भी मतलब जगह पर, किसी भी देश में बहुत दिनों से रहते चले आ रहे हैं। विश्व के अनेक देशों में कुछ ऐसे लोग पाए जाते हैं जो वहां शताब्दियों से वास कर रहे हैं, अपनी पुरानी सभ्यता और संस्कृति को बनाए हुए हैं तथा आधुनिक सभ्यता या जीवन शैली की दृष्टि से बहुत पिछड़े हुए हैं। उनकी अलग पहचान की जा सकती है। उनकी संख्या बहुत थोड़ी है, इसलिए वे देश के अन्य समुदायों के क्या है, शासनाधीन रहते हैं, मतलब कोई दूसरे समुदाय के शासन के अंतर्गत रहते हैं, मतलब समझो कि किसी के गुलाम में रहते हैं, ठीक है, शासनाधीन रहते हैं। ये बात हो गया।
मूलवासियों के अधिकार निम्नलिखित है। पहला है क्या, देख लो कि विश्व में मूलवासियों को बराबरी का दर्जा प्राप्त हो, ठीक है। यहाँ पर क्या है भाई, देख लो इस चीज को आप अच्छे से देखो। मूलवासियों के अधिकार निम्नलिखित है, ये मतलब होना चाहिए। मूलवासियों को अपनी स्वतंत्रता पहचान, पहचान रखने वाले समुदाय के रूप में जाना जाए। मूलवासियों के आर्थिक संसाधनों का अत्यधिक दोहन न किया जाए। देश के विकास होने वाला लाभ मूलवासियों को भी मिलना चाहिए। मतलब देश जो भी मतलब देश के विकास होने के लिए जो भी लाभ है वो मूलवासी को भी मिलना चाहिए। इनके संसाधनों का अधिक से अधिक उपयोग ना होना चाहिए, इनका भी पहचान होना चाहिए, ठीक है, इनको भी बराबरी का दर्जा मिलना चाहिए, ये सब बोला गया है। इसके बाद अगला प्रश्न है भाई वेरी इंपॉर्टेंट कि पृथ्वी सम्मेलन क्या था, यह सम्मेलन कितना लाभप्रद सिद्ध हुआ, स्पष्ट कीजिए। या फिर उन्नीस सौ बानवे के पृथ्वी सम्मेलन के किन्हीं तीन परिणामों का वर्णन कीजिए, या फिर उन्नीस सौ बानवे के पृथ्वी सम्मेलन पर एक संक्षिप्त टिप्पणी लिखिए। तो देख लो भाई यहाँ पर ये पृथ्वी सम्मेलन क्या है और इसके बारे में जानते हैं, देखो ध्यान से। पृथ्वी सम्मेलन तो सन उन्नीस सौ बानवे में ब्राजील के रियो डी जेनेरियो शहर में विश्व के एक सौ बहत्तर देशों ने पृथ्वी सम्मेलन का आयोजन किया गया था। इसके बाद सन 2002 में दक्षिण अफ्रीका के शहर जोहान्सबर्ग में पृथ्वी सम्मेलन का आयोजन करके संसार के सभी राष्ट्रों को पर्यावरण संरक्षण पर ध्यान आकर्षित करने के लिए जोर दिया गया था। एक हुआ था उन्नीस सौ बानवे में ब्राजील के रियो डी जेनेरियो शहर में, एक हुआ है 2002 में दक्षिण अफ्रीका के शहर जोहान्सबर्ग में, ठीक है। इसका मन मकसद क्या था कि भाई पर्यावरण का संरक्षण किस प्रकार से हो, ठीक है। इसके क्या क्या परिणाम है, चलो मैं आपको एक करके समझाता हूं। पहला देखो तो इस सम्मेलन ने पर्यावरण के संरक्षण के प्रति सभी देशों को जागरूक किया, सभी देशों को बताया भाई पर्यावरण का हमें संरक्षण करना चाहिए। पृथ्वी सम्मेलन क्योटो प्रोटोकॉल और पेरिस समझौता हुआ। इसके बाद जो क्योटो प्रोटोकॉल भी होता है और पेरिस समझौता भी होता है। और फिर क्या है कि रियो डी जेनेरियो शिखर सम्मेलन के दौरान एजेंडा 21 को भी अपनाया गया था। उसके बाद क्या होता है भाई यहाँ पर एजेंडा 21 को भी यहाँ पर अपनाया गया था। भूमंडलीकरण चैप्टर का very very important subjective questions कराने वाला हूँ, तो चलिए स्टार्ट करते हैं और एक एक करके हर एक क्वेश्चन को देख लेते हैं। देखिए ये जो हमारा भूमंडलीकरण है इसका और एक नाम है, इसको हम लोग वैश्वीकरण के नाम से भी जानते हैं। तो आप या तो वैश्वीकरण बोलिए या फिर भूमंडलीकरण बोलिए, दोनों का मतलब सेम टू सेम है। तो चलिए सबसे पहले हम लोग इसी के डेफिनेशन से हम लोग इस चैप्टर को स्टार्ट करते हैं कि आखिर में भूमंडलीकरण या फिर वैश्वीकरण मतलब होता क्या है। देख लीजिए यहाँ से हमें कुछ इस प्रकार का क्वेश्चन मिलेगा और भाई क्वेश्चन कई तरीके से पूछा जा सकता है, बट आंसर भाई हमारा एक ही होगा, टेंशन आप लोग मत लो। देखिए यहाँ पर क्वेश्चन क्या है कि वैश्वीकरण क्या है, वैश्वीकरण के किन्हीं दो गुण और दोषों को बताइए, या फिर वैश्वीकरण के किन्हीं तीन तीन सकारात्मक तथा नकारात्मक परिणामों का वर्णन कीजिए, या फिर वैश्वीकरण के किन्हीं तीन हानियों का विश्लेषण कीजिए। भाई क्वेश्चन किसी भी तरीके से दिया जा सकता है, टेंशन मत लो।
देखो पहले तो बात करेंगे भाई वैश्वीकरण मतलब होता क्या है। तो देखिए वैश्वीकरण का मतलब होता है कि जब देश की अर्थव्यवस्था को विश्व की अर्थव्यवस्था के साथ जोड़ा जाता है तो इसे वैश्वीकरण कहते हैं। अर्थात बाहर की कंपनियां आकर भारत में व्यापार कर सके और भारत की कंपनियां बाहर जाकर व्यापार कर सके, इसी को हम लोग वैश्वीकरण बोलते हैं। जैसे मान के चलिए भाई एक कोई कंपनी है, ये जो कंपनी है ये भारत की है, तो ये जो कंपनी है ये बाहर जाकर यानी विदेशों में व्यापार करेंगे और विदेशों की कंपनी अगर आकर भारत में व्यापार करते हैं तो ये जो प्रक्रिया है इसी को बोला जाएगा वैश्वीकरण। यानी यहाँ पर होता क्या है कि हमारे देश का जो अर्थव्यवस्था है वह विश्व की अर्थव्यवस्था के साथ जोड़ा जाता है। तो ये जो प्रक्रिया है भाई इसी को क्या बोलेंगे, वैश्वीकरण। बात समझ में आया? देखिए सिंपल से यहाँ पर मैं आपको एक एग्जांपल देता हूँ। जैसे कि मान के चलिए हमारा टाटा कंपनी है, ठीक है, भारत का है, ये बाहर जाकर विदेशों में अपना फैक्ट्री लगाया और वहाँ पर अपना कारोबार कर रहा है। तो यही चीज़ है वैश्वीकरण। यानी भारत की जो कंपनियां हैं वह विदेशों में जाकर व्यापार करेगी और विदेश की जो कंपनियां हैं वह भारत में आकर अगर व्यापार करती है तो ये जो प्रक्रिया है इसी प्रक्रिया को बोला जाता है वैश्वीकरण। आगे देखो, अब हम लोग बात करेंगे वैश्वीकरण के गुण कि वैश्वीकरण का क्या-क्या गुण है। तो पहला देखो कि वैश्वीकरण के कारण एक देश से दूसरे देश की यात्रा करना आसान हो गया है, कि एक देश से आप दूसरे देश का यात्रा करो बहुत ईजी है। वैश्वीकरण के कारण अंतर्राष्ट्रीय निवेश बढ़ा है, जो किसी भी देश के आर्थिक विकास के लिए बहुत महत्वपूर्ण है। जो अंतर्राष्ट्रीय निवेश है भाई ये इसमें इंक्रीज हुआ है, जो किसी भी देश के विकास के लिए बहुत ही जरूरी है। आगे देखो अगला पॉइंट क्या है। अगला है कि वैश्वीकरण के कारण देश के भीतर न केवल घरेलू कंपनियां बल्कि कई विदेशी कंपनियां भी हैं। आज यदि आप एक उत्पाद खरीदना चाहते हैं तो आपके पास बहुत सारे विकल्प हैं, आप किसी विदेशी कंपनी का भी उत्पाद खरीद सकते हैं। जैसे एक चीज़ आप देखना कि जैसे चाइना का जो सामान है, जैसे हमारे देश में चाइना का बहुत सारा सामान मिलता है, और आप एक चीज़ गौर करना, भले चाइना का सामान ना टिके लेकिन इसका दाम बहुत ही कम होता है। एक कहावत भी है कि चले तो चांद तक, नहीं तो शाम तक भी नहीं, तो वही है चाइना का सामान। बट यहाँ पर एक ऑप्शन तो हमें मिल रहा है ना भाई कि अगर हमारे पास कम पैसा है, सबका बस का बात थोड़े नहीं कि आईफोन खरीद ले, तो भाई एंड्रॉयड सेट चला रहा है ना, एंड्रॉयड सेट चला रहा है, कितने तरीके से है, आप लावा का ले लीजिए, पोको का ले लीजिए, रियलमी का लीजिए, रेडमी का लीजिए, सैमसंग का लीजिए, कितना सारा है, आप कोई सा भी ले सकते हो। बस वही चीज़, मतलब बहुत सारा ऑप्शन है यहाँ पर आपके पास। वैश्वीकरण के कारण लोगों के जीवन स्तर में भी वृद्धि हुई है, लोगों का जो, आ, जो लाइफ का लेवल है, जीवन स्तर जो है उसमें भी इंक्रीज हुआ है। वैश्वीकरण से देशों के बीच व्यापार बढ़ा, देशों के बीच जो व्यापार है व्यापार भी बढ़ा है। जो जीडीपी है, सकल घरेलू उत्पाद, ठीक है, ग्रोथ डोमेस्टिक प्रोडक्शन जो है, इसमें भी इंक्रीज इंक्रीमेंट हुआ है, ये भी इंक्रीज हुआ है। वैश्वीकरण से गरीबी में कमी हुई है, इससे गरीबी में कमी हुई। वैश्वीकरण से रोजगार उत्पादन में वृद्धि हुई है, इसमें रोजगार और उत्पादन दोनों में वृद्धि हुई है। वैश्वीकरण के कारण ही विश्व के विभिन्न देशों की समस्याओं का हल हुआ है, जिनमें गरीबी, अशिक्षा, शांति, सुरक्षा एवं बेरोजगारी आदि मुख्य है। अब वैश्वीकरण के दोष क्या क्या है भाई, चलो एक एक करके हम लोग इसके दोष को देखते हैं। पहला देखो, वैश्वीकरण के कारण करोड़ों लोग एक देश से दूसरे देश की यात्रा करते हैं। यही कारण है कि कोरोना वायरस आज दुनिया भर में फैल गया है। भविष्य में आगे भी कोई नया वायरस इसी प्रकार से फैल सकता है। वैश्वीकरण के कारण ही भाई हमारा क्या हुआ, कोरोना वायरस जो भी हाल फिलहाल में आया था उसके फैलने का कारण क्या था, यही यही था, ठीक है, यही था हमारा वैश्वीकरण। चलो आगे देखो, इसके बाद हम लोग आगे देखें, अगला पॉइंट देखो क्या है। इसमें क्या है कि कुछ लोग मानते हैं कि वैश्वीकरण से धनी देश और धनी हो गए हैं, जबकि गरीब देश और गरीब हो गए हैं। ये भी एक वैश्वीकरण कहानी है। वैश्वीकरण के कारण आज शिक्षक एक छात्र के संबंध समाप्त हो रहे हैं, मतलब जो टीचर स्टूडेंट का जो रिलेशन है ये धीरे धीरे खत्म हो रहा है, और ये जाहिर सी बात है और ये सही बात है। इसके बाद आगे देखो भाई, आगे हमारे पास क्या है कि भारत में शिक्षा के क्षेत्र में अंग्रेजी का इतना प्रचलन हो गया है कि अन्य भाषाओं के अस्तित्व पर संकट खड़ा हो गया है। जाहिर सी बात है भाई, अगर आपको इंग्लिश नहीं आता है ना तो आप ही मतलब खुद में खुद क्या करोगे, अजीब टाइप का महसूस करोगे कि भाई हमें तो कुछ आता ही नहीं है। तो ये चीज़ है यहाँ पे। बालकों में इंटरनेट के बढ़ते प्रयोग के कारण उनका सांस्कृतिक विकास बाधित हो रहा है। एक चीज़ आप गौर करना, जब से इंटरनेट अगर एक्चुअल में बोला जाए तो जब से फोर जी आ गया है ना, सबके हाथों में आपको मोबाइल देखने को मिलेगा। यानी जब से जियो आ गया है, आप ऐसे बोल सकते हो, जब से जियो आ गया है सबके हाथ में आप फ़ोन देख लीजिए। पहले के टाइम में जब हम लोग छोटे थे तो भाई क्या होता था कि चलो हम लोग मोबाइल नहीं ना था, कई तरह के हम लोग खेल खेलते थे। लेकिन आजकल के छोटे छोटे बच्चों का भाई कोई खेल नहीं। माँ है, पिताजी है, देख रहे हैं कि बच्चा रो रहा है, लो बेटा फ़ोन देख लो, कार्टून देख लो, मोटू पतलू देख लो, ये देख लो, वो देख लो, बस बच्चा स्क्रॉल कर रहा है, देख रहा है। तो पूरा संस्कृति यहाँ से, सांस्कृतिक का जो विकास है भाई वो बाधित हो रहा है। इसके बाद आगे देखो अगला पॉइंट क्या है, वैश्वीकरण के कारण दूरस्थ शिक्षा का प्रचलन बढ़ा है, जिससे शिक्षा के व्यापारीकरण को बल मिला एवं शिक्षा आज ज्ञान प्रदान करने की जगह पैसा कमाने का साधन बन गई है। सही, जाहिर सी बात है भाई, शिक्षा क्या हो गया अभी के टाइम में, मतलब पैसा कमाने का एक साधन बन गया है। इसके बाद हमारा अगला जो क्वेश्चन है क्या है भाई कि वैश्वीकरण का अर्थ बताइए, वैश्वीकरण के आलोचक इसके विरुद्ध क्या तर्क देते हैं, या फिर क्वेश्चन ऐसे पूछा जा सकता है कि वैश्वीकरण क्या है, किन आधारों पर इसकी आलोचना की गई है। तो वैश्वीकरण का जो डेफिनेशन है क्या है अभी मैंने आपको बता दिया, ठीक है। जब देश की अर्थव्यवस्था को विश्व की अर्थव्यवस्था के साथ जोड़ा जाता है तो इसे वैश्वीकरण कहते हैं, तो मैंने आपको बता दिया। चलो भाई देखो आलोचक क्या क्या तर्क देते हैं, तो इसमें देखो दो प्रकार का आलोचक है। एक तो वामपंथी आलोचक के अनुसार जो है देख लो, पहला देखो वामपंथी राजनीतिक रुझान रखने वालों का तर्क है कि मौजूदा वैश्वीकरण धनी को और धनी और गरीब को और ज़्यादा गरीब बनाती है। यहाँ पर बोला जा रहा है कि जो धनी आदमी है वो और धनी बन रहे हैं और जो गरीब है वे और गरीब बन रहे हैं।
इसके बाद है कि इनका मानना है कि राज्य के कमजोर होने से गरीबों के हितों की रक्षा करने की क्षमता में कमी आई है। हितों लिखने पर एक अनुस्वर दे देना, ठीक है। और जो दक्षिणपंथी आलोचक है उसके अनुसार, तो दक्षिणपंथी आलोचक इसके राजनीतिक, आर्थिक और सांस्कृतिक प्रभावों को लेकर चिंतित है। जो दक्षिणपंथी है तो भाई इन, देखो भाई मैंने शुरू में ही बोला कि सांस्कृतिक के पर, सांस्कृतिक में प्रभाव पड़ रहा है, राजनीतिक में प्रभाव पड़ रहा है, आर्थिक प्रभाव पड़ रहा है, ये सब चीज़ों को इन्हें राज्य के कमजोर होने की चिंता है। इनको लग रहा है कि राज्य जो है, राज्य बोलते हैं यहाँ पर एक देश, यहाँ पर देश का बात हो रही है, जो देश है ये कमजोर पड़ रहे हैं, ये चिंता है। सांस्कृतिक संदर्भ में इनकी चिंता है कि वैश्वीकरण से लोगों की परंपरागत संस्कृति की हानि होगी, ठीक है। यहाँ पर जैसे कि यहाँ पर एक अनुस्वर दे देना, लोगों की क्या है, परंपरागत संस्कृति की हानि होगी, ये चीज़ आप बोल सकते हो यहाँ से। इसके बाद आगे देखो, आगे हमारे पास क्या है भाई, अगला जो क्वेश्चन है कई तरीके से पूछा जा सकता है कि वैश्वीकरण के आर्थिक पक्ष से आप क्या समझते हैं, या फिर आर्थिक वैश्वीकरण के समर्थकों द्वारा दिए गए किन्हीं दो तर्कों की व्याख्या कीजिए, या फिर वैश्वीकरण के किन्हीं चार आर्थिक परिणामों की व्याख्या कीजिए, या फिर वैश्वीकरण के आर्थिक प्रभावों का संक्षेप में वर्णन कीजिए। तो कई तरीकों से क्वेश्चन हमारा पूछा जा सकता है। तो चलिए देख लेते हैं इसके आंसर को कि इसका आंसर हमारा क्या होगा। तो देखो भाई क्या है कि वैश्वीकरण के आर्थिक प्रभावों को मुख्य रूप से दो भागों में बांटा गया है, एक वैश्वीकरण के सकारात्मक आर्थिक प्रभाव और दूसरा वैश्वीकरण के नकारात्मक आर्थिक प्रभाव। माने एक हमारा पॉजिटिव वाला है, एक पॉजिटिव इफेक्ट वाला है और एक नेगेटिव इफेक्ट वाला है। तो सकारात्मक जो आर्थिक प्रभाव है, जो पॉजिटिव वाला है, इसमें देखो क्या क्या है। तो इसमें जो सबसे पहला जो पॉइंट है हमारा क्या है, आप देख सकते हो कि वस्तुओं के व्यापार में वृद्धि। वैश्वीकरण के कारण संपूर्ण विश्व में वस्तुओं के व्यापार में वृद्धि हुई है। अलग-अलग देशों ने अपने यहाँ होने वाले आयात पर लगने वाले प्रतिबंधों को कम किया है, मतलब जो भी मतलब पहले जो रिस्ट्रिक्शन था उस चीज़ को हटा दिया है। पूंजी के प्रवाह में वृद्धि, देखो पहला है वस्तुओं के व्यापार में वृद्धि, ये था हमारा एक पॉइंट। दूसरा है पूंजी के प्रवाह में वृद्धि, ठीक है। तो वैश्वीकरण के कारण संपूर्ण विश्व में पूंजी में वृद्धि हुई है। अब धनी देश के निवेशकर्ता अपने धन का अपने देश के स्थान पर कहीं और निवेश कर सकते हैं, विशेषकर विकासशील देशों में जहां उन्हें अधिक लाभ प्राप्त होगा। अब जिनके पास भाई पूंजी है, पैसा है, वो तो अपने देश में जो बिजनेस कर रहे हैं कर रहे हैं। अगर उसके पास ज़्यादा पैसा है तो वो वैसे देश को चुनेंगे जो विकासशील है, जहाँ से उनको ज़्यादा लाभ हो, तो वहाँ पे जाके फिर से वहाँ पे अपना पैसा को निवेश करेंगे। ये एक चीज़ आप लोग यहाँ से बोल सकते हो। उसके बाद है देखो कि विचारों के समक्ष राष्ट्र की सीमाओं की बाधा नहीं, यानी वैश्वीकरण के कारण अब विचारों के समक्ष राष्ट्र की सीमाओं की बाधा नहीं रही। इंटरनेट और कंप्यूटर से जुड़ी सेवाओं का विस्तार, विस्तार इसका एक उदाहरण है। भाई किसी से कुछ भी हम कनेक्ट कर सकते हैं, कोई सीमा, कोई बाउंडेड चीज़ यहाँ पर नहीं है, ठीक है। आगे देखो, इसके बाद अगला क्या है कि व्यक्तियों के आवागमन में वृद्धि, मतलब व्यक्ति एक जगह से दूसरे जगह तक आ रहे, एक देश से दूसरे देश तक जाइए, कोई प्रॉब्लम नहीं है। तो ये एक चीज़ आप यहाँ पर बोल सकते हो कि वैश्वीकरण के कारण एक देश से दूसरे देश में लोगों के आवागमन में वृद्धि हुई है, एक देश के लोग दूसरे देश में काम धंधा कर रहे हैं। आर्थिक समृद्धि का बढ़ना, वैश्वीकरण के कारण लोगों की आर्थिक समृद्धि बढ़ी है और खुलेपन के कारण अधिकाधिक जनसंख्या की खुशहाली बढ़ती है, ये चीज़ आप यहाँ पर बोल सकते हो।
इसके बाद आगे देखो, पारंपरिक जुड़ाव का बढ़ना। आर्थिक वैश्वीकरण से लोगों में पारंपरिक जुड़ाव बढ़ रहा है, जुड़ाव भी बढ़ रहा है। अब देखो नकारात्मक जो इफेक्ट है, जो नेगेटिव इफेक्ट है, इसको देखो क्या है, जनता का विभाजन। आर्थिक वैश्वीकरण के कारण संपूर्ण विश्व में जनता का विभाजन बहुत तेजी से हो रहा है। मतलब इसमें बोल रहा है कि इसमें क्या होता है, जनता का विभाजन होता है। सरकार द्वारा सामाजिक न्याय की अपेक्षा, आर्थिक वैश्वीकरण के कारण सरकारें अपनी कुछ जिम्मेदारियों से अपना हाथ खींच रही है। इस कारण सामाजिक न्याय के पक्षधर लोग चिंतित हैं। इसका मत है कि आर्थिक वैश्वीकरण से एक बड़े छोटे वर्ग को लाभ प्राप्त हुआ है, जबकि नौकरी और जन कल्याण के लिए सरकार पर आश्रित रहने वाले लोग बदहाल हो रहे हैं। जाहिर सी बात है भाई, इसमें सबको ही जैसे अगर बोलेंगे ना, जैसे सबका जीवन स्तर सही नहीं है। जैसे शुरू में भी बोला गया कि जो गरीब है वो और गरीब होते जा रहे हैं, जो अमीर है वो और अमीर होते जा रहे हैं। इसके बाद आगे देखो, गरीब देशों के लिए अहित, जो गरीब देश है इसके लिए अहित है। विश्व में हो रहे अनेक आंदोलनों ने बलपूर्वक किए जा रहे वैश्वीकरण को रोकने की आवाज़ उठाई है। बहुत सारे मतलब बलपूर्वक यहाँ पर आंदोलन हो रहे हैं जिससे वैश्वीकरण को रोकने का बात हो रहा है, क्योंकि इससे क्योंकि इससे गरीब देश आर्थिक रूप से बर्बादी की कगार पर पहुंच रहे हैं। मतलब इससे क्या हो रहा है, जो गरीब देश है भाई वो और अधिक गरीब हो रहे हैं। फिर क्या है आगे देखो कि विश्व के पुनः उपनिवेशीकरण का भय। विश्व के कुछ प्रमुख अर्थशास्त्रियों ने चिंता जाहिर की है कि वर्तमान विश्व में हो रहा आर्थिक वैश्वीकरण धीरे धीरे पुनः उपनिवेशीकरण की ओर ले जा रहा है। मतलब बहुत सारे बाहर के लोग आकर हमारे देश में बस जा रहे हैं, ये बात यहाँ पर बोला जा रहा है। इसके बाद देखो हमारे पास अगला जो टॉपिक है जिसका नाम है उदारीकरण। उदारीकरण क्या है? तो भारत में आर्थिक उदारीकरण उन्नीस सौ इक्यानवे में शुरू हुआ। सरल शब्दों में उदारीकरण का मतलब होता है व्यापार को बढ़ावा देने और देश में प्रतिस्पर्धी माहौल बनाने के लिए व्यापार और उद्योगों पर प्रतिबंधों को कम या पूरी तरह से खत्म करना। जो भी फैक्ट्री के ऊपर, जो भी व्यापार के ऊपर जो भी बैन लगाया गया है उस बैन को पूरी तरीके से कम किया जाए या फिर कंप्लीटली उसको ख़त्म कर दिया जाए। तो और ख़त्म करने के साथ साथ व्यापार को बढ़ावा देना है, उद्योग धंधों पर, उद्योग धंधों को बढ़ावा देना है, इसी को हम लोग बोलेंगे उदारीकरण। और उदारीकरण का जो यहाँ पर विशेषता है, चलो एक एक करके यहाँ पर मैं आपको समझाता हूँ। देखो क्या है, तो पहला, वाणिज्यिक बैंकों को ऋण पर ब्याज तय करने की स्वतंत्रता प्रदान करना, उत्पादन को बढ़ावा देने के लिए उत्पादन पर लगे सभी प्रकार के प्रतिबंधों को हटाना, जो भी बैन लगा हुआ है सबको हटाएगा। विदेशी निवेशकों को आकर्षित करने के लिए आयात और निर्यात आसान बनाना, जो विदेशी निवेशक है जो हमारे देश में आके निवेश करेंगे तो जो इंपोर्ट एक्सपोर्ट है इसको ईजी करेगा। कर की दरों को कम करना, जो टैक्स है उसको कम करेगा, और अनावश्यक नियंत्रणों को हटाना, और जो भी मतलब ऐसे जो फालतू का जो कंट्रोल करके रखा है, जो जो चीज़ जो नियम कानून है उसको खत्म करेगा, उसको हटाएगा।
उसके बाद देखिए विस्तार के दौरान निजी क्षेत्र की कंपनियों के सामने आने वाली समस्याओं को खत्म करना। जो भी जब उसका विस्तार होगा तो जो भी निजी क्षेत्र की जो कंपनियां हैं उसके सामने जो भी प्रॉब्लम्स आएंगे उसको खत्म करना, ठीक है। इसके बाद देखो अगला पॉइंट हमारे पास क्या है कि निर्माताओं को माल और सेवाओं की कीमत निर्धारित करने की स्वतंत्रता देना। जो भी जो भी निर्माता है तो जो माल है और जो सेवा है उसका जो दाम होगा कितना होगा, प्राइस कितना होगा, उस चीज़ को उन्हीं लोगों के मतलब उन्हीं लोगों के लिए छोड़ दिया जाता है कि भाई अब तुम देख लो क्या है क्या नहीं, कितना होगा कितना नहीं, ये सब चीज़ उन्हीं के लिए छोड़ दिया जाता है। सरकारी नियंत्रण के स्थान पर मांग और आपूर्ति को प्रोत्साहित करना, जो मांग है, जो डिमांड है, जो सप्लाई है, इस चीज़ को यहाँ पर ये प्रोत्साहित करेंगे। सार्वजनिक क्षेत्र की कंपनियों के एकाधिकार को समाप्त करके निजी क्षेत्र को बढ़ावा देना, जो सार्वजनिक क्षेत्र की जो कंपनियां हैं उसका उसके अधिकार को हटाकर निजी क्षेत्र को बढ़ावा देना। नए उद्योगों की स्थापना को आसान बनाना, जिससे नई नई फैक्ट्री का जिससे स्थापना हो। माल की आवाजाही को सुविधाजनक बनाना, जिससे माल आने जाने में कोई प्रॉब्लम ना हो, ठीक है, इस चीज़ को अच्छे तरीके से करना।